को है चल तो आज झाँए आप देख रहे हूं डाइस का पार्टवन सर्गों करते हैं अब डाइस जब पहली बार बनाया गया था तो स्टेंडर डाइस बनाया गया था मानक पासा यानिके स्टेंडर डाइस में क्या था डाइस को हिंदी में पासा बोलते हैं स्टेंडर डाइस में क्या होता है बचे अपोजिट का सम 7 होता है अपोजिट का सम 7 होता है मानक पासा में स्टेंडर डाइस में अपोजिट का सम 7 होता है ठीक है अपोजिट जो होते हैं उनका टोटल जो सम है 7 होगा तो एक बार मेरे को बताना कि 7 के अपोजिट का सम 7 होता ह थो रीच्य के पूजिट का सम सेवन होता है तो चैके पूजिट क्या होगा ओविसली चैके पूजिट एक होगा तो इस तरीके से अगर मुझे एक निट वहीं ठीक ऑडियोवीडियर तो चैके पीट एक होगा पांस में एक पूजह का सम से एक पूजह ठीक है है तो पूंजन पूछू आपसे एक dice दे दी चार, दो, चार मैंने आपसे पूछ लिया 2kp तो obviously 2kp 5 होगा यह आपसे पूछ लिया 6kp obviously 6kp 1 होगा मैंने आपसे पूछ लिया 4kp, obviously 4kp 3 होगा ठीक है? अपोजिट का sum 7 होता है सर आपकी class timing पता नहीं चलता हो class की timing का पता नहीं चलता चैनल को subscribe कर लो, bell icon पर click कर लो ठीक है? वैसे आज से class की timing जो है, 6 बजे रखी है आज से ही शुरूआ है, जिसमें मैं आपको topic wise करवाऊँगा ठीक? साथ में उसी की practice होगी रात को practice होगी जितना पढ़ाऊँगा रात को 9 बजे ठीक? रात को 9 बजे practice करवाँगा, जितना पढ़ाऊँगा उतना ही मतलब daily हम पढ़ेंगे और साथ में उसी की practice करेंगी ठीक? जितना मानलो आज मैं close dice करता हूँ तो close dice की practice आज ही खता हूँ कल मैं open dice करवाँगा तो open dice की practice कल ही खता हूँ मतलब daily पढ़ेंगे, daily उसकी practice करेंगे ठीक? UPSI तक daily class चलेगी हाँ, UPSI तक बिल्कुल daily class चलेगी क्योंकि UPSI और CGL आ रहा है CHSL CGL और UPSI तक मैं अब regular class लोगा, ठीक है? हाँ तो, अब normal dice second जो type है, वो है बच्चे normal dice साधान पासा इसमें जरूरी नहीं कि 5 के प्रिट 4 हो sorry, 2 हो, जरूरी नहीं 4 के प्रिट 3 हो जरूरी नहीं 6 के प्रिट 1 हो मतलब opposite का sum 7 होना जरूरी नहीं है यानि कि opposite का sum 7 नहीं होगा, यानि कि opposite sum 7 नहीं होगा तो 4 के प्रिट दिक जरूरी नहीं मुर्धे के चरेकर कुछ ब्रसक्ता कि ठीक है है को सबस्फिक एक इक कोमा नमर देरा यह चो इन कमण बडे रखाएं नाइम तरा आपन क्रिद विश्वासेतव में पूरे नोमबर and दिल्वा सकते हैं, चलो कोई नहीं, फोरे नंबर याएंगे, एक कोमन नंबर दे रखा है, अगर एक कोमन नंबर दे रखा है, देखो, दोनों में कोमन क्या है, दोनों में कोमन क्या है, दोनों में कोमन ओव्यसली, और क्लास की टाइमिंग का पता नहीं चलता न, इसलिए रे वाहां पर शेयर हो जाती है ठीक है टेली नमर से शुरू करना रहेंगे क्लोक वाइच चलना है common number से शुरू करना है, clock wide चलना है, common number है दोनों में 5, दोनों में common number 5 है, common number से शुरू करेंगे, clock wide चलेंगे, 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 common number से शुरू करें और clock वाइच चल दिया पांस दो तीन लगाता लेग दिया 5-6 एक लगातार लेग दिया तो बच्छी 2 के बुलिट क्या आया चैनल टीन के बुलिट क्या आया एक पांस के बुलिट क्या होगा common number के बुलिट वो न्बर जो दिखाई नहीं दे रहा इसको डंग से समझ में आया सशांग जोनल सर मुकर जिनगर में तो आपका कोई जवाब नहीं है YouTube पे और तया लगा मजा दीजिए आ जाओ चलो वह YouTube पे भी अब लगा तरह क्लास लेंगे से ठीड़े वह बत्चे इमांद करते हैं कि यूट्यूब पे डेली रहा हूँ चलो ठीड़ा है सुनो 5 2 3 5 6 1 2 के पर च्यारोगा थीन के पर एक तो पांस को चारोगा कोमट नमबर के अपरई वह नमबर जो दिखाई नहीं दे रहा यदि एक कोमन नमर दे तो common number से शुरू करेंगे और clock wide चलेंगे I repeat common number से शुरू करेंगे clock wide चलेंगे एक चीज और होते ही YouTube पे तहल का मचाने के लिए थोड़ा आपकी spot की भी जरूरत पड़ती है आपके like और share की बहुत जरूरत पड़ती है क्योंकि obviously बात है कि मुखर जी नगर इतने सारे बच्चे हैं तो वो offline वाले बच्चे तो YouTube पे पड़ेंगे नहीं तो उनको तो मैं बोल नहीं सकता बट आप लोग घर बैठ करके बढ़ रहे हो कहीं कहीं से तो आप लोगों की इतनी तो duty बनती है कि at least उसको share किया जाए ताकि ज्यादा बच्चे जुड़ें और ज्यादा बच्चे और जुड़ेंगे और लेली इगलास आती जाएगी चलो तो इतना तो बनता है और share तो बनता है देखो next बताना तो एक common number अगर दे रखा है तो क्या करेंगे क्लोक वाइच चलेंगे common number से शुरू करेंगे क्लोक वाइच चलेंगे common number से शुरू करेंगे क्लोक वाइच चलेंगे तो बताना एक बार पांच के अपोजिट क्या है? पांच के अपोजिट क्या आएगा? कॉमन नमर से शुरू करो, क्लोक वाइच चलो, पांच के अपोजिट क्या आएगा? कॉश्चन इस तरीके से पूछा जाएगा बच्छे, विच नमबर इज अपोजिट टू? फाइव, पांच के विपरित क काया कुछ भी पूछ सकता है कि वीच नमरी आपोजीन टू टू कर के विपित क्या है ठीक है तो बताओ पांच के विपित क्या है देखो कॉमन नमर आया च्छे कॉमन नमर से शुरू करेंगे क्लोक वाइच चलेंगे एसे कॉमन नमर से शुरू करेंगे क्लोक वाइच चलेंगे कॉमन नमर आया च्छे से शुरू करोगे क्लोक वाइच चलोगे च्छे तीन एक कॉमन नमर से शुरू करेंगे क्लोक वाइच चलेंगे च्छे तीन एक छे फिर तीन फिर एक इसी तरीके से च्छे फिर पांच फिर दो 6 फिर 5 फिर 2 लगातार कंटीनू चला 6 3 1 क्लोक वाइच चले 6 3 1 सेम क्लोक वाइच चले 6 5 2 6 3 1 6 5 2 3 के अपुलिट 5 होगा 1 के अपुलिट 2 होगा 6 के अपुलिट 4 होगा कोमन नमर के अपुलिट वो नमबर जो दिखाई नहीं दे रहा कोमन नमबर के अपुलिट वो नमबर जो दिखाई नहीं दे रहा कोमन नमबर के अपुलिट वो नमबर होगा जो दिखाई नहीं देगा ठीक है 3 के अपुलिट 5 होगा 1 के अपुलिट 2 होगा 6 के अपुलिट 4 होगा common number से शुरू करो और clockwise चलो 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 तो next बताओ बताओ दो के विप्रित क्या होगा दो के विप्रित क्या होगा दो के विप्रित क्या होगा से सुरू क्या clockwise घड़ी की दिसा में तीन एक चार लगातार लिखा तो दो के विप्रित पूचा था मैंने अंसर आया पांच सेम तीन के विप्रित कोमन नंबर के वो नंबर जो दिखाई नहीं देता अब एक से लेकर के चाहिए नंबर में चाहिए नहीं देरा तो तो तीन के मैं आपसे 2 के पूचा तो 4 आया मैं आपसे 5 के पूचता तो 1 आता मैं आपसे 3 के पूचता तो 6 के पूचता तो 3 आता एक कोमन नंबर अगर आ जाए तो इस तरीके से करना है यहां तक अच्छे से क्लियर हुआ यहां तक अच्छे से क्लियर हुआ एक अगर कोमन नंबर आ जाए तो क्लोक वाइज चलना है मैं अब यूट्यूब को बिलकुल मेरा ओफ लाइन जो मुखर जी नगर बैच है उस तरीके से पढ़ाऊंगा मतलब एक एक चीज आराम आराम से क्लियर करते वे आगे बढ़ेंगे अब यूट्यूब पे जितना मैं पढ़ाऊंगा उतना ही रात को नोबजे प्रेक्टिस कराऊंगा बढ़े आराम से ठीक जैसे ओफ लाइन में बच्छे पढ़ते हैं यह नहीं कि कंसेप्ट जरूरी है क किया नेक्स्ट एडिंग बनाते हैं इफ टू कोमण नमर आर गीवन इफ टू कॉमन नमर आ जाएं तो क्या करेंगे वह देखो जैसे देखो अगर दो कोमन नमर आ जाए तो क्या करना है सिंपल सा फंडा है सबसे पहले दो कोमन नमर को हटा दो ठीक अगर दो कोमन नमर आ जाए तो च्छह के अपजिट एक होगा नहीं यह तो साथ में दिये हैं भाई रखका। अगर उसने पूछा कि तीन के आपचिट क्या होगा तो अंसर जाएगा लेकिन अगर एग्जामिनर ने पूछ लिया चै के विपरिट क्या ओगा? एक के विपिरित क्या होगा? तो बच्छे, Common sımber के वो नंबर जो दिखाई नहीं दे रहाएं, I repeat common number के अपैपूइट जो दिखाई नहीं दे रहा हुआम चै एक चै एक. दो ऐसे common number है, जो common number दे रखे हैं, लेकिन दिखाई क्या नहीं दे रहा, दिखाई नहीं दे रहा, 4 और 2, तो अगर 6 के विपीत पूछ ले और पहला option 4 दे रखा है, गलत है, पहला option 2 दे रखा है, ठीक, either 4 or 2 दे रखा है, तो सही है, either 4 or 2, 6 के विपीत अगर उसने पूछा, तो या तो 4 होगा या 2 होगा, सेम उसी प्रकार, एक के विपीत अगर उसने पूछा, तो या तो 4 होगा या 2 होगा, 6 के विपीत अगर उसने पूछा, तो या तो 4 होगा या 2 होगा, एक के विपीत अगर उसने पूछा, तो या तो 4 होगा या 2 होगा, सेम उसी प्रकार से 4 के विपीत अ नहीं दिखाई देरा तो इसके आपजेट common नमबर या तो चय या एक दो की अपजे या थो चय या एक को को कमन केっちन यह लुए कमन के इन खॕ्वाटंट ऑफ फ सैब करेर है कुलेर भाई जलो और 9, चला, तो क्या करना है दो कॉमन नमबर में, दो कॉमन नमबर में पहले दो कॉमन नमबर को साइड अटाओ, जो बच जाएं वो आपस में अपोजिट, दो कॉमन नमबर को साइड अटा दिया, जो बच गए वो आपस में अपोजिट, तीन और पांच आपस में अपोजि तो या तो 4 या 2 1 के अपोजिट अगर पूछै तो या तो 4 या 2 इसी तरीके से 4 के अपोजिट अगर पूछै तो या तो 6 या 1 ठीक अगर दो कॉमन नमर आ जाएं तो next करके दिखाओ तो च्छाय के अपोजित देखो सिंपल सा फंडा है 5 और 2 2 को मन नुमर है 5 और 2 2 को मन नुमर है ठीक है 5 और 2 2 को मन नुमर है तो 6 के अपोजिट 4 होगा Common number के अपोजिट वो नमबर जो दिखाई नहीं दे रहा तो उसने पूछा 6 के अपोजिट क्या होगा अगर उसने 5 के अपोजिट पूछा या 2 के अपोजिट पूछा तो common number के अपोईट वो number जो दिखाई नहीं दे रहा बच्छे 5 और 2 दोनो common number है तो दिखाई क्या नहीं दे रहा एक दिखाई नहीं दे रहा तीन दिखाई नहीं दे रहा तो 5 के अपोईट या तो एक होगा या तीन होगा या तो एक होगा या तीन होगा आप लोग comment करी नहीं रहे या दिख नहीं रहे comment मैं जो पूछ रहा हूँ वो जवाब क्यों नहीं दे रहे आप लोग देखो तो simple सा फंडा है 5 के आपट 1 होगा या 3 होगा ऐसे 2 के आपट 1 होगा या 3 होगा 1 के आपट या तो 5 होगा या 2 होगा ऐसे तीन के अपोजिट या तो 5 होगा या 2 होगा common number के अपोजिट वो number जो दिखाई नहीं देता और hidden के अपोजिट common number common number के अपोजिट hidden number ठीक clear हुआ यह चीज दो डिजिट अगर common है दो डिजिट अगर common है तो ये फंडा करेंगे next और करो बताओ चार के विपरित अगर उसने पूचा चार के विपरित क्या आएगा बताओ जल्दी से देखो सिंपल सा फंडा है तीन और दो दो common number है तीन और दो common number है तो दोनों common number को हटाओ तीन और दो दोनों common number को हटाओ जो बच गए वो अपस में opposite तो चार के opposite 6 होगा अब common number के opposite वो number जो दिखाई नहीं दे रहा I repeat common number के opposite वो number जो दिखाई नहीं दे रहा तो तीन एक common number है उसके opposite वो number जो दिखाई नहीं दे रहा, दिखाई क्या नहीं दे रहा, एक दिखाई नहीं दे रहा, और क्या नहीं दे रहा, पांच दिखाई नहीं दे रहा, देखो बच्चे अगर 3 के opposite उसने एक option में दिया गलत है, उसने 5 option में दिया गलत है, 3 के opposite या तो 1 होगा या 5 होग से मुस्री प्रकार से दो के आपजित यह दिखाई नहीं दे तो दो कमन नंबर अगर पूच ले तो यह करेंगे और एक डिजिट मोंना नंबर है तो क्ल लेकिन यह सिर्फ only in two dice, दो dice given है, तब ही लाग होगा, तीन या चार या पांच या छे dice दे रखें, तब मत सोचना, no common number is given, यदी एक भी common number given नहीं है, यदी एक भी common number given नहीं है, लिख ले ना हिंदी में, यदी एक भी common number given नहीं है, अगर मानलो ऐसा question आ जाए, जिसमें एक भ समुंदर बना रखा है एक वर्ड यूज करूंगा ऐसा गंद फैला रखा है सोरी टू से कि कोई कुछ भी पढ़ा रहा है मैं नाम नहीं लूंगा एक यूट्यूब चैनल के सबस्क्राइबर तक्रीबन तक्रीबन 60-70 लाग अब उन बड़ी बड़ी यूट्यूब पे कोई भी आकर के टीजर बन जाता है तो हमें लगता है कि ऐसे प्लेटफॉर्म पे कोई भी कुछ भी बढ़ा रहा है है उसमें यह इतना गलत कंसेप्ट बढ़ा रखा है मतलब बिल्कुल टोटली गलत तो इसलिए सही करके कुछ भी बढ़ा जाहें स्टूडेंट टीचर नी एक्च्वल में जो टीचर है जो इनको एक्च्वल में नोलेज है जिनको हर चीज की डेफ्ट लेवल की नोलेज है कि बच्चा अगर पांच मिनट भी वीडियो देख ले तो उसका नुक्षान ना हो चलो तो यह देखो अगर एक भी कोमनमर गीवन नहीं है एक भी कोमनमर गीवन नहीं है तो क्या करेंगे टॉप टॉप के अपोजिट, नजदीक नजदीक के अपोजिट, और दूर दूर के अपोजिट अगर एक भी common number given नहीं है, तो टॉप टॉप के अपोजिट, नजदीक नजदीक के अपोजिट, दूर दूर के अपोजिट यही फंडा यूज करना इसी को follow करना और answer सही आएगा यानि कि 1 के अपोजिट अगर पूछा तो 2 आएगा same thing 3 के अपोजिट अगर पूछा तो 4 आएगा same thing 6 के अपोजिट अगर पूछा तो 5 आएगा अगर 1 भी common number given नहीं है तो याद रखना एक भी अगर common number नहीं है तो 1 के अपोजिट 2 आएगा 3 के अपोजिट 4 आएगा 6 के अपोजिट 5 आएगा अगर 1 भी common number given नहीं है if no common number is given यदि कोई भी common number given नहीं है तो 1 के अपोजिट 2, 3 के अपोजिट 4, 6 के अपोजिट 5 ठीक अगर कोई भी common number given नहीं है तो आप गलती मत कर लेना मतलब मैंने बताया न अभी थोड़ी देर पहले जो वात बताई थी कि किसी ने कुछ भी पढ़ा रखा इसमें इतना टोटल टोटली रोंग जो कलत चीजे पढ़ा रखें एक गंटे तक नो कोमन अमबर गीवन तो जो बता रहा हूँ उसी को फोलो करना वो ही एक्जाम में आएगा चलो बताओ चार के विवित क्या होगा कोमन अमर कोई भी गीवन नहीं है तो चार के विवित क्या होगा कोमन अमर कोई भी गीवन नहीं है तो चार के विवित क्या होगा obviously top top के पुझट top top के पुझट नजदीक नजदीक के पुझट 2 के पुझट 5 दूर दूर के पुझट 6 के पुझट 3 दूर दूर के पुझट 4 के पुझट 1 होगा 2 के पुझट 5 होगा 6 के पुझट 3 होगा टॉप टॉप के पॉजट नजदीक नजदीक के पॉजट दूदूर के पॉजट ठीक अभी भी कुछ बच्चे गलती कर रहे हैं और लिखो टॉप टॉप के पॉजट नजदीक नजदीक के पॉजट दूर दूर के पॉजट चै, एक, तीन, चार, पास, दो तो बताओ, तीन के पोईट क्या होगा तीन के पोईट क्या होगा चै के पोईट चार होगा दूर के पोईट दूर होगा एक नजदीक के पोईट नजदीक होगा टॉप टॉप के पॉइट, नजदीक नजदीक के पॉइट, दूर दूर के पॉइट, ठीक, ठीक है, ठीक है, ठीक है, नेक्स एडिंग बनाव, इफ थ्री डाइस और गिवन, if notes बना ले नहीं अच्छे से if three dice are given यदि तीन पासा दे रखे if three dice are given यदि तीन पासा दे रखे अगर तीन पासा दे रखे तीन dice given है तो क्या करना है ध्यान से सुनो देखो, तीन डाइस में से वो दो डाइस डून लो, I repeat, तीन डाइस में से वो दो डाइस डून लो, जिसमें एक डिजिट कॉमन है, तीन डाइस में से वो दो डाइस डून लो, जिसमें एक डिजिट कॉमन है, वो दो डाइस पहली दूसरी भी हो सकती है, वो दो डाइस दूस i2 अजिसिन एक बाइस्टोन लो जीसमें इक डिजित को मने वो पहली दूसरी भी हो सकती है वो पहली टीक्या में क्या को मने पैली टीक्य में एक को मनें एक बीजिसरीमें मफर Kamận के इक नंबर नहीं skill क कोई फीए एक single 3-2-3 कोमन नमर से स्टार्ट करो क्लोक वई चल दो 1-6-4-1 2-3, 1-6-4-1 2-3, 6-kपजिट 2 होगा, 4-kपजिट 3 होगा, 1-kपजिट 5 होगा, वही चीज़, अब कईयों के माइन में यह चल रहा है कि सरफ पहली और दूसरी डाइस देखने से ना पता चल गया, कि 6-4-6-4 कुम तो check positives क्या होगा, अब कैसे पता चलेगा, check negatives क्या होगा, पहली और दूसरी dice से तो नहीं पता चलीडा आ, तो मैंने जो फंदा बताया, वो दो dice ड़ून लो जिसमें एक digit common है, तीन dice में से वो दो dice डून लो जिसमें एक digit common है, तो एक छे च्यार क्लोकवाई चल दिए सेम थिंग एक दो तीन क्लोकवाई चल दिए छे के अपोजिट 2 होगा छे के अपोजिट 3 होगा एक के अपोजिट 5 होगा नमस्कार अभीषेख भई डन चलो question करो तो अगर डन है तो जितना पढ़ा रहो ना इसी के राथ नो बजे प्रेक्टिस ओगी है। मतलब जितना देली पढ़ाऊ उसी की प्रेक्टिस उसी दिन है। नोरेदी रहोगे रात 9 बजे लिए! वो दो डाइस कोई भी हो सकती है वो पहली तीसरी भी हो सकती है वो पहली दूसरी भी हो सकती है, वो दूसरी तीसरी भी हो सकती है कथर रवी 2 बचे वाली 2 से 3 दिन जो पेड बैच ले रखा जिसने वो आज और कल 2 दिन क्योंकि होल चेंज हो गया, 2 दिन 2 से 3 दिन वाला जो बैच चल रहा है वो ओनलाइन वाले बच्चों के लिए आज और कल 2 दिन नहीं चल पाएगा, उसकी वीडियो आपको मिल जाएगी, ठीक है, ना मतलब लाइव नहीं चल पाएगा, वीडियो मिल जाएगी, दो दिन बस, उसके बाद हो जाएगी, कोई दिक्कत नी है, ठीक है, बाकी जो साड़ यह फीज है, UPSI की 2,000 फीज है, UPSI, SSC, Bank, Regioning Special की 2,000 उनलाइन फीज है, उसमें एक बैच आपको 1500 भी दिखेगा, 1500 में 2,000 में फरक आएगा, शले बस, 2,000 में में मोक टेस्ट भी करवाँगा, 2,000 में में अलग से भी वीडियो प्रोवाइड करवाँगा, तो आगर आप मा जिसमें एक डिजिट को मनें, वो दो डाइज दूनों जिसमें एक डिजिट को मनें, पहली और तीसरी वो दो डाइज है, वो दो डाइज दूनों जिसमें एक डिजिट को मनें, तीन, छे, चार, सेम, तीन, दो, पाँच, तीन, छे, चार, सेम, तीन, दो, पाँच, चार, क कर लोगे हो जाएगा ठीक चलो तो कर लोगे तो एक और करके दिखाऊ तीन डाइस हो चे चार डाइस हो चे पांस डाइस हो चे चे डाइस हो ठीक है तो तीन हो चार हो पांच हो चे पूर प्रमें डाइस ही डाइस हो वो दो डाइस डून लो जिसमें एक डिजिट कॉमन है वो दो डाइस डून लो जिसमें एक डिजिट कॉमन है ठीक वो दो डाइस कॉन से कॉन सी पहली दूसरी भी हो सकते हैं दूसरी तीसरी भी हो सकते हैं प शया दो पाँच एक पेट पाँच वह च्यार दो वह छेक्ल खेगजित तीन ओंपन किया वह वह तो मंरी वह वह दिखाई नहीं है जो हो पूंबर का इसने पूछ संब करेव बंग들 देर्य wann उसने पोचा है यो इस दाइस को इंग्णोर करो अरे तो क्या हो गया कलर देदिया दो केंड़ मानलों ऐसे पोल दिया मानलों यहाँ उसने लिए र्ड यहाँ उषने लगए रिर्ड राद्र हिंस लिए ग्रीण यहाँ उसने लिए यज़ए यहाँ हैर्द हिर्ड कोमन कलर से चलोक्वाई चल दो खेल के ता मंगर से ह्सुन करोक्त क्लोक लो क्लोक्ता कोमन कलर कर्या है कुमन कलर से फिरुक्रव क्लD range' ग्रीन ग्रीन करूद का गड Control nk चल दिंव घड़ी की दिसा में नंबर में तो एक से लेकर चैनल फिक्स नंबर में तो एक से लेकर के यह तक नंबरें निक्स ay लेकिन कलर में defined नहीं है तो common number for free two इंदे अब कमन नंबर था जो दिखाई नहीं दे रहा था लेकिन color में common color की executionul designeratus तो playing your can not be determined देखो भई शींपल सा फंडा है इसमें अपोजिट पता करना आपको तीनों अपोजिट पता करना है किसके opposite क्या है यह आपको पता करना है तो मैंने आपको बताया था कि 4 dice दे रखें 3 dice दे रखें वो 2 dice डून लो जिसमें 1 digit common है 4 dice में से वो 2 dice डून लो 1 digit common है सबने अभी like नहीं किया वई ठीक है वीडियो को like जरूर कर दिया अगरो आते ही और daily 9 बजे मैं आज आप लोगों के लिए ना उस किया था कि daily 9 बजे जो मैं पढ़ाऊंगा उसी की practice कराऊंगा क्योंकि पढ़ाने में concept सिखाना होता है और concept सिखाने के बाद question unlimited नहीं हो सकते लेकिन practice session में हम questions को unlimited कर सकते हैं ठीक है UPSI से पहले आपके CGL से पहले सारा practice अब की बार मैं बहुत focused हूँ अपने बच्चों के selection को ले करके कि बहुत ज़्यादा बच्चे selection ले इसी वज़े से तो ये मैंने चल रही है आपकी practice session ज़्यादा हो बताओ इसमें जल्दी से जल्दी बताओ पांच के विपरित क्या है दो के विपरित क्या है च्यार के विपरित क्या है वो दो dice डून लो बच्चे जिसमें एक digit common है और लिंक डेली आपको टेलीग्राम चैनल जोईन कर लो टेलीग्राम पर जाना रेंकर्स गुरकुल उस चैनल को जोईन कर लेना ठीक है उस पर डेली लिंक आजाये करें और डेली रात को नो बजिल आईव आजाये करें वो दो dice डून लो जिसमें एक digit common है वो दो dice पहली दूसरी भी हो सकती है दूसरी तीसरी भी हो सकती है पहली तीसरी भी हो सकती है दो डाइस अगर मान लो दो डाइस ढूंडने में टाइम जादा लग रहा है तो दो कंसेप्ट है बच्छी एक कोमन नमर और दो कोमन नमर क्या बोला मैंने एक कोमन नमर और दो कोमन नमर दो कंसेप्ट है अगर दो डाइस ढूंडने में जादा टाइम लग रहा है तो कोई द दो common नमर वाले concept को लगा दो, भाई हमें जल्दी अंसर चाहिए ना, दो common नमर वाले concept को लगा दो, 6, 3, 6, 3, 5 के बिट क्या हो गया, एक तो 4 के बिट क्या बच गया, 6, काम खतम, हमें चाहिए जल्दी कैसे calculate करना है, ठीक है, no doubt, मैंने concept यही सिखाए था, कि वो दो dice जोन लो जिसमें एक digit common है, मैंने आपको यही सिखाए था, लेकिन जल्दी अंसर निकालने के लिए, अगर पहले माइन में आपके 2 common नमर दिखाए दे गए, तो 2 common नमर वाले concept लगा दो, कोई issue नहीं है, 2 common नमर वाले अगर आप concept लगा ओगे, तो 2 common नमर वाले concept लग जाएंगे, ठ है, ठीक है, चलो next question को करो एक बड़, एक second भाई, दूसरी, image एड़ हो गई, चलो, इसमें बताओ, बताओ, बताओ जल्दी से, सबने like नहीं किया यार अबी, आसिरवाद बच्चे, आसिरवाद, आसिरवाद सबको, जो जो चान्स पर्स बोल रहे हैं, सबको आसिरवाद, सबको बगवान selection दे, ठीक है, बताओ इसमें, वो दो dice जुन लो, जिसमें एक digit common है, पहली दूसरी म एक digit common देगा, अब पहली दूसरी में एक digit common देगा, तो यहां से clock wise चलो, 3 से clock wise चले, 3 से clock wise चले, 2, 1, उसके बाद, 3, 4, 5, 3 से clock wise चले, 3, 2, 1, 3, 4, 5, 2 के परिट क्या आया, 4, 1 के परिट क्या आया, 5, 3 के परिट क्या आया, 6, 3 के परिट क्या आया, 6, ठीक, तो 2 के परिट अगर पूछा तो च्यार, एक के पूछा तो पांस, तीन के पूछा तो पांस, तीन के पूछा तो छह, जल्दी जल्दी अंसर दो भई, ठीक है, नेक्स्ट कोश्चन, बताओ, अब यहां आपके माइन में यह जाएगा, कि सर एक से लेकर के छह तक नंबर आपने सिखाए थे यहां तो 9, 11, 1, 3 क्या दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, आप वो दो डाइस ले लो, जिसमें एक डिजिट कॉमन है, सबको राम राम, वो दो डाइस ले लो, जिसमें एक डिजिट कॉमन है, जल्दी से सॉल करो इसको जल्दी से, अब पिछले कॉश्चन में थर्ड डाइस का यूज था ही नहीं, थर्ड डाइस का कोई यूज नहीं था, ठीक है, इस कॉश्चन में, पहले दूसरे में क्या कॉमन है, पहले दूसरे में कॉमन है, बच्चे, पहले दूसरे में कॉमन है, साथ, ठीक, लेकिन पा दूसरे तीसरे में एक डिजिट Richardson मिल गया एक एक डिजित आपका कमन मिल एक एक से start के और clockwise चल दिये ऑब दुचीजे माइन में आनी चाहिए क्या हो सकता है examination hall Meg आपका examiner आप से सिर्फ no kya point पूछ ले तो हमें clock wise चलने की जरूत नहीं है अगर वो no kya point पूछ लेता तो दो common number वाले concept से लगा देते simple सा funda है एक बार और करवा देँ पिछला question ठीक है simple सा funda है अगर simple no kya point एक पूछ था तो हम 2 common number वाले concept को लगा देते no kya point एक आ जाता हमें चाहिए जल्दी answer उसके बाद अगर वो कोई और question पूछ था तो दो dice में से एक common number लेते एक digit common है एक साथ पांच और एक तीन ग्यारा तो पांच के अपूछ अगर पूछे तो ग्यारा साथ के अपूछ अगर पूछे तो तीन और नो kya point एक पहले ही हो चुका पिछला question दोबारा पूछा है और सारे बच्चों ने अभी like नहीं किया है मैंने बच्चे ये बताया था कि वो दो dice don't load जिसमें एक digit common है अब एक digit common पहले में ही मिल गया एक digit common पहले मिल गया तीन दो एक तीन चार पांच दो के point चार आया दो के point चार आया एक के point पांच आया तीन के point चाया अगर आपके mind में कई बच्चों के mind में ये आया होगा कि sir मैं तो दूसरी तीसरी dice लूँगा ठीक है ये आया होगा तो कोई दिक्कत नहीं है भाई दूसरी तीसरी dice ले लो दूसरी तीसरी डाइस में क्या common है 5, 5 से शुरू करते मानलो, दूसरी तीसरी 5, उसके बाद क्या लिखते 3, उसके बाद क्या लिखते, 4, same 5, 6, 2 5, 6, 2, उससे भी तो answer वही आ रहा है, 3 के पुईट क्या रहा है 6, 4 के पुईट क्या रहा है, 2 5 पुईट क्या रहा है, 1 कोई भी 2 डाइस ले लो जिसमें 1 digit common है कोई भी वो 2 डाइस ले लो जिसमें 1 digit common है, नमस्ते बाई, नमस्ते, सबको नमस्ते, ठीक है चैनल को सब्सकाइब कर ले न जिसने सब्सकाइब नहीं किया है चलाँ, next क्लियर हो गया यह चीज़ करो गई और दो डाइस डून हो जिसमें एक डिजिट कुमन है अब इंपोर्टन टास्क यह है इसमें एक फंडा सिखाना है जो मैक्शिम बच्चों को नहीं आता है ठीक है सर जी आदित्यरंजन सर के एक दम मस्त पढ़ाते हैं हमको ऐसे गुर्जनों की जरूरत है हाँ बिल्कुल भई आदित्यरंजन सर की डेली साथ बजे क्लास होती है मैथमेटिक्स बहुत डिटेल में हो आपको इस यूट्यूब चैनल पर करा रहे हैं आप कहीं से भी मैथ्स पढ़ रहे हो एक बार उनकी वीडियो लगाता और देखो फिर पता चलेगा ठीक है चलो हाँ तो देखो सिंपल सा फंडा है एक कोमन नमबर मिल गया एक फंडा सिखाना है इसमें क्या सी और बी भी मिल गया तो एक के अपोजिट डी आया मान लो एक्जामनेशन ओल में हो सकता आपसे सिरफ यह पूछ था which letter is opposite to A, A के विपरित क्या है तो आप क्या जवाब देते, A के विपरित क्या है, A के विपरित D जवाब देते अब हमें वो दो डाइस डूनने की जरुवत नहीं है जिसमें एक लेटर कोमन है, हमें A के विपरित जवाब मिल चुका है अगर मान लो B के opposite पूछ था, तो B के opposite अगर वो पूछ था, तो बच्ची यह देखो न, second और third dice में, second और third dice में, C और C, D और D common है C और C, D और D common है, तो बच क्या गया, B और E, मुझे जल्दी अंसर चाहिए, दो dice वो डूननो जिसमें एक digit common है, या फिर, दो digit common वाला concept लगा दो दो digit common वाला concept लगा दो, ठीक है, वही practice होगी daily जो मैं आपको पढ़ाऊंगा daily जो मैं आपको पढ़ाऊंगा, वही daily रात को नौब जी practice होगी, इसलिए daily की class जरूर अटाइन करो concept वाली class, उसके बाद practice रात को करवाता ही रहूंगा, चलो, next या आज एक एक एड़ करना पढ़ रहा है, कल से एक खटे आ जाएंगे, ठीक है जल्दी से करो, एक पर रुको, एक खटी फाइल देखता हूं कहा है दाउनलोड एक सेकंड लुक जाओ भई नहीं एक खटी आएंगी भाई आज तो चलो देखो सिंपल सा फंडा है अपोजिट कलर आपसे पूछा है तो वो दो डाइस जुन लो जिसमें एक कलर को मनो अब पहली दूसरी को देख रहे है देखो मैं एज ए स्टूडेंट बता रहा हूँ मेरे सामने एक कोश्चन है मैं क्या करूँगा वो दो डाइस जुन लोंगा जिसमें एक कलर को मनो लेकिन वो ढूंडते वक्त मेरी नजर गई ब्लू और ओरेंज पे ब्लू और ओरेंज पे यह नजर गई मुझे येलो के अपोजिट वोईलेट मिल गई क्या पता एक्जामने सनौल में यही पूछे कि येलो के अपोजिट क्या है वोईलेट मिल गई मान लो येलो के अपोजिट वोईलेट ना पूछे तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं वही दो डाइस रूंड रहूँ ना, जिसमें एक color common है, दूसरी तीसरी देख रहा हूँ, दूसरी तीसरी में क्या common है, जल्दी से comment करके बताओ, दूसरी तीसरी में क्या common है, सारे बच्चे बताओ, दूसरी तीसरी में blue common है, तो blue से start क्या और clock क्लोकवाइच चले, blue से start किया ख्लोकवाइच चले, blue, violet, orange, फिर उसके बाद blue, yellow और red अब सारे color मिल गए, orange के opposite red, violet के opposite yellow, blue के opposite, blue के opposite वो जो इन दोनों में ना हो, ब्लू के अपोजिट वो जो इन दोनों में ना हो रोज एक ऐसा कलर है जो इन दोनों में नहीं है तो ब्लू के अपोजिट रोज होगा ब्लू के अपोजिट रोज होगा ठीक है बिल्कुल सारे बच्चे बोल रहे हैं blue common है और blue से start क्या और clockwise चले दो concept है एक common number और दो common number एक common number और दो common number ठीक है एक common number और दो common number next बताओ जल्दी से बताओ जल्दी से बताओ जल्दी बाई देखो अब देखो किसकी opposite क्या है यह देखेंगे पहले दूसरे में देखा दो common मिल गए दो common मिल गए तो percentage की opposite माइनस आगया percentage की opposite माइनस आगया दूसरे तीसरे में देखा कोई भी common नहीं है लेकिन यहाँ पर कोई भी common number नहीं है वाला concept नहीं लगाएंगे कोई भी common number नहीं है इस वाला concept नहीं लगाएंगे तो तीसरी चोती में चले जाएंगे तीसरी चोती में दो common number नहीं मिल गए प्लस और percentage तो डोलर के opposite क्या आगया ओ डोलर के opposite क्या आगया ओ अब हमें चार मिल गए तो छटा चार मिल गए तो बाकी दो तो मिली जाएंगे भई percentage के opposite minus हो गया डोलर के opposite O हो गया तो इस X के opposite मतलब cross के opposite cross के opposite वो जो एक रहे गया कोई भी एक रहे गया अगर नहीं रहा तो answer जाता cannot be determined अगर कोई एक रहे गया तो वो answer होगा अगर नहीं रहा तो answer जाएगा cannot be determined देखो परसंटेज के अपोजिट माइनस हो चुका डोलर के अपोजिट हो चुका इस X के अपोजिट कोई नया नहीं दे रखा कोई नया सिंबल है यह नहीं तो उसका अंसर नहीं बता सकते next question पर हम ध्यान देंगे next question बताओ जल्दी से next शैलो देखो मैं ज़्यादा तर question वो लेके आया हूँ जो practice के लिए काम आएंगे तीन और चार तीन और चार dice वाले ठीक ठीक है तीन और चार जल्दी बताओ देखो common number क्या है 6 पहली दूसरे में क्या है कोई भी नहीं दूसरी तीसरे में क्या है 4 और 1 4 और 1 6 के अपोईट 5 ठीक अगर 6 के अपोईट पूछता है तो अंसर क्या जाता है 5 दूसरे तीसरे में एक इडिजिट common है दूसरे तीसरे में तीसरे और चौते में एक डिजिट को मन है एक एक और एक तो एक से स्टार्ट किया एक चार पांच एक से स्टार्ट किया एक चार पांच एक तीन च्छे पांच के फिर च्छे हुआ चार के फिर तीन हुआ पांच के फिर च्छे हुआ च्यार के फिर तीन हुआ तो एक के फिट के आया दो, एक के फिट के आया दो, ठीक, चलो next question ज्यादा speed में तो नहीं है न भई पढ़ा चुका फिर तो speed में नहीं लगना चीए है जो मैं पढ़ा चुका उसी से related question है ये लो को चुका ये लोगना दो, यदी अंक दो सिखर पर है यदी अंक दो सिखर पर है ठीक तो तल में अंक कौन सा होगा दो अगर टोप पर है तो बोटम पर कौन सा होगा, इसका मतलब ये है कि दो के विपरित क्या है दो के विपरित क्या है इसका मतलब ये है कि दो के विपरित क्या है दो के विपरित पूछा है उसने तो simple सा funda है उसने पूछा कि दो अगर top पे है तो bottom पे क्या होगा यानि कि दो के विपरित पूछा है ठीक है दो के विपरित पूछा है तो पहली दूसरी option number टिक करो पहली दूसरी में क्या common है चे और common number के point वो number जो दिखाई नहीं देता common number के point वो number जो दिखाई नहीं देता चे के point दो हुआ तो यही तो पूछा था दो अगर सिखर पर है तो तल पर क्या होगा चे होगा D is the right answer D is the right answer बिल्कुल सही जवाब सारे बच्चों का सही जवाब D is the right answer ठीक वो दो डिजिट ये बताओ slow है, fast है, सही है सब ओके है, कैसा लग रहा है मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है देखो यार आप offline की तरह हुटिंग तो करनी सकते है पर मेरे दिल की भावनाओ को समझ लो आप अपने कमरे में होटिंग कर लाओ है ना, point तो मैं यहाँ पर भी मार सकता हूँ साधे नोव वाले बहेच में आज यही चेप्टर हुआ यही topic वाज इसमें बताओ दो अगर सिखर पर है तो तल पर क्या होगा यानि कि इसका मतलब यह है कि दो के विपरित क्या होगा दो के विपरित क्या होगा ओके चलो तो दो के विपरित क्या होगा क्या एक डिजिट को मने हाँ एक डिजिट को मने तीन तीन से स्टार्ट करो क्लोक वाई चलो 3 उसके बाद 5 उसके बाद 2 3 उसके बाद 1 उसके बाद 6 5 के परिट 1 होगा 2 के परिट 6 होगा 3 के परिट 4 होगा काम खतम उसने 2 के परिट पूछा था हमारा अंसर 6 आगया हमारा अंसर D जाएगा D is the right answer D is the right answer clear next बताओ देखो 5 अगर सिखर पर है तो तल पर क्या होगा मतलब अल्टीमेटली वो 5 के विपरित पूछना चाहरा है 5 के विपरित पूछना चाहरा है common नमबर 6 से सुरू करो और clockwise चलो common नमबर 6 से सुरू करो और clockwise चलो लेकिन ये कब करते हैं जब एक digit common हो यहाँ पर तो दो digit common है तो इसमें ये नहीं करेंगे दो digit common में क्या करेंगे च्छै और च्यार च्छै और च्यार तो पांच के विपरित क्या हुआ एक हुआ बी इस दा राइट अंसर पांच के विपरित क्या हुआ एक हुआ सर आपका pre wedding suit बहुत बढ़िया है भाई ये देख लिया अगरो pre wedding suit आपका भी होगा आप जल्दी से एक नोकरी लो फिर एक बहुत बहतरी नोकरी मिलेगी मैंने दूसरी बार भी नोकरी बोला है अला कि मुझे पता है कि आपको क्या सुनाई दिया है तो pre wedding suit पे ध्यान मत दिया रहो question पे ध्यान दे दिया एक रहो ठीक है B is the right answer बिल्कुल सही जवाब next question बताओ तीन अगर सिखर पर है तो तल पर क्या होगा तीन अगर सिखर पर है तो तल पर क्या होगा तो डेली नो बजे लाइव रहोगे देखो बच्चे नो बजे डेली वो पढ़ाऊंगा जो आपको मैं डेली पढ़ाऊंगा मतलब उसकी practice होगी जो डेली पढ़ाया जाएगा तो डेली की class attend करो रात को नो बजे practice करो और ये मैनत आपके लिए हो रही है आप मैंने कहा ना आप सिर्फ अपना time मुझे दे दो उसके बद marks दिलाने की जिम्मेधारी मेरी इस question का जबाब दो तीन के विपरित पूछा है तो common number 4 है 4 से सुरू किया clockwise चले 4, 2, 1 उसके बद चार, तीन, 5 ठीक तीन के विपरित, तीन के विपरित क्या होगा दो तीन के विपरित दो होगा, काम ख़ता तीन के विपित दो होगा ठीक है आज मैंने ओफलाइन क्लास में एक बात बोली थी कि रैंकर्स गुरुकुल सर्च करो यूट्यूब पे और उस चैनल को सब्सकाइब कर लो इस बात पे हुटिंग और हसना शुरू हो गए आप लोग भाई अभी जो बच्चे देख रहे हैं उनको ही बोल रहा हूं आपके एक सब्सक्राइब करने से मुझे क्या फायदा होगा अब आपके मन में आएगा पैसे आएगे यूट्यूब से कोई पैसा वैसा नहीं आता अब आप को आते तो हैं सर यूट्यूब से पैसा आता है जब बहुत बड़ी यह अगर मेरी 40-50 ल उलाइन के टीचर ही हैं यूट्यूब पर प्रक्टिस आप लोगों के लिए और ही तो सब्सक्राइब करने से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा बैल आईकन पर क्लिक करने सापको नोटिफिकेशन मिल जाएगा यूट्यूब के quality है जिसकी वीडियो आप लाइक करते है उसी की वीडियो सेजेशन में दिखती है इसलिए टीचर लोग बोलते हैं लाइक करने जा ठीक है आपको लगता है कि मेरे लाइक से तो पता नहीं क्या हो जाएगा मेरे एक लाइक से तो पता नहीं क्या गेम हो जाएगा है ना चलाओ, next बता हो, यदि बिन्दो तीन सिकर पर है तो तल पर क्या होगा यदि बिन्दो तीन सिकर पर है तो तल पर क्या होगा तीन के विपरित क्या होगा, जल्दी से जल्दी से भई दो कॉमन नम्बर है इसमें ध्यान रखना यदि बिन्दो तीन नहीं, एक सौरी दो common number है तीन और दो यदि बिंदू एक सिखर पर है तो तल पर क्या होगा एक के अपोईट चार होगा C is the right answer लेकिन अगर वो पूछ लेता कि यदि बिंदू तीन सिखर पर है तो तल पर क्या होगा तब पता क्या होगा तब either or में answer जाएगा common number के अपोईट वो number जो दिखाई नहीं देता ठीक है चलो तो अगले question को करेंगे यदि अंक चार सिखर पर है तो तल पर क्या होगा अभी थोड़ी देर में ऐसा भी होगा कि चार dice दे रखें उसमें से चार अगर सिखर पर है तो तल पर क्या होगा यह नहीं पूछेगा सीधा यह पूछेगा चोथी dice में चार अगर सिखर पर है तो तल पर क्या होगा या कुछ गुमा के देदेगा वो भी सीखेंगे देखते हैं देखो यदि अंक चार सिखर पर है तो तल में अंक होगा चार के opposite पूछा है देखो बचे चार के opposite पूछा है अब क्या इस dice में दो कॉमा नंबर है हाँ बिल्कुल दो कॉमा नंबर है इस dice में दो कॉमा नंबर है भई इसमें एक तो पांच कॉमा है इसमें एक दो कॉमा है एक पांच कॉमा है एक दो कॉमा है उसने पूछा 4 के अपोजिट, 4 के अपोजिट 3 बच गया, 4 के अपोजिट 3 बच गया, B is the right answer, 4 के अपोजिट 3, B is the right answer हो गया, ठीक, next, बताओ, कौन सा रंग हरे रंग के विपरित होगा, कौन सा रंग हरे रंग के विपरित होगा, ग्रीन के अब विपरित पूछाए, पहले आप लोग सौल करो, ग्रीन के विपरित क्या होगा, आप लोग सूल करो भई गुजी उपियेश सई के लिए पढ़नी है आप से रिजनिंग गुरु देख लो ठीक है भई पढ़ ले ओनलाइन पढ़नी ओनलाइन पढ़ ले ओफ लाइन पढ़ ले ओफ लाइन पढ़ ले ठीक है, चलो, देखो अब उसने पूछा हरे रंग के विपरित, पहली दूसरी डाइस को देखा, पहली दूसरी डाइस में क्या को मनें, बेंगनी को मनें और नारंगी को मनें, इससे हमें आंसर मिला, जामोनी के अपोजित लाल, जामोनी J जामोनी L लाल ठीक जामोनी के अपोजिट लाल दूसरी तीसरी डाइस में क्या कॉमन है एक कॉमन है लाल तो एक कॉमन नमबर से स्टार्ट करो क्लोक वाइज चल दो एक कॉमन नमबर से एनी डिसकाउंट ओन यूर पेड बैच ओन लाइन नीचे आरजी वाइटी कोड दे रखा भई आरजी वाइटी कोड यूज कर ले न हलाकि अभी वो कोड लागो नहीं होगा लेकिन क्लास के बाद मैं उस कोड को एक्टिवेट कर दूँगा ठीक है इस कोड को डिसकाउंट कॉपन कोड में RJYT डाल देना ठीक है यह सिर्फ YouTube वाले बच्चों के लिए हैं तो simple सा fund है अब लाल से start क्या clock वाई चले लाल नारंगी बेंगनी लाल नारंगी बेंगनी लाल हरा नीला हमें हरा का मतलब चाहिए था लाल नारंगी बेंगनी लाल हरा नीला तो हरा के opposite नारंगी आ गया हरा के opposite नारंगी आ गया हरा के opposite नारंगी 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 is the right answer ठीक next बताओ बही एक बड़ एड़ी कर ले तो मैं सारे लुकर ये system बाद में बताओ जल्दी बताओ English वाले question भी तो दे दो अरे आस्ता सर्मा है देखो यार ये language के पीछे मत जाए अगरो English वाले question देदो English में लिया हो तो हिंदी वाले question देदो reasoning को समझो इसमें language की जरूत नहीं होती इसमें language की जरूत नहीं होती बस आपको क्या पढ़ना है तीन के विपरित क्या होगा ये पढ़ना आपको तीन के विपरित क्या होगा अब यहाँ हिंदी इंगलिस कुछ नहीं चलेगा ठीक मैं तो कोई भी question अच्छा लगता है practice के तोड़ पर अच्छा लगता है सारे question देखता हूँ उसको हिंदी इंगलिस नहीं देखता है मुझे तो मेरे से मतलब है इस से बस उसके बाद देखो उसके बाद तो ये dot देखो तीन के विपरित क्या होगा वो एक common number है या दो common number है mean funda ये है एक common number है या दो common number है ठीक है अब दो से start क्या दो उसके बाद 6 उसके बाद 4 अब यहाँ 2 common number दिखे जैसे by chance मान लो आप यहाँ शुरू कर भी दो ऐसे जैसे मैंने शुरू किया 2, 6, 4 फिर जैसे आप 2, 4 लिखोगे तब ही आपका माइन बोल देगा कि भाई यहाँ तो 2 common number है और 2 common number हैं तो 2 common number वाला concept लगेगा फिर तो 1 clock wise नहीं कर चलेंगे तो 6 के विपरित क्या आया 6 के विपरित 3 आया हमें यही तो चाहिए था 3 के विपरित क्या होगा 3 के विपरित 6 होगा खेल का तो आप पढ़ाते हो तो language की जरूत नहीं होती भाई language की जरूत है भी नहीं analytical reasoning जो आएगी न उसमें मैं मानता हूँ कि हिंदी और इंग्लिस में जरूत पढ़ती है जैसे statement अजमसन अवधानाई ठीक है decision making statement argument तरक वितरक उनमें language की जरूत पढ़ेगी वो bilingual रहेंगे यह figure वाले question है इनमें आप language की जरूत नहीं है next बताओ इसने पूछा plus वाले के विपरित क्या होगा plus वाले के विपरित क्या होगा देखो बच्चे detail में सीखने के लिए पहले पढ़ना पढ़ता है अभी तो बस फटा-फट soul कर रहे है concept में ज्यादा ध्यान नहीं दे रहा रात को 9 बजे वाली class में ठीक है जिसको concept सीखना है वो detail वाली class देखे पहले ठीक है description में आपको मिल जाएगी इसकी class description में मैं बाद में edit कर दूँगा description में मैं इसके डाल दूँगा कब तक कराएंगे जब तक practice चलती रहेगी तक एक गंटा तो करो बताओ भई plus के opposite plus के opposite बताओ plus के opposite क्या होगा देखो हमें plus के opposite चाहिए था तो पहला ध्यान तो वही वो दो डाइस डूँड़ो जिसमें एक digit common है पहला ध्यान तो वही ठीक है लेकिन वो दो डाइस डूँड़ते वक्त आपके माइन में यह आएगा वो दो डाइस डूँड़ते वक्त आपके माइन में यह आएगा कि circle multiply circle multiply तो divide के opposite क्या होगा, divide के opposite minus होगा, divide के opposite minus होगा, ठीक है, उसके बाद, तो दूसरी तीसरी डाइस में बढ़ जाओ, क्या दूसरी तीसरी डाइस में कोई common है, नहीं, तीसरी चोथी डाइस में कोई common है, भई हमें वही दो डाइस डून नहीं ना, जिसमें एक डिजिट common है, ती प्लस डिवाइड प्लस डिवाइड प्लस डिवाइड से क्या होगा प्लस डिवाइड प्लस डिवाइड दो डिजिट को मन है तो हमें क्या मतलब ट्रेंगल के अपोजिट तो सरकल मिल गया ना ट्रेंगल के अपोजिट सरकल मिल गया अब triangle के opposite circle मिल गया divide के opposite minus मिल गया तो plus के opposite cross ही बच गया plus के opposite cross ही बच गया B is the right answer ठीक clear है ग्रोजी आप सही पढ़ूंगा reasoning otherwise किसी से नहीं भाई selection ले लो यार बस main मुद्दा तो ये है ये practice session लाने का करण यही है selection आप practice करो ना करो ठीक मुझे क्या पता लेकिन मैं तो daily practice करवाऊँगा जितना पढ़ाऊँगा उतने की practice रात को 9 बजे या आज से ही शुरू किया है और daily रहना भाई आओगे रात को 9 बजे यस और नो भाई आओ तो continue करो ठीक है मैं नाम नहीं पढ़ रहा YouTube पे हलाकि अक्सर YouTube पे देखने वाले लोग ये सोचते हैं मेरा नाम ले दो सरजी है ना मैं question करा दूँगा इस से अच्छा बरस ये बता दो आओगे के नहीं आओगे चलो next next second yes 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 आएंगे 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 चलो तो भाई आओगे तो बड़ी है भाई एक बरो हैंग कर रहा था तोड़ा system तो दूसरा note खोला है ठीक है क्लेर दिखाई दे रहा है कहां पर थे हम यह हो गया था यह हो गया था हाँ यह बता हूं देखो यहां जो भाई इसमें सब क्या पॉइट बता दो तीन क्या पॉइट बता दो पांच क्या पॉइट बता दो छै क्या पॉइट बता दो ग्रुजी मेरी सुन लो हाँ अब इसे कुमार बोल भाई बोल देखो सिंपल सा फंडा है सब क्या पोजिट बताना है अब इन दोनों में क्या कोमन है इन दोनों में तीन कोमन है तीन से स्टार्ट किया और क्लोकवाइज चल दिये तीन से स्टार्ट किया और क्लोकवाइज चल दिये तीन एक दो तीन एक दो तीन च्यार पाँच तीन से स्टार्ट किया और क्लोकवाइज चल दिये मैं अगर एक के पोजिट पूछता तो च्यार आता दो के पोजिट पूछता तो पाँच आता तीन के वरिट पूछता तो छे आएगा ठीक clear यह next में यह हो गया था इसमें बताओ देखो दो के विपृत क्या है दो के विपृत क्या है दो के विपृत पहली दूसरी डाइस में छे कोमन देखा तो 6 के अपृत वो जो दिखाई नहीं दे रहा तो 2 दिखाई नहीं दे रहा तो 6 के अपृत दो आया दो के अपृत 6 आया खेल खतम जल्दी से सोल करना है भाई ओफ लाइन में ब्लड लेसन शुरू हो गया अभी शुरू नहीं हुआ भाई अभी से ग्रोजी कम से कम बताओ अभी से कुमार टेलीग्राम पे लिख देना बच्चे एक बड़ टेलीग्राम पे मेरे पास मैसेज कर देना टेलीग्राम पे ग्रूप जोइन कर लो आरजी विक्रम्जित ग्रूप ठीक है टेलीग्राम पे ग्रूप है डाउट ग्रूप ठीक है आरजी विक्रम्जित वहाँ पर मेरे नमबर का लिंक है उस पर मेरे पास मैसेज कर दो यहाँ पर मैं नहीं पढ़ पार आगर आपकी प्रोलम तो वहाँ पर message कर दो, देखो, next, दो के विपित कौन सा बिंदो होगा, दो के विपित, अब देखो, इन दोनों में एक common है, तीन, एक digit common है, तीन, तीन से start करो, और clock वाई चलो, 3, 6, 1, 3, 6, 1, 3, 5, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 1, 3, 5, 2, 6 के opposite 5 हुआ, 1 के opposite 2 हुआ, 3 के opposite 4 हुआ, 3 के opposite 4 हुआ, ठीक है, done, next, next बताओ, इसमें, बताओ, इसमें, पांच के विपित क्या होगा, पांच के opposite क्या होगा, पांच के opposite, अब देखो, इन दोनों में, एक digit common है, तीन, ग्लोक वाई चल दो, 3, 4, 2, 3, 5, 1, 3, 4, 2, 3, 5, 1, 5 के opposite क्या आया, चार आया, पांच के opposite क्या आया, चार आया, अंसर, next, जल्दी जल्दी, अब थोड़ा और वर सूपरपास, दो के विपित, दो के विपित, दो के विपित, पहली दूसरी dice में देखा, 6, 3, 6, 3, common, दो के विपित, पांच आया, खेल कतम, एक्जामनेशन होल में, आप सिंपल सा फंडा है, नोलेज लेना और एक्जाम क्लियर करना दोनों डिफरेंट चीजे है, मैं अब एक्जाम पॉइंट ओफी से थोड़ा बता रहा हूं, जिन बच्चों ने ये क्लास नही सीखी है, कैसे मैं सोल कर रहा हूं, नहीं पता, वो मैं इसी विडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूँगा, ठीक है, टेलिगराम पर मैंने डाल रखा है, लिंक, इसको कैसे सोल करते हैं, वो क्लास जरूर देख लेना, आज ही 6 बज़े पढ़ाया है, इसी पांच और दो, तीन के पुट क्या आया, चार आया, खेल का तम, पांच दो, पांच दो, छिक, इमानदारी से बताना, आज के सेसन में, प्रेक्टिस करने में आपको मज़ा आ रहा है या नहीं, यस और नो, यस आ रहा है तो फटाक देल, लाइक कर दो, और अगर आपके व और माहरबेच में यही बात बोलता हूँ, ठीक है, चला, आजाओ वही, चार के विपरित, हाँ, ये देखो, चितर चार में, फिगर फोर में, इंगलिस मीडियम, फिगर फोर में, नीचे के फलक पर कौन सा प्रतीक होगा, इसका मतलब क्या है, क्या पूछना चारा है वो, वो ये पूछना चारा है, कि फिगर फोर मतलब इस फिगर में, नीचे के फलक पर मतलब नीचे वाली सरफेस पर कौन सा होगा, इसका मतलब वो ये पूछना चारा है, कि इसके अपोजिट क्या होगा, इंडारेक्ट वे से पूछ लिया, कि इसके अपोजिट क्या होगा, इ पहली दूसरी डाइस में दो कोमन है, तो multiply के opposite question mark होगा, दूसरी तीसरी डाइस में दो कोमन है, तो circle के opposite triangle होगा, अब एक बात बताओ यार, multiply के opposite question mark होगया, circle के opposite triangle होगया, तो इसके opposite क्या बचा, इसके opposite क्या बचा, अब आप कहोगे, गुरुजी यहाँ पर तो कुछ देही नहीं रखा, कि इसके opposite क्या बचा, देखो, simple सा funda है, इस रोमबस के opposite, multiply तो हो नहीं सकता, क्योंकि multiply के opposite question mark होगया, circle और triangle हो नहीं सकता, या आपस में opposite हो गई, तो बच क्या बचा बचा, equal to, यहाँ पर equal to नहीं गीवन था, लेकिन option में equal to दे रखा था, option की वज़े से यह गया, दिखनी रहा, आई clear दिख रहा है नहीं, एक बचाना, एक और मैं देखता हूँ, एक बच्षिन की वज़े से यह गया, दिखनी रहा हो, एक मिनट, एक मिनट में मैं, यह एक बचाना, यह अगर clear तो दिख रहा है, चलो अगले question को जूम करके लिखू, सफेद रंग के विपित क्या होगा, सफेद रंग के विप्रित क्या होगा अब देखो पीला और लाल पीला लाल लाल कॉमन है तो सफेद के विप्रित क्या बच गया नीला बच गया नीला बच गया तो ये हो गया नीला बच गया नेक्स्ट अब दिख जाएगा इसमें बताओ अब दिख रहा है डन भई ग्रू जी आप से मैंने बात की कॉल पर बट कैसे लेना है बैच अच्छा आज बात हुई थी क्या मेरे से ठीक है तो आज बात हुई थी कल फिर बात कर लेना ठीक है उसी नमबर पर तकरीबन साड़े ग्यारा अफिस वाले नमबर पर कॉल कर लेना मैं उफिस में मिलूँगा ठीक है ठीक है भी से कुमार तो कल बात कर लेना यूपियस आई ठीक है यूपियस आई हो जाएगा सब मेरा एडमिशन रेंकर्स गुरुकल में हो जाएगा ये पर रहेगा जाता हूँ रेंकर्स गुरुकल में रहना चाता हो जो बच्चे रेंकर्स गुरुकल में रहना चाते हैं वो इस नमबर पर कॉल कर लें भई ठीक है रेंकर्स गुरुकल में प्रक्टिस वैस लेकर क्या रहे है लास्ट में मैं डिटेल बताऊंगा ठीक है देखो यदि अंक चार सिखर पर है तो तलपर क्या होगा मतलब चार के विपरित क्या होगा चार के विपरित चार ही कोमन है तो वो नंबर होगा जो दिखाई नहीं दे रहा वो नंबर होगा जो दिखाई नहीं दे रहा लेकिन दो भी कोमन है दो भी common है चार भी common है दो भी common है अब तीन के अपोजिट एक होगा अब आप कहोगे गुरुजी आपने तो कहा था आइदर और में अंसर आएगा आपने तो ये कहा था आइदर और में अंसर आएगा तो तीन के अपोजिट एक तो चार के अपोजिट आइदर और में अंसर आना चाहिए हाँ बिलकुल मैंने ये बात बोली थी आइदर और में आना चाहिए लेकिन मेरे भाई उपसन तो देख लो एक बार चार के अपोजिट क्या दो हो सकता है नहीं ये तो साथ दे रखा है मेरे भाई दोबारा चार के अपोजिट दो हो सकता है नहीं ये तो साथ में दे रखा है चार के अपोजिट एक हो सकता है नहीं ये तो साथ में दे रखा है चार के अपोजिट एक हो सकता है बिल्कुल नहीं क्योंकि ये तो साथ में दे रखा है तीन हो सकता है, बिलकुल नहीं क्योंकि तीन और एक आपस में opposite हैं, तो क्या बच गया, एक ही option बचा, no doubt, च्यार के opposite या तो 5 होगा या 6 होगा, लेकिन 5 या 6 में से एक ही option बचा, तो option की वज़े से उसका answer आया, option की वज़े से, option की वज़े से 5 आया, ठीक, next में, तीन के प्रित क्या होगा, तो simple सा funda है, यहां पर पहली और दूसरी डाइस में, 6, 5, 6, 5, common है, 6, 5, 6, 5, common है, तो 3 के प्रिट च्यार गया, 3 के प्रिट च्यार गया, खेल का तम, 3 के प्रिट च्यार गया, खेल का तम, next, हम, बताओ, नन भई, गुरू जी मैं मजदूरी करके पढ़ता हूँ, प्लीज गुरू जी देख लो, मेरी और आपकी वज़े से, मैं लग जाओ, देखो बच्चे, अब इसे कुमार, मैं आपकी कंडिशन को बिल्कुल बसरते समझता हूँ, क्योंकि मैं भी एक बहुत ही लोवर, मिडल क्लास फेमिले से बिलोंग करता हूँ, और मुझे याद है कि जब मैंने कोचें ली थी, तो मेरे घरवालों ने भी करजा लेकर के आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूँगा, और साथ में, देखो बच्चे, फाइनेसल मदद से जादा, जो फाइनेसली कमज़ोर है, उनको फाइनेसली हेल्प तो मैं पूरी करने की कोशिश करता ही हूँ, बट उसके अलावा, उन बच्चों को गाईडेंस के रिगा बगवान अनमान ने जब सीना फार्ड के दिखाए था था तो सरीराम का फोटो निकला था तो मेरी दिल की इच्छा क्योंकि दिल में उनके सरीराम थे मेरी अगर दिल की इच्छा कोई पूछे न तो सिर्फ एक आवाज निकलती है मेरे बच्चों का सेलेक्शन सिर्फ एक आवाज निकलती मतलब मैं सीना फाड़ के तो मैं दिखा नहीं सकता बट सिर्फ एक क्योंकि दिल में सिर्फ एक ही चीज़े सेलेक्शन क्योंकि दिल में जो है वो यही है कि बच्चों का सेलेक्शन college line में जो था वो रहा नहीं है न तो अब बच्छों का selection ही ले ले है न तो आ जाओ चलो देखो भई 2 के विपरित क्या होगा 2 के विपरित क्या होगा 2 के विपरित कौन संग होगा अब देखो 2, 3, 2, 3 common है तो 4 के विपरित आ गया भई 2, 3, 2, 3 common है इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि एक्जामने सनोल में आपके यही जाएगा जो माइन में जाएगा वो ही तो सिखाऊंगा ऐसे ही जाएगा सबसे पहले यही देखोगे पिर यही देखोगे कितनी प्रैक्टिस देखो कर लो पिर भी यही देखोगे पिर भी यही देखो जो examination roll में देखोगे वो पहले ही बता रहा हूँ ये और ये उसके बाद दूसरी तीसरी dice देखो एक digit मिल गया हमारा काम यही था एक digit मिल गया तीन clockwise चलो तीन एक दो तीन एक दो तीन एक दो तीन एक दो खेल खतम ठीक चलो next चार के विपरित कोंसा होगा जल्दी बताओ वही चार के विपरित कोंसा होगा चार के विपरित जल्दी आब ठोड़ा ओर फास्ट चार तीन दो 4-3-2 में 4-2 common 4-2 common 3 के विपृत 1 2 के विपृत 1 2nd और 3rd दाइस में 1-4-2-1-6-5 1-4-2-1-6-5 अब simple सा फंडा है 1-4-2-1-6-5 clockwise चल दिये 1-4-2-1-6-5 4 के विपृत बताना था चार के भी पिच्छा आया खेल कतम क्लियर इमानदारी से एक चीज मांगू मैं आपसे इस वीडियो को एक तो टेलिग्राम एक फेस्बुक और एक वाटसब सेर पे क्लिक करके वाटसब ग्रुप में हो तो वहाँ सेर कर दो मेरे ग्रुप में तो सेर कर दो अगर वहाँ नहीं हो तो वाटसब स्टेटस लगा लो उससे क्या होगा उससे आपके भाई बेन यार प्यार मित्र बंदू थोड़े और पढ़ लेंगे क्या फरक पढ़ेगा आप तो मेरे से पढ़ते ही हो यार आपकी हेल्प से अगर किसी की हेल्प हो जाए तो ठीक अभी शेक जैन ठीक है? चलो पासे में निमन अवस्ताइं दर्साई गें है तीसरी अवस्ता में दाइने और कौनसा अंक होगा देखो बड़ा अच्छा कोशन है तीसरी अवस्ता में मतलब थर्ड़ डाइस में दाइने और कौनसा अंक होगा? राइट हेंड साईड मतलब यहाँ पर कौनसा अंक होगा? यानि कि वो यह पूछना चारा है कि च्छे के विपृत क्या होगा? ठीक दाइने साइड क्या होगा? अब पहली दूसरी dice में देखो पहली दूसरी dice में 6 common है तो common के point वो number जो दिखाई नहीं दे रहा common के point वो number जो दिखाई नहीं दे रहा देखो बच्छे दोबारा समझो इसको तीसरी अवस्ता में दाइनी और कौन सा अंग होगा मतलब third dice में right and side कौन सा होगा मतलब इस दिवार पर कौन सा होगा इस दिवार पर 6 के विपरित क्या होगा ultimately वो ये पूछना चारा 6 के विपरित क्या होगा अब 6 के विपरित पहली दूसरी dice में 6 common है common के point वो number जो दिखाई नहीं दे रहा common के point वो number जो दिखाई नहीं दे रहा 6 के point क्या होगा? 4 होगा खेल कथम clear हुआ? done next बदो एक सिखर पर है तो तल पर क्या होगा मतलब एक टोप पर है तो bottom पर क्या होगा मतलब एक के आपोजिट क्या होगा 3 दिखाई नहीं दे रहा तीन होगा खेल कतम next अब थोड़े और फास्ट च्छे के विपित पूचा है च्छे के विपित पूचा है पहली दूसरी डाइस में कोई common नहीं आटाओ दूसरी तीसरी डाइस में एक common है तो एक common के विट जो दिखाई नहीं दे रहा च्छे दिखाई नहीं दे रहा च्छे के विट एक होगा खेल कतम next अमन्दिप गरब sound okay है चलो तो उपन डाइस शुरू करते हैं बिल्कुल basic तरीके से उपन डाइस सबसे पहले आपको उपन डाइस में opposite पता होना चाहिए opposite आपको मालूम होना चाहिए एक छोड़ करके एक opposite होता है ठीक एक छोड़ करके एक opposite होता है ठीक एक छोड़ करके एक opposite रहता है लेकिन इसमें भी एक doubt बनता है बहुत important doubt बनता है मतलब बहुत बच्चे उसमें confused हो जाते हैं कौन से डाइगराम में बच्चे confused होते हैं वो discuss करेंगे अभी एक ऐसा डाइगराम बनता है जिसमें opposite पता करने में बच्चों को बड़ा confusion मैसिस होता है तो वो अभी discuss करेंगे कि कौन से ऐसा डाइगराम रहता है जिसको solve करते वक्त बच्चों को confusion देखो एक छोड़ करके एक अपोजिट होता है एक छोड़ करके एक अपोजिट होता है ठीक है तो पहले डाइगराम के अगर मैं बात करूँ किस से लें बता दीजिए अब इस एक जैन इंग्लिस की क्लास इसी आपके आरजी विक्रमिट अप्लिकेसिन जो नीचे पटी चल रहे ना इस अप्लिकेसिन पर इंग्लिस का बैच है और बहुत डिटेल में सुनिल जांगीर सर बैच पढ़ा रहे हैं और इतने डिटेल में मैं ये प्रोमिस करता हूँ बच्चे कि अगर वो उस बैच को करने के बाद अगर आपको इंग्लिस में लास्ट क्लास तक भी बिल्कुल लास्ट क्लास तक मेरा और सुनिल जांगीर सर का प्रोमिस है लास्ट क्लास तक भी आपको कोई दिक्कत महसूस हुई फीस वापिस करने की जिम्मेदारी है सोचो इतने confidence से तब ही बोला जाता है जब पता है कि बच्चे के marks बढ़ने है क्योंकि सुनिल जांगी सर अपने rankers गुरकुल जो offline बच्चों को मैं रखता हूँ उसमें भी पढ़ाते हैं और उसमें 85 में से 80 बच्चों का selection करवाया है और 80 बच्चों के 200 में से 180, 190 ये दिलवाया है नमबर तो इसलिए हमें पता है ना कि rankers गुरकुल की team obviously selection के लिए rankers गुरकुल बना है तो team ऐसी ही बना रखे है और उन्होंने application पर वैच बना रखा है वो ले लेना सभी परकार के diagram बता रहा हूँ सारे परकार के diagram बता रहा हूँ पहले में तीन के opposite क्या होगा एक number छोड़ करके एक opposite होता है I repeat एक number छोड़ करके एक opposite होता है सर आपकी class तो 9 बज़े है 9 बज़े ही होती है बच्चे practice की 9 बज़े होती है 6 बज़े तो मैं पढ़ाता हूँ practice की जो दिन में मैं पढ़ाता हूँ offline मोखरजी न करण उसकी practice session 9 बज़े होगी अभी यह जो एक रहे हो इसके अभी practice session 9 बज़े होगा practice session 9 बज़े चलेगा ठीक है? हाँ, तो देखो तीन के पॉजिट पांच हुआ दो के पॉजिट छह हुआ च्यार के पॉजिट एक हुआ तीन के पॉजिट पांच हुआ दो के पॉजिट छह हुआ च्यार के पॉजिट एक हुआ इसी तरीके से, इसे में बताओ दो के पुज़िट क्या हुआ? चार, तीन के पुज़िट क्या हुआ? पांच, एक के पुज़िट क्या हुआ? चै, उसी तरीक से, इसमें पांच के पुज़िट क्या हुआ? चै, एक के पुज़िट क्या हुआ? तीन, तो दो के पुज़िट क्या बच गया? दो के पुज़ि clear यहां तक बताओ yes और no clear इसी में 3 के पुरिट क्या हुआ 4, 5 के पुरिट क्या हुआ 6 और 2 1 के पुरिट क्या बच गया 2, इस diagram में doubt बनता है कि 3 के पुरिट क्या होगा, 2 के पुरिट क्या होगा 4 के पुरिट क्या होगा, इस diagram में डाउट बनता है ठीक है तो सिंपल सा फंडा है तीन के अपोजिट नहीं पता चल रहा चार के अपोजिट नहीं पता चल रहा एक के अपोजिट नहीं पता चल रहा कोई दिक्कत नहीं है कोई दिक्कत नहीं है तीन के साथ में देख लो तीन के साथ में देख लो बच्चे तीन के साथ में देखो तीन के साथ में कौन सा है जो साथ में होते हैं ये पार्ट है तीन के साथ में एक है तीन के साथ में दो है तीन के साथ में चार है तीन के साथ में पांच है यानिके तीन के साथ में 6 नहीं है तो तीन के अपोजिट 6 हुआ उसी तरीके से चार के साथ में क्या क्या है चार के साथ में 2 है चार के साथ में 3 है चार के साथ में 5 है चार के साथ में 6 है चार के साथ में 2, 3, 5, 6 है तो चार के साथ में 1 नहीं है तो 4 के opposite 1 हुआ, 4 के opposite 1 हुआ, 3 के opposite 6 हुआ, तो 2 के opposite क्या बच गया, 5 बच गया इस diagram में doubt बनता है, problem बनती है, clear हुआ, बाकी सारे diagram में एक छोड़ करके एक opposite होता है, एक छोड़ करके एक opposite होता है ठीक है अब question कैसे बनते है opposite तो हमें मालूम चल गया अब इससे related question कैसे बनेंगे और यह जो पढ़ा रहा हूँ इसकी PDF आपको टेलिग्राम पर मिलेगी टेलिग्राम भी rankers गुरुकुल नाम से है टेलिग्राम चैनल rankers गुरुकुल नाम से है कल वाली भी PDF अफ्लोड कर दी थी मैंने इसकी PDF अफ्लोड कर दूँगा चला अच्छा घर ने ठीक है एक सगें हाँ PDF के रोप में टेलिग्राम पर अप्लोड कर दूँगा अब question कैसे बनेंगी वह समझो कैसे question आएंगी वह समझो बता ना यह open dice question में आएगा close dice आपके option में मिलेगा कौन सा close dice कौन सा close dice जो option में मिलेगा बनेगा यह आपको check करना है आपको क्या check करना है कौन सा close dice बनेगा यह आपको check करना है ठीक है बता ना कौन सा बनेगा कौन सा सही है यह आप check करना है कौन सा सही है यह आपको check करना है कौन सा सही है यह आपको check करना है जल्दी से बताओ कौन सा सही है गोड इनिंग बई गोड इनिंग और जितना आज करवांगो उसी का उसी के practice आतनो बजे होगी बताओ कौन सा सही है देखो जल्दी बताओ बई जल्दी बताओ पहले कौन सा सही है फर्स्ट शेकिंड थर्ड फोर्थ कौन सा सही है डी सागर आपने तो पढ़ रखा है है आज इपड़ा होगा मुकरजिनेगर चला देखो चार के अपोजिट चै है तीन के अपोजिट पांच है एक के अपोजिट दो है तो एक और दो अपोजिट है तो साथ में नहीं आ सकते जो दिखाई देते हैं, वो साथ में होते हैं, जो दिखाई देंगे, यानि कि एक चार दो जो नमबर लिखा हुआ है, वो साथ में होंगे, ऐसे एक तीन पांच जो लिखा है, वो साथ में होंगे, लेकिन एक के अपोजिट दो है, तो एक के साथ में दो नहीं आ सकता, एक के स तो तीन और पाँच साथ में नहीं आ सकता तो गलत पहला भी गलत और दूसरा भी गलत सेम उसी तरीके से आपका चार के अपोजिट चाह है चार के अपोजिट चाह है चार और चाह साथ में नहीं आ सकते तो गलत है अपोजिट कभी भी साथ में नहीं आ सकते अब इसमें आपोजिट कभी भी दिखाई नहीं देने चाहिए, तीन के आपोजिट पांच नहीं दिखाई देरा, एक के आपोजिट दो दिखाई नहीं देरा, चेक के आपोजिट चार दिखाई नहीं देरा, तो ये सही है, लेकिन आपोजिट चेक करने के बाद भी कुछ चेक करना होता है क्या चेक करना होता है हम अगले question में पढ़ेंगे यहां तक clear है या नहीं बोलो yes और no बोलो जल्दी से अगर clear है तो थम सब कर दो यहां तक clear है अगले question में हम सीखेंगे कि और advanced level पे कैसे चीजें soul होती है चेक करना ज्यान से चेक करो भई चेक करो जल्दी से तुम चेक करो जल्दी से चेक करो आसरवाद भई आसरवाद जल्दी से चेक करो जल्दी से बताओ कौन सा सही है शहे है जल्दी से चेक करोईधे na तू ले कि छाने दूवाद prayer करें आसरवाद्ट आसरवादारं आसरवादी से तुम जल्दी सा करोऊया लेखेक करो दोस्वादी से आसरवाद करोई जल्दी चेक करोज़ाद state करो दो ऐसं। आसर्स एंपüne दूश्ट टूच gener ser़द चलो बहुत बड़े हैं फॉर्थ अगें फॉर्थ ध्यान से देख लो ध्यान से तभी तो ध्यान से और जितना पढ़ाऊंगा उसी की प्रैक्टिस रात नो बजे होगी रात नो बजे रेडी हो आओगे सारे लाईव गुरुजी मैं ले रहा हूँ चलो ठीक है ठीक है और ये कुपन कोड एक्टिवेट कर दिया बई कुपन कोड एक्टिवेट कर दिया है कल बत कई बच्चों का वाट्सप और टेलिगरम पर और फेस्बुक पर मैं इसे पूछा था कि कुपन कोड एक्टिवेट कर दो तो लेटेस्ट बैस के लिए अक्टिवेट कर दिया है ठीक है ये उनके लिए जो Facebook पे YouTube के थुरू देखते हैं YouTube के थुरू आते हैं इस coupon code से आपको 500 रुपगा benefit हो जाता है मुझे ये पता चल जाता है कि आप YouTube के थुरू आये हो RGYT coupon code अक्टिवेट कर दिया है application डाउनलोड कर ले ठीक है हाँ सुनो चार के अपोजिट दो है चार के अपोजिट तीन है एक के अपोजिट पांच है ठीक तो चार और दो चार और दो सात में नहीं आने चाहिए चार और दो सात में नहीं आने चाहिए गलत चार और तीन साथ में नहीं आने चाहिए छै और तीन साथ में नहीं आने चाहिए गलत एक और पांच साथ में नहीं आने चाहिए एक और पांच साथ में नहीं दिया है एक और पांच साथ में नहीं दिया है देखो सिंपल सा फंडा है एक के अपोजिट पांच है अब थर्ड में देखो 2 के अपोजिट 4 है और 2 के अपोजिट 4 दे रखा तो यह भी गलत अपोजिट की वज़े से तो गलत उसके बाद अपोजिट की वज़े से यह सही है बिलकुल चै के अपोजिट तीन दिखाई नहीं दे रहा चैर के अपोजिट दो दिखाई नहीं दे रहा एक के अपोजिट पांस दिखाई नहीं दे रहा लेकिन जब अपोजिट की वज़े से सही हो जाए जैसे अपोजिट की वज़े से सही आ रहा है तो अपोजित की वज़े से सही हो जाए, उसके बाद गीवन नमबर को क्लोक वाई चेक करना है, क्या चेक करना है, क्लोक वाई चेक करना है, गीवन नमबर को क्लोक वाई चेक करना है, देखो जो नमबर दिये हैं उनी को चेक करो, बच्छी जो नमबर दिये हैं उनी को चेक क चाहिए एक के क्लोकवाई च्यार के क्लोकवाई च्यार के क्लोकवाई च्यार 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 क्लोकवाई च्या में आपको close dice मतलब कल वाली class मिल जाएगी और जब वीडियो खतम हो जाएगी तो comment section में pin कर दूँँगा उस class को ठीक है? हाँ next clock wise check करो 645 645 clock wise 645 clock wise 645 clock wise 645 clock wise सही है बिलकुल तो clock wise concept जरूर check करेंगे clock wise concept चेक करेंगे next आगे बढ़ते हैं अब की बार ज्यान से चेक करना भई clock wise क्लियर हुआ अब की बार ज्यान से चेक करना clock wise क्लियर हुआ तो थम सब करो फटा फट बताना कौन सा सही है clock wise अगर क्लियर हुआ तो बताओ करो भई इनको चेक करो clock wise अगर क्लियर है तो इनको चेक करो चेक करो फटा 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 प्रिवियर करो अब इसे कुमार प्रिवियर शेयर सिर्प जो concept पढ़ा रहा हूँ वो सीखो साथ में प्रिवियर शेयर करो ठीक है study material जो paid batch में है उसमें तो मैं सारा study material अप्लोड करता हूँ एसे सी बैंक और साथ में previous year सारे और साथ में latest जो question आते हैं UPSI के और बाकी जो exam के हूँ सारे के सारे आपके updated version में application में मिलते रहेंगे तैंक यू थैंक यू भाई अभिसेख मार् तैंक यू दिपक टाक थैंक यू बताव जल्दी से और यह जितने भी अच्छे अच्छे comments करते हैं ये वीडियो खत्म ओने के बाद जरूर comment कर दिया आगरो वीडियो खत्म होने के बाद आपके comments का वेट रहता है अच्छा लगता यार चलो गुरुजी आप जैसा गोड मेरे को इस वर्ल्ड में नहीं मिलेगा थैंक्यो अभी से कुमार बस मैं आपका सेलेक्शन करवा दू बच्चे बस मेरा तो यही है देखो शिंपल सा फंडा है नेक्स देखो क्लोकवाईज चेक करते हैं क्लोकवाईज द्यान से देखो एक च्यार पांच क्लोकवाईज होना चाहिए क्या होना चाहिए एक च्यार पांच क्या क्लोकवाईज होना चाहिए एक चार पांच एक चार पांच क्लोकवाई जोना चाहिए बच्चे क्या होना चाहिए एक चार पांच क्लोकवाई जोना चाहिए क्या दे रखा है एक पांच चार दे रखा है बच्चे एक पांच चार दे रखा है इसका मतलब गलत है दोबारा देखो एक चार पांच क्लोकवाईज होना चाहिए एक पांच चार दे रखा है गलत है मोर्णिंग वाले बहच में न्यू चेप्टर कब स्टार्ट होगा न्यू चेप्टर आइ ठिंक परसो या परसो से अगले दिन स्टार्ट हो जाएगा dice अगर कल complete हो गया तो परसो start हो जाएगा सुनो next 5-4-6 5-4-6 clockwise क्या होना चाहिए 5-4-6 5-4-6 clockwise होना चाहिए 5-6-4 clockwise रखा है गलत है 5-4-6 clockwise होना चाहिए 5-6-4 दे रखा है 5-6-4 दे रखा है गलत है next एक पांच दो क्लोकवाईज होना चाहिए एक दो पांच दे रखा है गलत है नेक्स्ट में दो पांच और चै दो पांच चै क्लोकवाईज दो पांच चै क्लोकवाईज होना चाहिए बिल्कुल सई जवाब दो पांच चेक लोकवाईज होना चाहिए और बिल्कुल दो पांच चेक लोकवाईज दे रखा है सई है अब कई बच्चों के माइन में ये आता है कि सर किसे नंबर से सुरू करें मिरे भाई किसी भी नंबर से सुरू कर दो किसी भी नमबर से शुरू कर दो अगर आप 2, 5, 6 से शुरू कर रहे हो तो 2, 5, 6 होना चाहिए अगर 5, 6, 2 से शुरू कर रहे हो तो 5, 6, 2 होना चाहिए अगर 6, 2, 5 से शुरू कर रहे हो तो 6, 2, 5 होना चाहिए किसी भी नमबर से शुरू कर दो clockwise वहाँ अगर है तो यहाँ पर भी होना चाहिए next देखते हैं clockwise next में देखो बचे clockwise एक दो तीन होना चाहिए next में clockwise एक दो तीन होना चाहिए simple सा फंडा है next में clockwise एक दो तीन होना चाहिए लेकिन यहाँ क्या दे रखा है एक तीन दो दे रखा है इसका मतलब गलत नेक्स्ट तीन के बाद दो के बाद च्छे ऐसे देखो तिरिछा सरकल तीन के बाद दो के बाद च्छे तीन दो चैक लोकवाज होना चाहिए तीन दो चैक लोकवाज होना चाहिए तो तीन दो चैक लोकवाज दे रखा है तीन दो छेक लोको आज दे रखा तो इसका मतलब ये सई है कलिर हुआ घुरू जी मुकर जीन, गर जरूर आऊँ आँँ आप के पास मिलने बिल्कुल बिल्कुल आओ बच्चे बिल्कुल मैं तो चाहता हूँ सेलेक्शन लेने के बाद आप पहले भी मिलने आओ कैसे selection लेना है बाद में मिलने आओ मिठा मुँ कराने के लिए यार इधना तो करी सकते हो ना आपकी selection के बाद जो मिठा मिठास है जो आप मिठाई खिलाते हो वैसी मिठास कहीं नहीं है वो चिनी की मिठास नहीं होती वो आपके selection के और आपके प्यार और मुभबत की आपकी खुशी की मिठास आपके प्रिवार की खुशी की मिठास है और उसी का इंदजार है उसी की चाहत है बस आपके selection के बाद जो मिठाई खिलाओगे उससे सवादिष्ट चीज कुछ नहीं है चलो क्लियर हुआ कौन सा ओप्षन दोबरा बताऊ is it clear or not क्या ये clear है भाई done clear है भाई clear है तो फटा फट तमस अब करो yes लिखो चलो next question देता हूँ अब की बार ध्यान से चेक करना clockwise थोड़ा strong हुआ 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 थोड़ा strong हुआ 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 क्लोक वाईज अब की बार ध्यान से चेक करना और रात को नो बजी जरूराना आज आज रात को नो बजी जरूराना जितना पढ़ाऊँगा उसी की super fast practice चलेगी पहले मैं एक बार अभी concept सिखा दू फिर उसके बाद उसकी practice करवाऊंगा रात 9 बजे जितना पढ़ाऊंगा उतने की practice करवाऊंगा ठीक है रात को 9 बजे सारे बच्चे live रहेंगे अगर live नहीं रहे तो कुछ दिन बाद मुझे ये लगेगा आप पढ़ना ही नहीं चाहते हैं और अगर आप पढ़ना ही नहीं चाहते हैं तो फिर मैं क्यूं पढ़ाऊंगा अपना मुखर जीने करवें बढ़िया से चली रहा है बहुत सारे बच्चे पढ़ी रहे हैं वहां से बच्चों का selection आई जाएगा अगर आप पढ़ना ही नहीं चाहते हैं तो पढ़ाएंगे न और पढ़ना चाहते हो तो लाईवा न गुरू जी आप पूरे ओल और इंडिया में तोब हो रिजने गुरू दैंक्यों अभी से कुमार सब आपका प्यार अवच्छे बस ये जो नाम हो पाया है सिर्फ आपके प्यार की वज़े से हुआ है यहां दो और लिखा है जल्दी से सॉल करो कौन सा से ये कौन सा गलत है जल्दी बताओ बई जल्दी जल्दी बताओ कौन सा सही है कौन सा गलत है चेक करो क्लोकवाई चेक करो भई चेक करो भाइम । चेक करो हो गए आज देखो देखो भी सिंपल सा फंडा चै तीन च्यार को आई जो ना चाहिए च्यार च्यार को आई जो ना चाहिए च्यार च्यार को आई जो ना चाहिए दो पांच क्लोकवाई जो ना चाहिए एक दो पांच एक दो पांच और एक पांच दो दे रखा मतलब गलत है नेक्स देखो एक च्यार को आई जो ना चाहिए लास्ट वाला तो सेम ही दिया है एक पांच दो पांच दो क्लोकवाई जो ना चाहिए नेक्स्ट में दो तीन चार क्लोक वाई जोना ची है जोना ची है क्लेर हुआ क्लेर है अच्छे से ठीक अभी इसे कुमाराप के मेसेज आ गए थे मैंने बता तो दिया थे दिन में क्लियर भी समझ में आ गया भी चलो next चलो तो भी clockwise concept समझ में आ गया तो चलो next देखो सोल करना तो भी अगर clockwise concept क्लियर हुआ तो सोल करो जल्दी से सोल करो CGL 2020 किस किस का टार्गेट है CGL 2020 CGL 2020 जल्दी से बताओ बताओ कौन सा सही है CGL 2020 देखो 6 बजे बड़े आराम से चीजे सिखेंगे हम concept क्लियर करेंगे और उसी की जितना सीखेंगे उतने की प्रैक्टिस रात 9 बजे करेंगे दोनों टाइम आपको लाइव रहना है डेली अंसु का CGL 2020 है और कोई मेरा टार्गेट MTS है CGL 2020 नमस्ते बड़े नमस्ते चलो देखो बताओ कौन सा सही है देखो बड़े क्लोक वाई चेक करेंगे इसमें सिंपल सा फंडा है आजो पहले चेक करें एक पांच दो क्लोक वाई जोना चीए एक पांच दो क्लोक वाई जोना चीए एक पांच दो क्लोक वाई जोना चीए एक दो पांच दो क्लोक वाई जोना चीए एक पांच दो क्लोक वाई जोना चीए सरसीजियल है ठीक है बताता हूं एक दो पांच होना चीए एक पांच दो क्लोक वाई जोना चीए एक दो पांस दे रखा है गलत है नेक्स्ट एक दो छे क्लोक वाई जोना चाहिए एक दो छे क्लोक वाई जोना चाहिए एक छे क्लोक वाई जोना चाहिए एक छे क्लोक वाई जोना चाहिए एक छे क्लोक वाई जोना चाहिए 3, 4, 6 क्लोक वाज होना चाहिए 3, 4, 6 क्लोक वाज होना चाहिए तो 3, 6, 4 कैसे दे रखा है गलत है Next अब देखो कही हो कि माईन में ये चल रहा है कि बच्चे 1, 2, 6 क्लोक वाज होना चाहिए बिल्कुल लेकिन 2 तो दे नहीं रखा न तो दूसरे नमर को देखो 1, 6, 4 क्लोक वाज होना चाहिए 1, 6, 4 क्लोक वाज होना चाहिए 1, 6, 4 क्लोक वाज होना चाहिए तो 1, 6, 4 क्लोक वाज होना चाहिए मतलब सही है 1, 6, 4 क्लोक वाज होना चाहिए Next 3, 6, 2 क्लोक वाज होना चाहिए 3-6-2-2 को आज़े रखा है मतलब सही है 3-6-2 को आजवे होना चीए 3-6-2 को आज़े रखा है मतलब सही है इसको देखो ये तो clear दिख रहाँगा आज़ो गई ये clear दिख रहाँगा तो उसको छोड़ दो देखो, simple सा fund है एक के opposite 3 है 4 के opposite 6 है और 2 के opposite 5 है 2 के opposite अपका 5 है तो simple सा funda है कौन सा option बनेगा अब blank वाले अरे यार सही एकदम सही तो देखो यहाँ तीन लिखा है ठीक है और यहाँ 4 लिखा है ठीक है और यहाँ 2 लिखा है सुनो अब देखो simple सा funda है 4 के opposite 6 है तो 4 और 6 साथ में नहीं आने चाहिए 4 और 6 साथ में नहीं आने चाहिए तो यह गलत उसी तरीके से 3 और 1 साथ में नहीं आने चाहिए तीन और एक साथ में नहीं आने चाहिए तो ये गलत इसको clock wise चेक करोगे चार तीन दो clock wise आप चेक करोगे चार तीन दो चार उसके बाद तीन उसके बाद दो चार उसके बाद तीन उसके बाद दो चार तीन दो clock wise चेक करोगे चार तीन दो क्लोक वाईज आप चेक करोगे तो यानि कि ये सही है चार तीन दो क्लोक वाईज आप चेक करोगे ये सही है ये तो एमें फाल तुमें बना रखा है सारे बच्चों ने वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो इसमें देखो इसमें बताओ जल्दी से छै और च्यार साथ में नहीं आना चाहिए जो clear-clear दिख रहे हैं पहले मैं उनकी practice करा रहा हूँ छै और च्यार साथ में नहीं आना चाहिए तो पहले में छै और च्यार साथ में आ गए मतलब गलत next next, पांच और तीन साथ में नहीं आना चाहिए, पांच और तीन साथ में आ गई मतलब ये भी गलत, next, तीन, एक और चार में clockwise चेक करेंगे, तीन, एक और चार में हम clockwise चेक करेंगे, क्या clockwise दे रखा है, देखो चार तीन एक clockwise होना चीए यानि कि ये सही है, चार तीन एक clockwise होना चीए तो चार तीन एक सही है, next option के according exam point of view से समझना कई बार ऐसा होता है कि question solve किये बगेर ही आपका option calculate हो जाएगा किस तरीके से calculate किये बगेर आपका option calculate हो जाएगा कैसे वो समझो देखो simple सा fund है 2 के opposite 4 है 1 के opposite 6 है और 5 के opposite 3 है ठीक पांच के opposite 3 है तो 2 के opposite 4 है 1 के opposite 6 है तो 5 के opposite 3 है तो पहली dice में 5 और 3 साथ में दे रखे हैं पहली dice बचे ऐसी बना रखी है इस तरीके से बना रखे है पहली dice तीन यहां लिखा है एक यहां लिखा है पांच यहां लिखा है ठीक है पांच और तीन साथ में दे दिये तो पहली डाइस तो गई अब पहली डाइस गई अब ध्यान से सुनो भाई ये तो सही दिख रहा है यार पहली डाइस बना रहा हूँ जो चोटी-चोटी इमेज आ गई ना जगलती से उनको मैं पहले ही बना रहा हूँ अब देखो मैं मीन मुद्दा है exam point of which से मीन मुद्दा exam point of which से है पहली dice मैंने बना दी पांस तीन साथ में तो only A option गया A and B गया A, B, C, D गया आपका काम तो बन गया आपको तीनों option में time waste नहीं करना अब तो सही दिख रहा है यार एक बने मैं खुद देख रहा हूँ एक बर देखो जो dice नहीं दिखाई देरी उसको मैं लिख दे रहा हूँ अलग से हाँ जो dice नहीं dice नहीं दिखाः दी वो मैं लिख रहा हूँ बच्चे, डाइस नहीं दिख रही है, इसको लिख दिया मैंने पहली डाइस को, पहली डाइस लिख रहा कि एक पांच तीन, चीक है, ये तो clear दिख रहा होगा ना, पांच और तीन साथ में नहीं आ सकता, तो A option गया, अब A गया तो ये option खतम, A and B ये option खतम, A, B, C, D, ये option ख करना आपके exam point office है, आपका काम बन गया, only C is the right answer, ये बात समझ गये, ये बात समझ गये, पहला option है only A, दूसरा option है only C, तीसरा option है A and B, चोथा option है A, B, C, D, पहला option only A, ये तो गलत हो चुका, तीसरा option है A and B, ये तो गलत हो चुका, चोथा option है A, B, C, D, ये तो गलत हो चुका काम बन गया, exam point विसे करना बहुत जरूरी है ठीक, exam point विसे करना, यह option चोटे dice बन गई आज, ठीक है यहाँ only C दे रखा है यहाँ only B दे रखा है यहाँ A and B दे रखा है यहाँ टाइपिस्ट ने सोचा, कि सब दिखाई दे जाएगा ठीक, अब इसमें देखो इसमें, दो के opposite 5 है तीन के opposite 4 है और 6 के opposite 1 है अब चारों option चेक मत करना चारों option चेक मत करना, ठीक चारों option चेक मत करना, यह नहीं दिखाई दे रहे हैं मैं लिख कर के बता रहा हूँ, पहला option यह मैं आपको लिख कर के बता रहा हूँ ठीक है एक पांच चार अब देखो सबसे पहले अपोजिट की वज़े से गलत करो सबसे पहले अपोजिट की वज़े से गलत करो मैं बना दे रहा हूँ नहीं दिखाई दे रहा है मैं उनको बना दे रहा हूँ दो एक तीन अब देखो दो एक तीन अब सिंपल और सा फंड़ा है ये बनाया एक, एक, पाँच, चार ये बनाया 1, 2, 1, 3 ठीक है? 2, 1, 3 next चोथा बना रहा हूं मतलब तीसा बना रहा हूं sorry 6, 2, 5 6, 2, 5 अब 6, 2, 5, 2 और 5 दो और 5 साथ में नहीं आ सकते हैं मैं ये बताना चाहहूं, ना आपको ये चेक करना ना आपको ये चेक करना, दो और पाँच साथ में नहीं आना चाहिए, यानि कि C option गलत और C option गलत तो यह option गया पहला option गया आपने एक चेक किया आपने एक चेक किया सिर्फ C जिसकी वज़े से only C option गलत ABCD यह option गलत अब दूसरा option है B, तीसरा option है A & B अब आप आप B चेक कर लो या A चेक कर लो कोई भी एक चेक कर लो B चेक कर लो या A चेक कर लो कोई भी एक चेक कर लो मैं A चेक कर रहा हूँ एक पांच चार एक पांच चार क्या क्लोकवाई सही है नहीं भई एक चार पांच होना चाहिए एक च्यार पांच होना चाहिए एक च्यार पांच होना चाहिए एक केक लोकवाई च्यार केक लोकवाई पांच होना चाहिए ये गलत है ये गलत है तो ये option गलत है A and B वाला आपका काम बन गया देखो जिस बच्चे को knowledge है वो ये चेक करेगा A चेक करेगा, B चेक करेगा, C चेक करेगा, D चेक करेगा और जो बच्चा मेरी बात मान रहा है exam point of view से देख रहा है exam point of view से देख रहा है वो ऐसे चेक करेगा कि C दा 2 और 5 साथ में नहीं आ सकता 2 और 5 साथ में नहीं आ सकता जिसकी वज़े से C गया और C जाने की वज़े से ये option गया C जाने की वज़े से ये option गया अब दो option बच गए हमारे पास B और एक option बच गया A and B दो option बच गए B और एक option बच गया A and B अब simple सा funda है A चेक किया मैंने 1, 5, 4 1, 4, 5 होना चाहिए 1, 4, 5 होना चाहिए एक पास चाहर दे रहा है तो A option गया तो ये भी गया तो बात बन गई मैंने सिर्फ एक option चेक किया जो मैंने यहां बना दिया जो नहीं दिखाई दे रहे मैं वो यहां पर बना रहा हूं ठीक है ये typist सोचा कि ये दिखाई दे जाएंगे क्योंकि जब type कर रहा था जब image बना रहा था तो उसमें तो बड़ी बड़ी दिख रही थी इसमें थोड़ा इसमें clear दिखाई देगा ये clear दिखाई दे रहा है करो check लो मैं option बना देता हूं चाहरो थोड़ी मैनेत लग जाएगी क्या दिखकत है आप clear देखो करो check तो exam point of view से बहुत जरूरी है बताओ एक और च्यार साथ में नहीं आना चाहिए एक और च्यार साथ में नहीं आना चाहिए गायब तीन और च्यार साथ में नहीं आना चाहिए तीन और च्यार साथ में नहीं आना चाहिए ठीक पांच और दो साथ में नहीं आना चाहिए च्यार और एक साथ में नहीं आना चाहिए तीन और छे साथ में नहीं आना चाहिए तो तीन और छे साथ में नहीं आना चाहिए काम बन गया हो गया एक ही ओप्सन बचा तो उसको क्यों चेक करेंगे एक ये option बच्चा तो उसको क्यों check करेंगे ठीक अब आपके mind में ये जाएगा 2-1-6 2-1-6 इसको मैं 2-1-6 कैसे आएगा ये मैंने अभी आपको नहीं पढ़ाया 2-1-6 कैसे आएगा ये मैंने आपको अभी नहीं पढ़ाया है इसको मैं next class के लिए pending छोड़ओगा 2-1-6 कैसे आएगा इसको मैं next class के लिए pending छोड़ओँगा क्योंकि ये मैंने आपको नहीं फढ़ाया है तो ये मैं next class में कल की class में आपको पढ़ाऊँगा कि 2 blank 2 बीच में छोड़ओगर के कैसे चेक करते हैं ये मैं कल की क्लास में पढ़ाऊँगा, बाकी आप चेक कर लिया, कौन सा सही है, कौन सा गलत है, इसको देखो एक बार ये option है only A, ये option है only B, ये option है only C, ये option A, B, C, D ठीक, पहला option बना रहा हूँ, चेक करना, पहला option बना रहा हूँ, 2, 3, 6, next option बना रहा हूँ, 4, 3, 2, next option बना रहा हूँ, 6, 5, 1, next option बना रहा हूँ, 2, 5, 6, 2, 5, 6, करो चेक, करो जल्दी से चेक करो, 3 और 4, 7 में नहीं आने चाहिए, मतलब ये option गया, तो ये option खतम, ये option खतम, exam point office समझ रहो या नहीं, yes और no, exam point office से जो मैं बात बोलना चाह रहा हूँ, वो बात catch कर पा रहे हो या नहीं, वो ज़्यादा जरूरी है बचे, कि हमें ये चारों चेक नहीं करने, हमें इतना पता चला, 3 और 4, 7 में नहीं आ सकता, मतलब B option गया, तो ये खतम, ये खतम, अब हमें A और C में से, A और C में से एक ही चेक करना है, चाहे एक चेक कर लो, चाहे C चेक कर लो, कोई भी एक चेक कर लो, A और C में से, जो आपको आसान लगे, वो चेक कर लो, ठीक है, अब होगा तो दोनों में से एक ही, दोनों में से कोई एक ही तो होगा बताओ इन मेंसे क्या होगा अब simple सा फंडा है 6 और 1 तो opposite है 6 और 1 तो opposite है और 6 और एक साथ में आई नहीं सकता खेल कतम clockwise maximum question में साहिल का स्यप इससे बड़ा जूम क्या करूं भई कमाल कर रहे हो इसको क्यों देख रहे हो, ये चारों मैंने यहां लिख दिये, तो इसको क्यों देख रहे हो, ये चारों मैंने लिख दिये, ये क्लियरली दिखाई दे रहा है, ये क्लियरली दिखाई दे रहा है, ये चारों लिख दिये, ये चारों लिख दिये, और बहुले जूम करो, आप हमारा time बच गया हमें ना clockwise check करने की जरूत पड़ी ना intro clockwise check करने की जरूत पड़ी हमें 3-4 साथ में नहीं आ सकते तो B option कतम तो ये गया और ये गया 6 और 1 साथ में नहीं आ सकते तो C option ये गया तो A की बचा, काम खतम clear? हो गया next मुझे पता है यह नहीं दिखाई दे रहे हैं उनको मैं जूम करके लिख रहा हूँ आप कह रहो जूम करो चलो मैं चार ओप्षन बना रहा हूँ अब कोई solution नहीं है ना अब यह डाइस छोटी बन गई तो मैं बना रहा हूँ ना आपके लिए exam point of issue check जरूर करना मतलब मैं यह चाह रहा हूँ कि कई बार exam में ऐसा होता है कि आपको दिमाग नहीं लगाना और दिमाग कम use किया करो दिमाग वैसे एक तो कम है आपके अंदर और फिर उसको भी ज़्यादा use कर लेते हो तो दिक्कत तो आएगी है ना उसको भी ज़्यादा use कर लेते हो अब A फिर B फिर C and D फिर A, B, C and D ठीक है सिविंद्रा सर लेवल बढ़ाओ भी आज जितना पढ़ाया है उतना ही तो उसी की तो practice होगी मैं आपको क्या बोलता हूँ डेली जितना पढ़ाऊंगा उसकी practice होगी एडवांस लेवल का पढ़ाऊंगा तो एडवांस लेवल की practice होगी जितना पढ़ाउगा उतनी practice अब आज इतना ही पढ़ाया है भही इसी की practice होगी level बढ़ाएंगे, जब level ज़ादा का पढ़ाऊंगा जो आपको daily पढ़ाता हूँ मैं उसी की practice कराता हूँ चलो, अब देखो simple सा fund है 4 और 6 साथ में नहीं आ सकते 4 और 6 साथ में नहीं आ सकते मतलब B गया खतम खतम ठीक उसके बाद उसके बाद A चेक कर लो भई A चेक कर लो क्या कोई साथ में दे रखा है 5 और 3 साथ में नहीं आ सकते 5 और 3 साथ में नहीं आ सकते तो A खतम ये खतम और ये खतम तो एक ही option बज़ गया आपका काम तो आपके लिए तो एक ही option बज़ गया ठीक अब इसी में अगर हम level की बात करें अगर मैं knowledge की बात करूँ तो ये बनाता ये बनाता फिर ये बनाता और ये बनाता इस dice में आप हो जाते confused 100% इस dice में confuse हो जाते कि सर एक चार तीन को कैसे देखें इसमें भी आप confuse हो जाते कि सर चै फिर एक और फिर तीन को कैसे देखेंगे चै तीन एक बनेगा कैसे देखेंगे मैं कह रहा हूँ कि आप exam point of view से चलो न क्यों इतना दिमाग लगा रहे हो क्यों confusion simple बनाओ हर चीज़ को ज्यादा level आएगा ना उसको भी simple बनाओ ये होगा exam में level बहुत typical देदेगा लेकिन इस option की वज़े से ऐसे option की वज़े से फटा फटा फट सोलोते जाएंगे उसको easy रखो कितना ही tough level आजाए वो ये चीज़ जरूर रखेगा tough question में ये जरूर रखेगा खेल खतम करते जाओ खेल खतम next चार उप्शन मना रहा हूँ जब advance level के question करा हूँ हूँ ना उसमें भी मैं आपको advance part में enter नहीं करने दूँगा subject को easy बनाओ tough नहीं कितना ही advance question आजाए S.A.C. को ये मालूम है कि बच्चा क्या करेगा advance question को check करेगा और खुद को ये बोलेगा वाह मैंने soul कर दिया और यही वो चाता है और दूसरा बच्चा जो मेरी बात मान के चलेगा वो soul ही नहीं करेगा वो सीधा option लेकर के चलेगा option लेकर के चलेगा काम खतम हमें option लेकर के चलेगे काम खतम देखो 6 और 5 7 में नहीं आ सकते 6 और 5 किसी option में 7 में है नहीं 3 और 1 साथ में नहीं आ सकते 3 और 1 साथ में किसी में है 3 और 1 साथ में नहीं आ सकते B अप्सन गया ये खतम और ये खतम 3 और 1 साथ में नहीं आ सकते 6 और 5 साथ में नहीं आ सकते 4 और 2 साथ में नहीं आ सकते 4 और 2 साथ में नहीं आ सकते 7 में नहीं आ सकते तो ये option खतम, बात बन गई, खेल खतम, खेल को खतम करते चलो, बात बनती जाएगी, बात बनाते चलो, बात बनेगी, बात बनाओगे तो बात बनेगी, नेक्स्ट, देखो ये चारो डाइस बना रहा हूँ, ये option is D, ये option is A and B, ये option is C and D, ये option is A, B, C, D. ठीक है, solve करो जल्दी से, पांच और दो साथ में नहीं आ सकते, चार और एक साथ में नहीं आ सकते, तो C गया, सी गया तो ये खतम और ये खतम, मैं यहाँ पर practice session लाने का सबसे बड़ा कारण ये है, कि मैं आपको ag student बन करके, आपको ये बता सकों, कि examination hall में कैसे check करना है, देखो concept सीखना एक अलग बात है, और examination hall में question करना एक अलग बात है, मैं daily, रात को 9 बज़े आपके लिए practice session लाँच किया, किस लिए है, और जितना बढ़ा रहा हूँ, उसी का practice session है, इसी के description link में, जिसको ये concept नहीं आता, इसी के description link में, और वीडियो खतम होने के बाद comment में, वीडियो खतम होने के बाद comment में, इसी का basic part मिल जाएगा, तो जिसको ये concept नहीं आता, तो पहले वो basic part देख लेना, वो basic part देख करके फिर ये वीडियो देख लेना, लेकिन exam point of which से attempt करना बहुत जरूरी है, अब इसमें देखो, मैंने क्या किया, चार और एक साथ में नहीं आ सकते, तो ये खतम और ये खतम, बस इतना बोला है मैंने, ठीक, तीन और छे साथ में नहीं आ सकते, तो डी खतम, हमें खेल खतम करना है, हमें खेल खतम करना है, ठीक है, हाला की, देखो, दो, चै चार की जिगए, एक सकें, ये ये था, दो, चै चार था, दो, चै चार था, दो, चै चार, एक, तीन, पाँच, दो, चै चार, बट ये तो चैक ही नहीं करना, क्लोकोवाईज वाले पार्ट में, एंटर करने की जुरुत बहुत कम पड़ेगी, ग्रोजी आप बेस्ट हो, फोरे मोखर जी नगर में, थेंक्यू भाई, थेंक्यू, होगा अब खतम अब तो, चलो भाई, खेल खतम होगा तो, नेक्स्ट, बना रहूं ये चैरो डाइस, बना बना रहुत सेग्स, ग्रोजी पहिता कि बना बना के घ् ancora val sich औरे पार सेड़ी, बना इसक्टेओ्ड़्स euandस ब bara बना कRI Gesund choses, हैं, इसा किया जला किम ताम अब़ खत्स्तर हो सबतला है, उ सब्सम्टेरा हो बना किम खत्स में, झाल झाल देखो भई exam point of this देखो simple सा fund 1 और 3 साथ में नहीं आ सकते C खतम ठीक 2 और 6 साथ में नहीं आ सकते D खतम 2 और 4 साथ में नहीं आ सकते D खतम एक में भी enter करने की जरूत नहीं पड़ी clockwise बताओ next ये तो clear दिख रहा होगा कहीं पर भी clockwise अब पिछले question का अगर मैं level की बात करूँ ना तो इतना confusing concept जो मैंने अभी पढ़ाया भी नहीं है ना ये पढ़ाया कैसे check करते हैं कैसे एक और 6 को देखते हैं इतना बीच में इतना सारा gap एक और 6 को कैसे देखेंगे ये मैंने पढ़ाया भी नहीं है बिना पढ़ाये आपको enter करने की जुरूत नहीं पड़ी इसमें बताओ जल्दी बताओ 6 और 2 7 में नहीं आ सकते 6 और 2 7 में नहीं आ सकते 6 और 2 7 में दे रखें तो first गलत first गलत क्या मतलब आपको आपको tough question देगा लेकिन option की वज़े से बड़ा easy करेगा आपको tough question देगा अब 2 और 6 7 में नहीं आ सकते पहला गलत first and second गलत first second third गलत first second third fourth गलत काम बन गया काम हो गया ठीक clear भई done next बताओ इसमें बताओ जल्दी इसे फिर blank वाले question एड़ करूँगा इसके बाद blank वाले question एड़ करूँगा जल्दी बताओ इसमें भी blank दे रखा है देखो जल्दी चेक करो देखो kk clock wise question mark और फिर यह divide kk clock wise question mark फिर divide होना चाहिए kk clock wise अगर question mark आ गया तो फिर divide होना चाहिए divide नहीं दे रखा गलत है ठीक next देखो के के कलो को इस question mark फिर divide होना चीए के के कलो को इस question mark फिर divide होना चीए second only बात बन गई third, fourth को check नहीं करेंगे हमारा काम बन गया कतम, खेल, कतम, next third, fourth को check नहीं करेंगे कुछ दे रखा हो, हमें कोई मतलब नहीं है बताओ इसमें इसमें मैं चार ओप्शन बना देता हूँ तीन एक पाँच छह दो चार एक तीन चार चह तीन एक करो सौल एक के साथ छह दिखाई नहीं देना चाहिए एक के साथ छह दिखाई नहीं देना चाहिए तो एक के साथ छह दिखाई देगा गलत ठीक चार के साथ दो दिखाई नहीं देना चाहिए चार के साथ दो दिखाई देगा गलत 5 के 7 3 दिखाई नहीं देना चाहिए 5 के 7 दिखाई देगा गलत हो गया काम 1, 3, 4 होना चाहिए 1, 3, 4 दे रखा है बात बन गई खैल खतम खैल खतम करो भाई लग सही कहरे हो, छाहिल कसे है ठीक next यहां F दिया है ठीक है यहां E दिया है यहां B दिया है यहां C दिया है यहां D दिया है और यहां A दिया है पहला इसका चोटा कोश्चन नहीं है सुनो यह क्लिरली और बना देता हूं अगर क्लिर नहीं नहीं दिख रहां करो चेक अब F और B साथ में नहीं आने चाहिए F और B साथ में नहीं आने चाहिए तो फर्स्ट गलत फर्स्ट गया यह गया यह गया काम हो गया अब यह कितने टिपिकल दे रखें मैं चेक नहीं कर रहा भाई यह कितने टिपिकल दे रखें मैं चेक नहीं कर रहा F और B साथ में नहीं आना चाहिए यह गलत यह गलत और यह गलत F और B साथ में नहीं आना चाहिए गलत तो यह बना दिया भाई बना दिया बना दिया प्रेसान मतो यार टेंसन आलो क्यों दोखी हो रहे हो ठीक अब ये कितना टिपिकल दिया हमें इससे कोई मतलब नहीं है ये क्या दिया इससे हमें कोई मतलब नहीं है क्यों time waste किया इस पर और क्यों time waste किया इस पर exam में आपको ऐसे करके आना है और ऐसा ही ये previous year लेकर के आया हूं I will latest question और exam में ऐसे ही आता है examiner ये चेक करता है कौन बच्चा इसको sol करगा फिर इसको sol करगा फिर answer निकालेगा दूसरा वो ये चेक करा कि कौन बच्चा ऐसे sol करगा F और B साथ में नहीं आना चाहिए F भी गलत तो ये A option गया C option गया, D option गया क्योंकि इसमें भी one, इसमें भी one मतला ultimately वो ये चेक करना चाहरा है कि कौन-कौन बच्चा विक्रम जी सर से पढ़ा है और कौन नहीं पढ़ा जो पढ़ा है उसके पुरे marks जो नहीं पढ़ा वो गया ठीक next ये dice बना रहा हूँ बढ़ा हूँ ये only first ये only second ये only third ये both first and second ये both second and third करो चेक अब देखो दो और पांच साथ में नहीं आना चाहिए दो और पांच साथ में नहीं आना चाहिए तो दो और पांच साथ में दे रखा है दो और पांच साथ में दे रखा है अब दो और पांच साथ में नहीं आना चाहिए 2 और 5 साथ में दे रखा है यानिके C गया C गया तो 3rd option ये खतम 5th option ये खतम क्योंकि इन तीनों में 3 डाइस दे रखा है इन तीनों में 3 डाइस दे रखा है अब एक चीज और सुनो अब जो बच गये वो 1 बच गया, 2 बच गया, 1 और 2 बच गया अब इन दोनों में दोनों चेक करने पड़ेंगे क्यों चेक करने पड़ेंगे क्योंकि क्या पता दोनों से ही हो तो 1 और 2 आ जाएगा, क्या पता अकेला से ही हो अगर कोई गलत होगा तो बात बनगी, next 6 और 1 साथ में नहीं आना चाहिए और 3 और 4 साथ में नहीं आना चाहिए 3 और 4 साथ में नहीं है यानि कि पहला गया पहला गया तो ये option खतम और ये option खतम बात बन गई, खेल खतम ठीक ठीक है ठीक है साहिल का सब analogy और series की ज़्यादा practice करा हुआ ये बात बन गई पहला इसलिए गलत 3 और 4 साथ में नहीं आना चाहिए option गया फोरत इसलिए गलत क्योंकि 2 और 5 साथ में नहीं आना चाहिए option गया, अब एक ही बच गया उचको चेक करना ही नहीं next बताओ हाँ सागर कसाना खेल कातम चलो भई खेल कातम हो जाए बताओ जल्दी बताओ दो question है, आज़ो सुनो भई 3 और 4 सबसे पहले यही चेक करना आपको कि opposite साथ में नहीं आ सकता ठीक गुरू जी खेल खतम मत करो खेल खतम ही करेंगे भई 3 और 5 साथ में नहीं आना चाहिए ठीक है 2 और 4 साथ में नहीं आना चाहिए ठीक है 1 और 6 साथ में नहीं आना चाहिए ठीक है हो गया खेल खतम ठीक, हलाकि यह भी गलत है clockwise यह भी गलत है 1, 2, 3 होना चाहिए 1, 2, 3 होना चाहिए इसका पूरे question का ही खेल खतम हो गया एक, दो, तीन होना चाहिए, एक, तीन, दो दे रखा है, ये पूरा कॉशन ही खेल कतम हो गया, next, C और D साथ में नहीं आना चाहिए, गलत, F और B साथ में नहीं आना चाहिए, F और B, कहीं दे रखा है, नहीं, A और E साथ में नहीं आना चाहिए, ये भी गलत, अब बाकी दो option को check करो clockwise A, B, D clockwise होना चीए COD साथ में नहीं आना चीए ये भी गलत अब बाकी दो भी नहीं check करना clockwise clockwise इसमें भी नहीं check करना हाला कि check करते तो A, B, D clockwise सही था A, B, D clockwise सही था लेकिन exam point of way से आपको यही देखना है कि opposite की वज़े से कौन सा गलत हो रहा है देखो F और B साथ में नहीं आना चाहिए गलत E और C साथ में नहीं आना चाहिए F और B वाला गलत ठीक E और C साथ में नहीं आना चाहिए A और D भी साथ में नहीं आना चाहिए A और D भी साथ में नहीं आना चाहिए अलाकि ये भी गलत है DCF ये कैसे गलत है ये मैं next class में बताऊंगा अब आप कहोगे सर क्लोग वाई जो है तो सही बट ये मैं next class में बताऊंगा क्योंकि अभी ये पढ़ाया नहीं है एक्स बने बता तो अभी भी दो लेकि मैंने आपको बताया ना जितना पढ़ाऊंगा उतनी ही प्रैक्टिस कराऊंगा ये प्रोमिस है तो जब आपने जो पढ़ाई नहीं है उसकी प्रैक्टिस करा दी तो सब बहुच बहुच हो जाएगा इन एक्स क्लास में बताऊंगा कल बताऊंगा मतलो इसको कैसे चेक करते हैं ये सही है कि गलत है इसको कैसे चेक करते हैं ये कल बताऊंगा हाला कि मैं दो आज टाइम मिलता तो मैं आज बता देता बट टाइम कम था दो छोड़ करके कैसे चेक करते हैं यह अभी नहीं सिखाया मैंने पहले इसको सीखो Next Thank you, भाई, Thank you Sir, आप reasoning के यह हो यह जितने भी अच्छे-चे कमेंट करते हैं यह क्लास कतम होने के बाद भी कमेंट कर दिया आगरो ठीक है? सारे चप्टर का खेल कतम कर दो, चलो क्लास कतम होने के बाद आप कमेंट करते ही नहीं, एक्सवल पता क्या है आपके कमेंट और लाइक से क्या होता है मैं बताता हूँ YouTube सबसे पहले उसको notification बेजता है, जो share करता है दूसरा जो कमेंट करता है, तीसरा नमबर आता है, लाइक का कमेंट करने के बाद ना, YouTube उस वीडियो को suggestion में डाल देता है ये YouTube की quality है, जो आपको नहीं पता है इसलिए, कमेंट करने के लिए बोला जाता है, कि कमेंट जैसे ज़्यादा बढ़ते हैं तो फिर अपने आप चीजे, YouTube ये मानता है कि ये बच्चेंजे इनकी वीडियो देखना चाता है YouTube को नहीं पता है, हम teacher है कि हम अमीद बदाना है, कि हम कपिल सरमा है YouTube को ये पता है कि भई, ये वीडियो बना रहे है ठीक है, इसलिए बोला जाता है चलो, आजो, next पांच और च्यार साथ में नहीं आना चीए नहीं दे रखा दो और च्यार साथ में नहीं आना चीए दो च्यार दे रखा गलत दो च्यार दे रखा गलत next, एक और तीन साथ में नहीं आना चीए, ये भी गलत next, पांच तीन च्यार का ये next class क्योंकि अभी मैंने नहीं पढ़ाया यह मैंने पढ़ाया नहीं है तो यह मैं next class जो नहीं पढ़ाया उसका कहूं क्यूं बताऊं क्यूं आपको confuse करूं भई इसका बताऊं A और E साथ में नहीं आना चाहिए A और E साथ में दे रखा है गलत उसके बाद F और B साथ में नहीं आना चाहिए F और B साथ में दे रखा है गलत उसके बाद C और D साथ में नहीं आना चाहिए C और D साथ में दे रखा है गलत उसके बाद A, B, C clockwise बिलकुल सही A, B, C clockwise बिलकुल सही T-shirt बटवा दो सर T-shirt आप पहने गर के क्या करोगे आप इस T-shirt का वेट मत करो मुझे आपको इस T-shirt में नहीं देखना मुझे आपको उस युनिफॉर्म में देखना जिसके कंदों पे 3 स्टार हो और इंस्पेक्टर की कैप हो UPSI दरोगा जो बनना आप चाहते हैं जिसके कंदे पे 2 स्टार हो युपी का दरोगा इंस्पेक्टर से भी बढ़ करके है ठीक है Next अब कुछ कोशन वो कर लेते हैं जो ब्लेंक वाले ब्लेंक वाले कोशन एक सेकंद भाई एपी सिवरातरी एपी सिवरातरी भाई जये इंद भाई फायर फाइटर बनना है चलो भाई फायर फाइटर जो आपका सपना है वो सारे सपने पूरे हो जाएं बस यही दुआ है और वगवान के सामने हमेशा यही मांगता हमें तो कुछ ब्लेंक वाले कोशन एड़ कर देता हूँ ये लो सिस्टम बड़ा स्लो चल रहा है तो अरे खुल जा ब्लेंक वाले कोशन करो भई बताओ इसमें कौन सा सही है बिल्कुल सागर का साना बहुत बड़या भई यही जरूरी है बताओ ब्लेंक वाले कोशन करते हैं आजो ब्लेंक वाले भी कराए थे ना अच ब्लेंक वाले कोशन में भी अपोजिट साथ में नहीं आ सकते हैं सबसे पहले आप यह देखना कि अपोजिट साथ में नहीं आ सकते हैं ठीक है ए और बी ए और बी साथ में नहीं आने चाहिए सी और डी साथ में नहीं आने चाहिए पहली चीज दोनो blank दे रखें वो साथ में नहीं आने चाहिए ठीक है अब सुनो इसमें देखो A blank C होना चाहिए clockwise A blank C दे रखा clockwise सही है A blank C दे रखा clockwise सही है A blank C दे रखा clockwise Next में B D blank होना चाहिए clockwise B D blank होना चाहिए clockwise B D blank दे रखा है सही है B D blank होना चाहिए clockwise B D फिर blank होना चाहिए clockwise B D फिर blank होना चाहिए clockwise दोनो blank साथ में नहीं आ सकते हैं गलत B blank C इस से B blank C B blank C B blank C B blank C होना चाहिए clockwise ऐसे question में option पता कैसे बनाता वो तीन option ऐसे बनाता जिन में तीनों में blank साथ में होता मतलब तीसरा होता तीसरा वो तीनों option बिना देखे गलत हो जाते एक दो च्यार बहुत बढ़िया भई बाकी लोग बताओ भई एक दो च्यार अंस A B C गलत भई दोनों blank तो साथ में आई नहीं सकते देखो बचे एक concept चल रहे हैं इनमें मैं question इसलिए नहीं लेकर क्या आता अगर मैं question ले आओ इनमे चाहूं तो मैं इनमें question लेकर क्या सकता हूं लेकिन मैं practice session में question लेकर क्या आता हूं लेकिन अगर मैं इनमें question ले आओ तो आपकी knowledge एक limited knowledge रहेगी जो actual concept में आपके दिमाग में fit करना चाहता हूँ जो concept में आपको सिखाना चाहता हूँ ठीक है तो वो concept आप नहीं सीख पाओगे जो knowledge आप strong करना चाहते उतनी strong नहीं हो पाएगी अगर मैं question लेकर क्या होगा तो इसमें मैं question खुदी बनाऊंगा आपके सामने बनाऊंगा उससे क्या होगा कि concept बहुत इतना depth level का strong हो जाएगा कि question कैसा भी आजाए आप मारने का होगे कैसा भी आजाए ठीक है चलो द्यान से करने की कोसिश करना ज़्यादा से ज़्यादा option बनाऊंगा कोसिश करना कोंसा से योगा कोंसा गलत होगा चेक करना कोंसा से योगा कोंसा गलत होगा हुआ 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 है चेक करो भई कौन सा सही है कौन सा गलत है एक ही कोशन में सब कुछ समझ में आ जाए इस वज़े से मैं जादा से जादा ओप्शन बनाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको complete knowledge हो जाए एक ही कोशन में आपको complete knowledge हो जाए इस वज़े से मैं आपको ज्यादा से ज्यादा कोशन कराने की कोशिश करना हूँ ठीक है इसलिए बड़े ध्यान से चेक करना कि कौन सा सही और कौन सा गलत है जल्दी से चेक करो और कमेंट करो कि कौन सा सही और कौन सा गलत है आसिरवाद अमन चोदरी आसिरवाद भी दो सही आकास कुंड देखते हैं कौन सा सही है बताओ भी कौन सा सही है और कौन सा गलत है चेक करो कौन सा सही है और कौन सा गलत है करो भाई करो चेक करो कौन सा सही है कि बताओ इन में तो सर हमारी आखें खराब हो गई आखें कहीं ना खराब होंगी टेंशन ना लो देखो क्लोकवाई चेक करेंगे बचे अब बच्चों का डाउट यह रहता है कि क्लोकवाई जो है कौन सा चेक करेंगे किस नंबर से क्लोकवाई चेक करेंगे बई जो ओप्षन दिया है ओप्षन के अकोडिंग चलेंगे जो जो ये option दे रखे हैं, इनके according हम चलेंगे, इनके according हम clockwise चेक करेंगे, इनके according clockwise चेक करेंगे, जो number दे रखेंगे, देखो बच्ची, simple सा funda है, 4 के opposite 3 होगा, और, sorry, 4 के opposite 2 होगा, देखो, चार के opposite 2 होगा, तीन के opposite 1 होगा, और ये एक surface बनेगा, इस side वाला जो surface होगा, वो दूसरे तरफ के surface के opposite होगा, तो opposite तो हमें मालूम चल गया, opposite तो इस तरीके से बनेगे, लेकिन फिर उसके बाद हम clockwise चेक करेंगे, तो clockwise कैसे चेक करेंगे, देखो बच्चे, अगर 3 के clockwise चार दे रखा है, तो 3 के clockwise अगर 4 दिया है, तो 3 से चेक करो, 3 के बाद 4, तो 4 के attach जो दिवार आएगी, वो black and white तीन के attach जो दिवार होगी, भई सरकल तो ऐसे ही चलेगा ना, 3, 4 ये figure आएगा, 3, 4 ये figure आएगा, अब ये figure कैसा बनेगा, वो important है, ये figure कैसा बनेगा, वो important है, 3 उसके बाद 4 उसके बाद ये figure आएगा, अब ये figure देखो, 3 के attach जो दिवार है, वो white है या black है, बताओ सारे student तीन के अटेज जो दिवार होगी अटेज मतलब उसके साथ में उसके साथ में जो दिवार होगी वो वाइट होगी या बलैक होगी तीन के साथ वाली जो दिवार होगी वो वाइट होगी या बलैक होगी ओवियसलि तीन के साथ वाली जो दिवार होगी वो वाइट होगी तो यहां 3 के साथ वाली दिवार black कैसी दे रखिए black दे रखिए तो गलत है देखो यह clock wise तो ठीक था लेकिन 3 के clock wise चार पहले में और तीसरे में कुछ फरक नहीं है पहले में और तीसरे में कोई फरक नहीं है बस इतना फरक है कि इसमें ब्लैक यहां दे रखा है तीन के साथ में और इसमें वाहिट यहां पर दिया है तीन के साथ में इसमें ब्लैक यहां पर दिया है तीन के साथ में इसमें वाहिट दिया है तीन के साथ में हमें यही सीखना है यही समझना है कि 3 के 7 वाली जो दिवार होगी वो black ना हो करके white होगी तो 3 के 28 जो दिवार होगी वो white होगी 3 के 28 जो दिवार होगी वो white होगी इसलिए ये सही, टीसरा सही और पहला गलत दूसरा तो directly ही गलत है 3 के ऐक लोकवाईज अगर हम चार चले गए तो चार के 28 वाली दिवार black and white होनी चाहिए चार के 28 जो दिवार होगी मतलब चार के 7 में जो दिवार बनेगी वो black and white बननी चाहिए ये black बना रखी है इसका मतलब ये गलत है पहला सही दूसरा गलत तीसरा सही इमानदारी से बताओ यहां तक clear है या नहीं यहां तक clear है या नहीं जो बच्छे बाद में live आते हैं लेट live आते हैं वो 6 वज़े से पहले ही बैठ जाया करो टेली ग्राम पर मैं link share कर देता हूँ पहले ही टेली ग्राम rankers गुरकुल चैनल उस पर जैसे लिंक आए set reminder पर क्लिक कर लो right and bottom side आपको option दिखाई देगा अभी नहीं live class शुरू होने से पहले तो set reminder पर क्लिक कर लिया गरो और like कर दिया गरो इन दो काम से आपके पास notification आजाएगी वर्णा notification नहीं आएगी notification आजाएगी उसके बाद जैसे class startup सारे बच्चे आजाएगरो clear बहुत बड़े है भई हंसु पोजा जित अंदर आकास clear है भई दो वाला समझ नहीं आया दो वाला देख देख मेरे भई तीन के क्लोक वाई चार चार के क्लोक वाई कौन सा part होगा भई एक सिंपल सा question में आपसे पूछ हूँ तीन या चार या तो चार के क्लोक वाई जो है वो ये person आएगा ने ये वाला ये तो तब बनता जब ये dice ऐसी बनी होती तीन या चार या फिर उसके attach जो दिवारो black होती तब तो ये सोचते कि ये portion बनेगा लेकिन attach black नहीं है ना attach जो दिवारो black and white दोनों है इसी लिए तो third साई second गलत clear wab clear good union भई clear sir horizontal color और vertical में हाँ बिल्कुल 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 then भई चलो next next देखो अब 4 के क्लोक वाई 3 देखना है अब क्या देखना है चार के क्लोक वाई 3 अगर चार के क्लोक वाई 3 आ गए तो इस वाले portion पे देखना है इस वाले portion पे चार के क्लोक वाई 3 अगर तीन आ गए तो इस वाले portion पे देखना है अब इस वाले portion पे ये देखो इस वाले पॉर्सन पे चार के क्लोकवाई तीन, तीन के साथ में ये वाले दिवार होगी और चार के साथ में ब्लैक आना चाहिए बिल्कुल तीन के साथ में ब्लैक अन वाइट है और चार के साथ में ब्लैक आना चाहिए तीन के साथ में ब्लैक अन वाइट है तो दो के attached वाली दिवार black and white होगी या black होगी दो के attached वाली दिवार देखो यह क्या होगी black and white सारे बताओ black and white होगी या क्या होगी obviously black and white होगी तीन के clock wise दो चले गए दो के clock wise अकेली black नहीं होने चीए अकेली black नहीं होने चीए यह मतलब यह गलत, अकेली black नहीं होने ची यह मतलब यह गलत, next देखो, बिलकुल सही दे रखा है, तीन के clockwise दो, और दो के clockwise, दो के clockwise मतलब दो के attached वाली दिवार, दो के attached वाली दिवार black and white है, और तीन के attached वाली दिवार black है, तीन के attached वाली दिवार black है, तीन के attached वाली दिवा के क्लोक वाई तीन, ब्लैक वाली दिवार के क्लोक वाई तीन, इसका मतलब यह बिलकुल सही है, क्लियर हुआ या नहीं, मैस कहां से करें, बिलकुल जीरो लेवल से एडवांस, बिलकुल जीरो लेवल से बिलकुल एडवांस, और जितने भी टीचर्स के अपने नाम सुने हों जितने भी टीचर्स के, उन सारे टीचर्स को मिला दो, उन सारे टीचर्स के नोट्स को मिला दो, उन सारे टीचर्स के कंटेंट को मिला दो, तब एक टॉपर जनरेट होता है, सारे टीचर्स को मिला करके एक टॉपर बनता है, और वो टॉपर पिछले सीजियल में अपने यहां से निकल के आए और इतना बहतरीन कंटेंट आपको प्रवाइड करा रहे हैं वो टीचर प्लस टोपर दो-दो क्वालिटी एक टीचर होता है एक टोपर होता है ठीक टोपर को बाकी सारे सब्जेक्ट की भी नोलेज होती है अच्छे से गाइड कर पाएंगे तो वो इतने बहत सिफ्ट में 145 नमबर है यार सोचो 200 में से नॉम्लाइजेसन के बाद 230-240 जाएंगे उसनके क्लियर हुआ है नहीं फॉर्ट समझा दू तीन और एक च्यार देखो बच्चे च्यार के क्लोक आईज अगर तीन चले गए तो ये वाला पार्ट आएगा कल की क्लास जिसने नहीं देखिया देख ले ना इसी यूटूब पे डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको मिल जाएग वाला पार्ट आएगा च्यार के क्लोक आईज तीन के क्लोक आईज ये वाला पार्ट आएगा ठीक नेक्स चेक करें लास्ट दो के क्लोक आईज एक दे रखा है तो जो दे रखा उसी को चेक करो ना दो के क्लोक आईज एक अगर आया तो एक के साथ में क्या आएगा दो के क क्लोक वाइज आएगा, तो एक के क्लोक वाइज वाइज आएगा, मतलब एक के साथ वाली दिवार वाइज रहेगी, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, देखो, ये अच्छे लेवल के question है तो दो तरीके हैं एक तो मैं इनको छुड़वा दूँ छुड़वाने का मतलब है ignore कर दूँ ताकि आपको confusion ना हो और आप बड़े खुश रहो दूसरा ये है कि इनको मैं करवा दू दस बार करवा दूँ बट exam में confusion ना हो तो इसलिए इनको सीखो और समझने की कोशिस करो एडवान्स और अर्थमेटिक कम्प्लीट करवाएंगे भई आदर्स कुमार कम्प्लीट करवाएंगे ठीक है इसी यूट्यूब चैनल पर डेली साथ बज़े फॉर्थ तीन और एक चार अरे यार एक बात बताओ कल जब मैं पढ़ा रहा था तब क्या कोई ऐसा नमबर नहीं लिख रहा था तब ऐसे चेक नहीं करते चार तीन दो कलोक आई जाएगा तिर्चा सरकल करवा रहा था ना चार तीन दो कलोक आई जाएगा चार तीन दो क्लोक वाई जाएगा कोजन इफेक्ट भी करवा दूँगा भाई कोजन इफेक्ट भी करवा दूँगा चार तीन दो क्लोक वाई जाएगा ऐसा करवा रहा थकल है ना अब सुनो वही चीज़ तो चार तीन ये पार्ट आएगा अब ये पार्ट कैसा बनेगा वो मैंने समझा दिया कैसा बनेगा तीन के attached वाले दिवार ये रहेगी ठीक done चलो तो next question करते है जान से करना करा समय करा समय करती है करा समय कम पर्ट कैसा जया ये दिया कि पोकत। कि यह कटिंग कर दी डाइस की और नमर समझ में आ गया हाँ आमन चोदरी कोई दिक्कत नहीं है टेंसर नालो कि यह कटिंग कर दी डाइस की ध्यान से करना एक ही कोशन में पूरा कंसेप्ट करवाऊंगा ध्यान रखना एक ही कोशन में मैं पूरा कंसेप्ट करवाऊंगा इसलिए थोड़ा डंग से करना करना द्यान से करना भै बताओ कौन साजी करोचे कौन से करोचे कौन साजी करो भै चेक करो ठीक है मन चोदरे ओके आकास कुंडो अभी अवलेबल नहीं है बई जल्दी से बताओ कौन सा से यह कौन सा गलत है आज कंसेप्ट डिसकस होंगे चाहिए पूरी क्लास में दो तीन कौस्टन ही कराओ एक्च्वल में दो तीन कौस्टन नहीं है और आप लोग यार इतना अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करने की कोसिस करता हूं मैं मैं सोचता हूं कि सब कुछ आपको प्रोवाइड कर दूँ उसके बाद भी आप लोग वाक्या में मतलब सेयर करने में जितनी कंजूसी अपनाते हो ना जितनी कंजूसी आपकी like और share में है ना, इतनी कंजूसी मैंने नहीं देखी, इतने कंजूस हो ना, आप इतनी कंजूसी भरता होगे, तो भगवान selection में इतनी कंजूसी कर देगा, तो क्या होगा भई, है ना, हलाकि भगवान से मैं दुआ मांगू हां कि ऐसा ना करे, लेकिन ऐसे कैसे काम चलेगा, आप WhatsApp स्टेटस तक नहीं लगा सकते, share पर क्लिक करके WhatsApp स्टेटस लगा दो, बस, इतना ही तो करना है, और उससे होगा क्या, उससे आपके यार, प्यार, मित्र, भाई, बंदू, और देख लेंगे, बस, बताओ कौन सा सही है, कौन सा गलत है, जल्दी हो तो basic से ही गलत है, देखो, इस टाइब की cutting में क्या करेंगे, अब समझाता हूँ, ज्यान से सुनो, इस टाइब की cutting में सबसे पहला काम, इस टाइब की क्या, कोई भी question हो, सबसे पहला काम, opposite check करेंगे, दूसरा काम clockwise check करेंगे, advance level पे entry करने की हो सकता जरूरती ना पड़े advance level पे entry बाद में करना पहले basic में रहो basic में रहो जैसे basic में कैसे रहना है ये समझो देखो simple सा funda है आप पहले opposite चेक करो 2 के opposite 5 होगा 1 के opposite 4 होगा और 3 के opposite ये वाला part होगा जो की ऐसा बन जाएगा ये चारो कोर्नर से मिल करके अब ये मिलेंगे कैसे वो ध्यान दो ये मिलेंगे कैसे पीडियाफ ये जो पड़ा रहा हूँ इसकी पीडियाफ टेलिग्राम पर अपलोड कर दूँगा क्लास के बाद टेलिग्राम चैनल पर है रेंकर्स गुर्कुल टेलिग्राम तेको ये मिलेंगे कैसे जैसे बोक्स बंद करते हैं कोर्नर से कोर्नर मिलेगा इस कोर्नर से ये कोर्नर मिलेगा ये दोनों आपस में अटेज जो होंगे corner से corner diagonally has जो है ये उपर वाला जो has है ये plus के साथ corner से मिल जाएगा और इस तरह वाला minus जो है ये star के साथ corner के साथ मिल जाएगा ये इस तरीके से मिलेंगे इस तरीके से मिल जाएगे लेकिन उसके बाद देखो उसके बाद आपको क्या करना है अब पहली चीज तो अपोजिट साथ में नहीं आ सकते हैं जिस B अपोजिट साथ में दे रखें वो गलत है C अपोजिट साथ में दे रखें C अपोजिट साथ में दे रखें अब हो सकता है एक्जाम में आपको एक्जाम में आपको एंट्री करने की जरुवती ना पड़े एडवांस लेवल की कैसे हो सकता है एक्जाम में ऐसे ओप्षन बना दें जिसमें तीनों ओप्षन में C दे रखा है जैसे पहला ओप्षन बना दिया A and C, दूसरा ओप्षन बना दिया B and C, तीसरा ओप्षन बना दिया C और चौथा ओप्षन बना दिया नन ओप्षन अब आपको इतने सारे ओप्षन में एंट्री करने की जरुवती नहीं पड़ी, आपको पता चल गया बेसिक तरीके से, कि C जो है एक और चार अपोजिट साथ में नहीं आ सकते गलत, पहला तरीका अपोजिट साथ में नहीं आ सकते भाई, उसके बाद दूसरे तरीके अपनाएंगे, दूसरा तरीका क्लोक वाइज अपोजिट के बाद क्या सिखा है ता अगली सीडी क्या है क्लोक वाइज क्लोक वाइज देखो एक के क्लोक वाइज अगर दो चले गए तो किस पे आएंगे तीन पे आएंगे एक के क्लोक वाइज अगर दो चले गए तो किस पे आएंगे तीन पे आएंगे तो एक के क्लोकवाईज अगर दो चले गए तो तीन पे आना चाहिए ना बच्चे ये ऐसा होना चाहिए ना एक के क्लोकवाईज अगर दो चले गए तो next नमबर क्या आना चाहिए तीन आना चाहिए ना तो ये तो क्लोकवाईज तरीके से ही गलत है देखो बच्चे ये figure क्या आएगा star कहां आएगा has कहां आएगा plus कहां आएगा minus कहां आएगा ये बाद की बात है ये advance level कहां आएगा ये बाद की बात है पहले आप clockwise में ही रहो पहले आप clockwise में ही रहो तो ये तो बाद की बात है इतना तो पता है ना कि एक के क्लोकवाइज 2 और 2 के क्लोकवाइज 3 आएगा एक के क्लोकवाइज 2 और 2 के क्लोकवाइज 3 आएगा तो पहला गलत हो गया दूसरा बताओ इसी तरीके से इसी तरीके से दूसरा बताओ 2 के क्लोकवाइज 4 चार के क्लोक जाना चाहिए it तो यह क्लोक वाइज में तीन नहीं दे रुका टो क्लोक वाइज तरीके से ही गलत's ए ए ए बयबी बीस शीज वाला कोशन कब कीजिएगा बहुत किन्ध इन है इतना किन्ध इन का है को है रहे A-B-B-C-D-D-D-E-D ऐसे question भी कराऊंगा alphabetical series जिसे बोलते हैं ऐसे question भी कराऊंगा और ऐसे तो बड़ा आसान तरीके से उड़ा देंगे भाई एक की नहीं? आजो पहला, दूसरा, तीसरा, clear हुआ की नहीं? clear हुआ की नहीं? next देख लो तो भाई next देखो, अब सुनो दो के क्लोकवाईज एक यही तो दे रखा है, दो के क्लोकवाईज एक चलो, ठीक है अब हम यह चेक करेंगे अब आप काऊगे साथ, दो के क्लोकवाईज तो तीन होना चाहिए भाई, तीन देई नहीं रखा, तो क्यों चेक कर रहे हो तीन देई नहीं रखा, तीन, यहाँ तो आना चाहिए था तीन देई नहीं रखा, दो के क्लोकवाईज एक तीन को छोड़ दिया ना, ठीक है, कोई बात नहीं अब हमें ध्यान देना है कौन से नंबर आएंगे अब ध्यान दो दो के क्लोकवाईज एक एक के साथ क्या attach है, क्या attach है, बताओ जल्दी से, minus attach है, और दो के साथ क्या attach है, has, जल्दी से बताओ, एक के साथ में क्या attach है, minus, यह बत clear, दो के साथ में क्या attach है, has, क्या एक के साथ में minus दे रखा है, क्या एक के साथ में minus दे रखा है, नहीं, गलत, देखो कितना आसान हो ग नेक्स्ट देख लो भई, चार के क्लोकवाइज दो, दो के अटेज्ड क्या आना चाहिए है, हैस, और चार के अटेज्ड क्या आना चाहिए, स्टार, दो के अटेज्ड हैस तो दे रखा है, लेगिन चार के अटेज्ड स्टार नहीं दे रखा, चार के साथ वाली जो दिवार होगी वो स्टार की होगी यहां चार के साथ वाली दिवार स्टार की निदर की गलत गलत नेक्स्ट देखो पांच के कलोक वाई चार ठीक है पांच के कलोक वाई चार लेकिन चार के attached कौन सी दिवार होगी star और 5 के attached कौन सी दिवार होगी plus 4 के attached जो दिवार होगी वो star होगी 5 के attached जो दिवार होगी वो star होगी सही है 5 के attached जो दिवार होगी वो plus होगी 4 के 7 वाली जो दिवार हो star है 4 के 7 वाली जो दिवार हो star है सही है 5 के 7 वाली जो दिवार है, वो plus है सही है, क्या बात है? सही है, बताओ clear है या नहीं, बोलो yeah so no, अब इसी fundे से अगला check करके बताओ भी, इसी fundे से अगला check करके बताओ भी देखो एक के क्लोक वाइज पांच पांच के अटेजड वाली दिवार कौन सी होगी प्लस और एक के अटेजड वाली दिवार कौन सी होगी माइनस एक के क्लोक वाइज पांच पांच के अटेजड वाली दिवार प्लस और एक के attached वाली दिवार minus सही है लेकिन लेकिन एक चीज और भी चेक करना है सबसे last में ये और देख लेना जैसे इसमें है star के diagonally opposite minus होना चाहिए मतलब corner से minus होना चाहिए star के minus ही है बिलकुल सही है इसमें भी plus के diagonally has होना चाहिए किसी के चाहिए कर लो minus के diagonally star होना चाहिए plus के diagonally मतलब corner से corner has होना चाहिए minus के corner से corner star होना चाहिए बताओ ये concept अच्छे से clear है ना ही अगर ये concept clear है तो इस type के चाहिए 1000 question दे देना अब आपसे कभी गलती नहीं होगी मैं 10 question कराने के बजाए एक ऐसा question को थपड मार दूँ जिसे 1000 question solve कर पाओ बताओ ये चीज clear है या नी clear है या नहीं clear है तो थमसब करो क्या आप लोग whatsapp group में join नहीं हो क्या किसी भी whatsapp group में उनमें share क्या करो यार मजा आ गया गुरू जी चलो मजा आना चीए भाई clear भाई चलो तो अगला question करते है अब एक और question करते है चलो फ्राओ जीजmy अब की बार द्यान से करना भाई अब की बार सिखा चुका मैं अब थोड़ा द्यान से करना ठीक है ये ब्लैक पॉर्चन कर दिया ये भी ब्लैक पॉर्चन कर दिया ये दो वाईट रखें ठीक है ये दो वाईट रखें अब की बार ज्यान से करना गुरू जी एक बार जैविकरम जित बोल दिया हो ठीक है भाई जैविकरम जी तो आप बोलोगे ना जब exam में question solve करोगे ना तो आपको ऐसे solve करना है पहले का C जय विक्रमजित, दूसरे का D जय विक्रमजित, तीसरे का E जय विक्रमजित, चोथे का A जय विक्रमजित इतनी fast ही चलोगे जय विक्रमजित बोलते चलना बस नहीं आप पार है बाई और आज से नाम लेने लग जाओ, तो पक्का दूसरे subject भी strong होने लेने लग जाएंगे चलो आजाओ, द्यान से करना अब की बार और भी option दूँगा द्यान से करना बही कई option बनाओंगा अब की बार बड़े द्यान से करना और 7 बज़े ready रहना, सारे बच्चे 7 बज़े class होगी मैच्स की सुबह 9 बज़े class होती है और 7 बज़े class होती है मैच्स की percentage की वीडियो डाल रखे AC यूट्यूपर percentage की 10 गंटे की, अधित्य सर की 10 गंटे की मेनत है एक बार वो class देख करके देखो percentage की जब वीडियो पर जाओगे तो नीचे जा करके संपूर्ण परतिसत, complete percentage in one class 10 गंटे की वीडियो मिलेगी, उस वीडियो को एक बार देख करके देखना उस वीडियो को देखना आपकी आँखे खुल जाएंगी, अगर आपको percentage आता है तो भी और नहीं आता तो basic से सीखने को मिलेगा, फिर आपको एक idea हो जाएगा actual में कि कितना कुछ सिखाया जा रहा है, अगर आपको maths आता है न, master भी बैठे हो न, कोई teacher वीचर देख रहा है, तो एक बार आदित्य सर की YouTube चनल पर वीडियो पढ़िए percentage की उसी वीडियो को देखना और ऐसी सारी वीडियो आएंगी, ठीक, नेक्स्ट, अब की बार द्यान से करना, का अधकि खरह भर द्यायो है, गया था एतना खरहर आपब शदगाराsky वीडियोक and का ताहरा है, वीडि़ए को हार रहा है वीडियो. द्यान से जग का ना भई ब्लैक एंड वाइट का पॉर्शन का द्यान रखना, अपोजिट का द्यान रखना, अपोजिट का द्यान रखना, सबसे पहले अपोजिट का द्यान रखना, उसके बाद क्लोकवाइज का द्यान रखना, उसके बाद ब्लैक एंड वाइट का द्यान रखना कि कहां पर black person आएगा और कहां पर white person आएगा बस ये दो तीन चीज़े आपने ध्यान रख ली तो question soul है फिर नई आपा रहे हैं खेल कतम है और इसी जितना पड़ा रहो न उतने की ही शाम को 9 बजे practice होगी रात को 9 बजे promise करो कि रात को 9 बजे आज लाई वाओगे देखो आज मेरा महासिवरातरी का fast है और अभी energy इतनी बाकी थी कि भी मैं side class ना लूँ ये था अभी 6 बजे वाली लेकिन फिर भी मैंने 10 minute late करके 6-10 बे class शुरूख कर दी मका यार ऐसे तो फिर आने वाले टाइम में हो ली आएगी आने वाले टाइम में को छोड होगा ऐसे तो फिर कब तक काम चलेगा तो मैं नहीं छोड़ूँगा class सेम उसी तरी के से आज रात को 9 बजे क्यों उसका region था क्योंकि अगर मैं ये छोड़ देता तो प्रैक्टिस काहे की कराता मैंने का ना जितना पढ़ाऊंगा उसी की प्रैक्टिस होगी तो ये अगर छोड़ देता तो रात को 9 बजे प्रैक्टिस नहीं करा पाता और रात को 9 बजे प्रैक्टिस नहीं करा पाता क्योंकि practice करा था किस चीज की जब पढ़ाया ही नहीं है तो तो नो बजे वाली cancel करनी पड़ी इसलिए मज़बूरी में मुझे ये class लेनी पड़ी तो ये ले ली तो practice करानी पड़ेगी क्योंकि फिर कल किस तो कल वाले टोपिक की practice कराऊंगा कल जो पढ़ाऊंगा उसी का तो अब मैं छोड़ नहीं सकता अब class आज जो स्याम को छेवजे पढ़ाऊंगा उसकी आज ही रात को प्रैक्टिस होगी अगर प्रैक्टिस क्लास मैंने छोड़ दी तो कल जो पढ़ाऊंगा उसकी प्रैक्टिस कल होगी तो आज वाली की कब प्रैक्टिस कराऊंगा इसलिए मैं regular होना चाह रहा हूँ तो आप live रहा करो चलो बोले बावा किसे हो भई ओफ-लाइन बेच में यही चल रहा है साइल संजे ओफ-लाइन बेच में यही चल रहा है डाइस आज यही पढ़ा के आया हूँ अबस्त गुरू रिजनिंग गूर्व मुखह जिनगर माय गूरू तेंक यो अभी शें थेंक यो बगवान आपको बहुत कामयाभी दे अजे चलो जल्दी से चेक करो कौन सा यह कौन सा गलत है जल्दी से बताओ अजय बताओ जल्दी बताओ कौन सा यह ओफ्लाइन में बैच में साइल संजे यही चल रहा है जो मैं पढ़ा रहा हूँ आ जाओ देखो सबसे पहले तो हम अपोजिट चेक करेंगे चार के अपोजिट एक होगा चार के अपोजिट एक होगा तीन के अपोजिट पाँच होगा और दो के अपोजिट यह पार्ट ऐसा बनेगा यह पार्ट ऐसा बनेगा यह पार्ट ऐसा बनेगा तो चार ट्रेंगल हैं हमारे पास जिसमें से दो ब्लेक और दो वाइट है दो ब्लेक कॉर्णर से कॉर्णर मिलेंगी दो white corner से corner मिलेंगी दो black corner से corner मिलेंगी दो white corner से corner मिलेंगी और इतना detail में concept आपको पूरी YouTube पे कहीं नहीं मिलेगा YouTube पे क्या चलता है question ले आते हैं इसका year, इसका से, वो तो मैं अलग से practice करवा रहा हूँ questions के according concept सिखाते हैं आपको मैं concept के according हजारो question बनाने से कहूँगा मुझे आपको master बनाना है देखो, simple सा fund है चार और एक opposite है तो चार और एक opposite है तो साथ में नहीं आ सकता गलत नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो चार के clockwise तीन अगर चले गए तो क्या आएगा, बताओ जल्दी से जल्दी से comment करो, चार के clockwise तीन अगर आगया तो क्या आएगा, दो चार के clockwise तीन अगर आगया तो दो चार के clockwise तीन अगर आगया तो दो आएगा, चार के clockwise तीन अगर आगया तो दो आना चाहिए भाई यहाँ पर painted area कैसे दे दिया, गलत नेक्स्ट बताओ एक के क्लोकवाइज तीन एक के क्लोकवाइज तीन तो आ गया लेकिन लेकिन ये पोर्षन ऐसा बनी नहीं सकता ये पोर्षन तो ऐसा बनना चाहिए भाई चार्ट ट्रेंगल होने चाहिए दो ब्लेक और दो वाइट यह square कैसे आगा? यह portion ऐसा बहुत ने से बन ऐना ही निची है गलत है next भी यह portion ऐसा बन ऐना ही निची है गलत है यह portion ऐसा बना ही निची है गलत है कल class में आऊथा ठीक है साइल संज़ають offline office है मुखर जी नगर के सामने 22 गाल के बगल में पहले जो easy day के बगल में office था हो चेंज हो गया और नाम ढूंड लिया अगर ओफिस ओफिस चेंज हो जाए तो नाम ही काफी है ठीक है वैसे चेंज होगा नहीं बतरह सिनमा होल के सामने और दुरगा उस्पिटल के बगल में वैसे मैं बता रहा हूं कोरोने से पहले चलो यह प है तीन के साथ में क्या है ब्लैक है तीन के साथ में क्या है ब्लैक है चार के साथ में क्या है वाइट है और यह चार के साथ में क्या दे दिया ब्लैक ठाक्या वाइट चार के साथ में क्या दे दिया ब्लैक और ठाक्या वाइट अरे चार के साथ में ब्लैक कैसे दे दिया मैं टेंशन डालो next next एक के क्लोक वाज तीन एक क्लोक वाज तीन तीन के साथ में ब्लैक है या वाइट है सारे बताओ ब्लैक है या वाइट है ब्लैक है और एक के साथ में क्या है वाइट है तीन के साथ में क्या है ब्लैक है और यहां तीन के साथ में क्या दे दिया वाइट ग आफ्किक से अब लागू हो रहा है ठीक है चलो जो भी वैच्प आपको पर्टेज करना उससे कोड यूज कर लें लाइट नेक्स्ट नेक्स्ट देखो पांच के क्लोकवाइज एक अगर चले गए तो एक के साथ में क्या आना चाहिए वाइट और पांच के साथ में क्या आना चाहिए ब्लैक एक के साथ में वाइट आना चाहिए पांच के साथ में ब्लैक आना चाहिए एक के साथ में वाइट दे रखा पांच के साथ में ब्लैक तो पांच के साथ में ब्लैक दे रखा है और चार के साथ में वाइट दे रखा है तो पांच के साथ में ब्लैक दे रखा है और चार के साथ में वाइट दे रखा है तो पांच के साथ में ब्लैक दे रखा है और चार के साथ में वाइट दे रखा है तो पांच के साथ में ब्ल clear दिखाई दे रहा है आज तो देखो simple सा फंडा है black के opposite dot है ये दोनो blank जो है खाली जो है वो opposite है ठीक है अब कोन किस तरीके से आएगा अब clockwise चेक करके देखें first dot फिर dot देखो ये dot दिखाई दे रहा है ठीक है dot उसके clockwise उसके clockwise blank फिर blank आ सकता है dot blank फिर blank आ सकता है बिलकुल सही है ठीक है बिलकुल सही है दोनो black portion साथ में आ सकते है क्योंकि आपस में तो opposite है नहीं बही simple सी बात है ये black जो portion है वो dot के opposite है ये जो दो white आपस में opposite है और ये जो black है ये जो dark portion है वो ये वाला वो इस white के opposite है ठीक है तो दोनो black साथ में आ सकते हैं लेकिन दोनो black साथ में अगर आएंगे तो ये देखो कौन सा दिखाई देगा सब बच्चों ने अभी like नहीं किया है जल्दी से video पर like कर दिया कर दिया है ठीक है बोले का परसाद है लेकिन उन लोगों के लिए बोले का परसाद जो fast नहीं रखते तो मुझे नहीं लगता कि fast में बोले का परसाद लेना चीए मेरा तो फास्ट है हम तो कुछ नहीं लेते बाकि अपना अपना तरीका होता सबका ठीक है एक गलत है देखो उसने कहा कि एक गलत है सर इखटे कैसे आ गए अरे भई इखटे क्यों नहीं आ सकते यार अब देखो कई बच्चों के माइन में यह चल रहा है सर दो वाइट कैसे साथ में आ गए दो वाइट तो अपोजित है बाई दो वाइट अपोजित है साथ में नहीं आ सकते यह आपकी सोच बहुत बढ़िया है लेकिन एक सोच बहुत गलत भी है गलत क्या है dot white white दो white साथ में आ भी सकते है white actual में हमारे पास 3 है हमारे पास 3 white है 3 white है जिसमें से 2 white आपस में opposite है लेकिन 2 साथ में भी है ये दोनो white तो साथ में है ना ये दोनो white तो ये opposite है no doubt लेकिन ये वाले white तो साथ में है ना तो dot white white सही है dot white white clockwise सही है ठीक है dot white white clockwise सही है अब देखो कुछ जगह आपको imagination भी करनी पड़ती है अगर आपके दोनों black दिखाई दे गए दोनों black दिखाई दे गए दोनों black दिखाई दे गए तो उसके opposite जो है dot वाला portion साथ में कैसे आ गया एक black के साथ में dot आ सकता है मैं मना नहीं कर रहा एक black के साथ dot आ सकता है मैं मना नहीं कर रहा लेकिन दोनों black color के काले रंग के दोनों black portion दिखाई दे रहे हैं तो white नहीं sorry dot नहीं दिखाई देना चाहिए मतलब दूसरा गलत एक दिखाई दे सकता है लेकिन वो एक कैसे दिखाई दे सकता है बलैक फिर डोट फिर वाइट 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 यानि कि ये भी सही है दोनों बलैक साथ में आकर के वाइट आ सकता है बही दोनों ब्लैक अगर आ गए तो चुपा हुआ पॉर्शन सिर्फ डोट वाला होगा दोनों ब्लैक अगर साथ में आ गए तो चुपा हुआ पॉर्शन डोट वाला होगा उसके अलावा तो सब कुछ वाइट ही है तो ये भी सही है ठीक है, यह पॉर्षन भी सही है, clear भई, इन्हों ने नितिन ने बोला कि फास्ट पॉंप में जो अप्शन है, वो मेभी सही होगा, 100% सही नहीं हो सकता, देखो बच्चे, डाइस में ऐसा कुछ नहीं होता, कि कौन सा मेभी सही होगा, और कौन सा 100% सही होगा, डाइस में ऐसा नहीं बोला जाता, कि कौन सा मेभी सही होगा, और कौन सा 100% सही होगा, 100% में यह पूछा जाता है, कि इसको close करने के बाद, क्या ऐसा दिखाई दे सकता है, हाँ, बिल्कुल दिखाई दे सकता है, ऐसे मैंने बहुत सारे question कराई भी है, blank वाले जो, white, white वाले question कराई भी है, क अगर किसी एक कोरनर से दिखाई दे सकता है, तो वो सही है फिर, जैसे यह है, यह किसी भी कोरनर से नहीं दिखाई दे सकता, यह किसी भी कोरनर से नहीं दिखाई दे सकता, क्योंकि दोनों black साथ में आ गए, तो उसके साथ, एक के साथ तो आ सकता है, जैसे इस black के साथ के साथ यह वाइट और यह वाइट आ सकता है बिल्कुल सही है कि नेक्स्ट बताओ जल्दी से बताओ जल्दी बताओ क्लेर भाई फॉर्थ रिपीट करूँ फॉर्थ में क्या है यार एक बात बताओ यार यह ब्लैक है यह ब्लैक है दोनों ब्लैक दिख गए यह ब्लैक और यह ब्लैक दोनों ब्लैक अगर दिख गए तो चुपा हुआ क्या होगा डोट क्योंकि अपोजिट है चुपा हुआ क्या होगा डोट डोट चुप गया डोट दिखाई नहीं दे रहा उसके अलावा बच क्या गया यह भी वाइट यह भी वाइट यह भी वाइट यह भी वाइट वाइट ही पोर्शन बच गए तो वाइ चलो आजो देखो simple सा fund आई बच्चे A और B पहले opposite check करेंगे पहले easy portion में रहेंगे बच्चे ध्यान रखना पहले easy portion में रहेंगे पहले easy portion में रहेंगे typical में बाद में entry करेंगे A के opposite B, C के opposite D तो पहले तो वो गलत कर दो जिसमें C, D साथ में दे रखा किसी में दे रखा है? नहीं वो portion गलत कर दो जिसमें A, B साथ में दे रखा किसी में दे रखा? नहीं अब जो बच गए वो चेक करो देखो A के opposite B C के opposite D और दोनों white जो है वो आपस में opposite है यारी कि दोनों who white सात में नहीं आने चाहिए इसमें दोनों white सात में दे रखा है गalat नो white सात में दे रखा है गalat सरमा आपसे पहरेहं उज्गे ओफ्लाइन बहुच में पढा हूं पता नहीं भैइ देज नीतिंदेवगन पता नहीं मैं तो कही बार कही बैस चीज में लड़कों को बाहर करता ही रहता हूँ ठीक है चलो आजाओ वई आजाओ तो तीसरा उप्षन तो गया अब next A के बाद blank के बाद C A blank C A white C A white C A white C clockwise A white C clockwise A white C clockwise clockwise A white C सही है next check करते है B के clockwise D के clockwise white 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 ये भी सही है next check करते है C के clockwise B के clockwise ये वाला white C के clockwise B के clockwise ये वाला white C के clockwise B के clockwise ये वाला white ये भी सही है ये भी बिलकुल सही है एक भी सही है दो भी सही है चार भी सही है जिसने यह अंसर दिया वो बिल्कुल बेस्ट वो बिल्कुल सही शालू च्वान, you are the best teacher in the world तेंक्यू जालू, तेंक्यू बगवान आपको बहुत काम्याभी दे चलो, next आज एक के question add करने पड़ेंगे भाई क्योंकि वो जोंवाले दिक्कत ओ सकती है देखो बच्चे, ये जो है, ये black portion का रखा है ठीक है, यहाँ ये plus में दिया है ये भी black portion का रखा है ठीक है, उसके अलावाद 12 बना रखे करो चेक, जल्दी से करो clear दिखाई दे रहा है कौन सा से ये जल्दी चेक करो किस तरीके से triangular format में आएंगे वो ध्यान रखना plus कहां कहां है वो मैं दिखा देता हूँ किस तरीके से triangular format में आएंगे plus कहां आएगा वो ध्यान रखना करो चेक, कौन सा साई first right, second right सागर, पर्तिक्षा, यंसु, मोहित, साहिल, रोहित सब जवाब दिया गरो भाई clockwise में कैसे skip कर देते हैं जिसको clockwise में problem है तो जो मैं practice कराता हूँ उसी के description में उसका basic part है मतलब इस video के description में इसका basic part है ठीक है? कल जो पढ़ाया था वो जरूर वीडियो देख लेना उसके description में उसका basic part है description जिसको नहीं देखना आता जहां detail होती है वो भी नहीं देखना आता तो comment तो देखने आते होंगे न class खतम होने के बाद जो comment section होता है उसके comment में उस video को pin कर देता हूँ ठीक है? तो जिसका basic part कमजोर है practice session से पहले तो पाद जरूर देख लिया गरो चलो देखते हैं यहां देखो और यहार comment करने से न आपका देखो जैसे comment आप करते हो न वीडियो पर मैं offline में भी बोलता हूँ आपको भी बोलता हूँ class कतम होने के बाद जरूर comment क्या करो ठीक है? उस noon comment का wait रहता है ठीक? अब देखो simple सा funda पहले में पहले में चेक करते हैं देखो दोनों white साथ में आ सकते हैं इस portion के इस portion के दोनों white साथ में आ सकते हैं इस portion के दोनों white साथ में आ सकते हैं लेकिन लेकिन मेरे भाई लेकिन दिक्कत यह है कि जो clockwise portion हम चेक करेंगे तो इस triangle से कौन सा part जुड़ेगा? देखो ब्लैक वाला पार्ट इस से जुड़ेगा ये ये वाला पॉर्शन मतलब ये इस तरीके से बना होना चाहिए था ज्यान से समझो ये ब्लैक वाला पॉर्शन इस से जुड़ेगा ठीक है ये ब्लैक वाला पॉर्शन इस से जुड़ेगा तो ये ऐसे बना होना चाहिए इस तरीके से बना होना चाहे है था अगर इस तरीके से बना होता तो बिलकुल सही होता इस का मतलब ये गलत ये इस तरीके से बना होना चाहिए था ये कैसे पता चला देखो बच्चे दोनों white clock वाई दे रखें दोनों white clock वाई दे रखें उसके बद ये black triangle इस white के साथ जुड़ेगी तो देखो black triangle इस white के साथ जुड़नी चाहिए यहां तो black triangle नहीं जुड़ रही यहां तो white triangle जोड़ रही है तो गलत पहला गलत, पहला clear हुआ बोलो yes or no यस हुआ तो जल्दी से like पर click करो पहला clear हुआ yes or no दूसरा, दूसरा देखो आज बोहले की किरपाओ रखें किस-किस का fast है एक बार comment में बोल दो बोल बम, बम, बम ओमने चुआ है, तो हम बोले next, plus white, white देखो बच्चे, दोनो white साथ में आ सकते हैं, दोनो white साथ में आ सकते हैं क्योंकि ये दोनो white साथ में दिये हैं, ये दोनो white साथ में दिये हैं लेकिन दोनो white के clockwise strangler वाला पार्ट होगा दोनो white के clockwise strangler वाला प्लस वाला पार्ट कैसे पोसिबल है, प्लस वाला पार्ट कैसे पोसिबल है, देखो ये वाला वाइट तो आ नहीं सकता प्लस के साथ में क्योंकि अपोजिट है, तो इन में से ये वाला वाइट तो है नहीं, अब ये दोनों वाइट है इसका मतलब, अगर इन में से ये वाल यह भी गलत बोल बंब हर अर्मादे हो ठीक कौन सा दोबार रेपीट करूं भाई कौन सा समय में यह आया पहला क्लियर हुआ आदे जुट वोले हैं अलबादी एंटेटेन्मेंट क्यों भाई आदे जुट क्यों वोले हैं तन्य के विरादे जुट वोले हैं तू अलबादी होगा यह तो निना अलबादी है ठीक है आदे जुट वोले हैं तन्य के विराई आदे जुट वोले हैं मने तो बुल लाग गए हैं सारे साची वोले हैं और किस-किस का मेरी है यह यह नवी लेंग में समझ वारी हैं आज आओ बई क्लास डेली होती है रोज रात को नो बजे डेली देखो आज की प्रैक्टिस में तोड़ा स्लो करवा रहा हूं क्योंकि आज की प्रैक्टिस में तोड़ी डिटेल भी बतानी पड़ रही हैं नेक्स्ट नेक्स्ट देखो बही सिंपल सा फंडा है नेक्स्ट दोनों वाइट साथ में आ सकते हैं यह वाले दोनों वाइट साथ में आ सकते हैं लेकिन वाइट वाइट के क्लोकवाईज अगर चलें तो वाइट वाइट के क्लोकवाईज उसके बाद वाइट फिर ट्रेंगल ही होनी जैसे इसमें यह और यह एक ही बात है अब आप कोगे सरी और यह एक ही बात कैसे है भाई एक ही बात है यह देखो वाइट पूरा पॉर्शन फिर वाइट पूरा पॉर्शन फिर वाइट ट्रेंगल आया सेम उसी प्रकार से वाइट पूरा पोर्शन फिर वाइट पूरा पोर्शन फिर वाइट ट्रेंगल आया बेलकुल सही है नेक्स्ट नेक्स्ट देखो ये दोनों आपस में तो अपोजित हैं साथ में आई नहीं सकते हैं खेल कदम खेल कदम क्लियर बोलो यह सोनू तीसरा सही है भई ठीक तीसरा सही है हमारे आर यह समझ में आमने सब क्या मेरा चला भई समझ में आर यह तो बहुत अच्छी बात है क्लियर इसको करो बताओ देखो बलैक के अपोजिट डोट बलैक के अपोजिट डोट लेकिन एक बलैक के अपोजिट डोट है दूसरे बलैक के साथ में भी है एक बलैक के अपोजिट डोट है दूसरे के साथ में भी है यानि कि जब दोनों बलैक आगए जब दोनों बलैक आगए सिंपल सा फंडा, एक सेकिन, जब दोनों ब्लेक आ गए, साथ में अगर दोनों ब्लेक आ गए, तो डोट तो नहीं आ सकता, क्योंकि वो अपोजिट है, अगर दोनों ब्लेक आ गए, तो डोट तो नहीं आ सकता, सेकिन तो गया, सेकिन गया, तो ये उप्शन कतम, ये उप्शन काम बन गया second option गया तो इसमें दो लिख रख का ये रहा second option तो easy है second option easy है तो दो इसमें भी लिख रख का एक दो तीन, दो इसमें भी लिख रख का दो तीन, चार, दो इसमें भी लिख रख का दो तीन, चार काम कातम मैं क्यों चेक करूँगा ये एक, तीन, चेक करूँगा ही नहीं मैं exam point office से check नहीं करूँगा next question और exam point office से समझना जरूरी है knowledge तो मैं जो class आपको पढ़ा रहा हूँ उसमें देता हूँ स्याम वाली class में तो practice होती है अब स्याम वाली class में practice होती है तो इसमें सरफ practice से चलेगी बताओ देखो simple सा फंडा है देखो simple सा फंडा next में देखो ranking कब कराओगे dice के बाद direction, direction के बाद ranking ranking का number आ जाएगा ठीक है भाई आ जो अब देखो तीन white साथ में आ सकते हैं तीन white साथ में आ सकते हैं इसकी अगर मैं बात करूँ तो तीन white साथ में आ सकते हैं तो तीन white साथ में दे रखे हैं बिलकुल सही है next ये दोनों पोर्षन साथ में आ सकते हैं लेकिन ये दोनों पोर्षन कैसे अटेज जोंगे वो ध्यान से सुन लो एक बार ये दोनों पोर्षन कैसे अटेज जोंगे जब ये जोडेंगे वाइट ट्रेंगल से वाइट ट्रेंगल जोडेगा जब ये जुडेंगे तो ये ऐसे जुडेंगे वाइट ट्रेंगल से वाइट ट्रेंगल जुडेंगा वाइट ट्रेंगल से वाइट ट्रेंगल जुडेंगा ये ऐसे जुडेंगे वाइट ट्रेंगल से वाइट जुडेंगे और इस portion के साथ में ये black triangle होगी ये भी black triangle होगी यानि कि ये भी black triangle होनी चाहिए और ये भी black triangle होनी चाहिए ये ये black होनी चाहिए ये ऐसा दिया होता तो सही होता दोनो black triangle तो जोड़ी ही नहीं सकती तो दोनो black triangle जोड़ी ही नहीं सकती तो गलत दोनों वाइट ट्रेंगल जोड़ेंगी साथ में जब जोड़ेंगी तो यानि कि ये भी गलत और ये भी गलत काम हो गया तीसरा भी गलत है इस तरीके से ट्रेंगल जोड़ ही नहीं सकती ठीक, नेक्स्ट कॉश्चन बताओ जल्दी से चेक करो जल्दी फटा फटा जल्दी चेक करो भई इसमें बताओ इसमें अब थोड़ा ज़्यादा जल्दी चलेंगे देखो भई, पहले अपोजिट की वज़े से चेक करेंगे अपोजिट की वज़े से चेक करेंगे ये, एक सेकिंड ये और ये आपस में opposit है, ये और ये आपस में opposit है, dot के opposite white है और plus के opposite white है, तो ये और ये दोनों आपस में opposite है, तो पहले में तो 7 में दे दिया गलत, second को clockwise चेक करो, इस portion के clockwise, dot, dot के clockwise plus, इस पॉर्शन के क्लोक वाई डोट डोट के क्लोक वाई प्लस ठीक है? क्लियर भई? डन? पहला गलत एक नंबर के प्रेक्टिस चल रही है चलो बढ़िया भई भई मैं आप लोगों के कमेंट कम पड़ पा रहा हूं और मैं आप लोगों के नाम भी कम ले रहा हूं उसका रीजन यह है कि मैं चाहता हूं कि मैं यूट्यूब पे भी ओफलाइन की तरह पड़ाऊं ठीक है? जैसे आप ओफलाइन में में मेरे सामने डिट सो दो सो बच्चे बैठे हो तो मैं सिर्फ नोलेज दो ओनलाइन में हो सकता है कि ओनलाइन में पढ़ाने का डिफरेंट तरीका होगा मुझे पता है ओनलाइन में यू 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 लगे रहते हैं लोग तीक हम नहीं कर सकते हैं भाई हम टीचर हैं यूट्यूबर नहीं है next नेक्स देखो भई देखो प्लस के क्लोकवाई अगर डोट पे चले गए तो इस पोर्शन पे तो नहीं आ सकते प्लस के क्लोकवाई अगर डोट पे चले गए, ऐसी कौन सी गड़ी होती है, जो प्लस के क्लोकवाई डोट चला जाए, फिर यहां आ जाए, ऐसी तो कोई गड़ी होती ही नहीं, गड़ी तो ऐसे क्लोकवाई चलती है, तो थर्ड गलत, थर्ड गलत, केल गतम, ठीक है, डन, ड इसको करो इसको करो भे इसको करो नाच नहीं सकता ना यार मैं बदाओ इसको बदाओ देखो, सिंपल सा फंडा है क्लोकवाई चेक कर रहे हैं क्लोकवाई चेक कर रहे हैं इन पांच के क्लोकवाई सरकल के क्लोकवाई हे एकजागन इन पांच के क्लोकवाई सरकल के क्लोकवाई हेकजागन पांच के क्लोकवाई सरकल के क्लोकवाई हेकजागन सभी है ठीक है सभी है डन नेक्स्ट अपोजिट का ध्यान रखना साथ साथ में अपोजिट का ध्यान रखना कोई अगर अपोजिट साथ में दे रखा है तो गलत है जैसे पांच के अपोजिट एक डोट दे रखा तो यह डारेक्ट गलत हो गया 5 के apposite एक dot दे रखा तो ये direct गलत हो गया next dot, circle और dot, circle, and cross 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 ये भी सही है next has has,फिर, cross, फिर 5 आना चाहिए has,फिर, cross, फिर 5 आना चाहिह यां से issue circle है से फिर क्रो से फिर पांच आना चाहिए है से फिर क्रो से फिर पांच दे रखा है यानि कि ये भी सही है है से फिर क्रो से फिर पांच दे रखा है है से फिर क्रो से फिर पांच आना चाहिए ये भी सही है एक भी सही है, दो भी सही है, तीन भी सही है बताओ देखो अब आप कहोगे साथ दोनों ब्लैक जो हैं अपोजिट है दोनों ब्लैक जो हैं अपोजिट है दोनों वाइट अपोजिट है इसका मलब ब्लैक साथ में नहीं आ सकता है आ सकता है यहां यह तो साथ में है ना यह तो साथ में है आ सकता है कोई इस्यू नहीं है आ सकता है तीनों ब्लैक साथ में नहीं आ सकते यह मैं मानता हूँ तीनों ब्लैक साथ में नहीं आ सकता अब पहले को चेक कर रहे है पहले को चेक कर रहे है देखो ब्लैक ब्लैक फिर वाइट ये वाला जाएगा ब्लैक ब्लैक वाइट क्लोकवाइज ब्लैक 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 वाइट ये भी ठीक है ब्लैक ब्लैक वाइट क्लोकवाइज ये भी ठीक है ब्लैक ब्लैक वाइट एक ब्लेक ब्लेक फिर वाइट ब्लेक फिर वाइट ब्लेक फिर वाइट नेक्स्ट में दो वाइट और एक ब्लेक अरे दो वाइट एक ब्लेक तो यहीं से न क्लोकवाज हो जाएगा तो तीसरा भी सही है दो वाइट एक ब्लेक तीसरा भी सही है तो एक दो तीन चार भी ठीक भाई तीन भी ठीक है चार भी ठीक है चोथा भी तो यहीं दे रखा यार इसी को गुमा करके यहां रख दिया एक सेकेंड दो छोड करके इसमें बच्चो का बड़ाण रहता गोडे नूँ बाई दो छोड करके बच्चो से कोशन सोल नहीं होते दो छोड करके कैसे क्या होता हो टो चहअप जे concept वाली class चलती है concept वाले class चलती है जिसमें मैं आपको question नहीं दिखाता मैं खुद यहीं पर आपके लिए question generate करता हूँ क्योंकि एक concept है इनमें अगर मैंने आपको question दिखा दिया फिर concept कैसे समझाओंगा आपको मतलब जो मेरे खुद के concept है वो तो आपको इसी तरीके से सीखने होंगे daily आप 6 बजे लाइव राकरो 6 बजे और 9 बजे चलो बताओ आपके according जो आपने सीखा है उसके according कौन सा सही है कौन सा सही है कौन सा question सही है option सही है देखो simple सा फंडा है दो blank छोड़ कर गे अब ये कैसे पता चलेगा कि 2 blank कैसे छोड़ कर गे option से 2 blank छोड़ कर गे मतलब 2 छोड़ कर गे blank का मतलब मैं इनको blank मान रहा हूं मतलब 2 छोड़ कर गे 3 और 6 जब आ जाए 3 और 6 जब आ जाए देखो 4 option में मैंने 3 और 6 का यूज किया है 4 option में 3 और 6 का यूज किया है तीन जब छोड़ करके, तो बच्चे अभी तक जो मैंने पढ़ाया है, वो क्या पढ़ाया है, मैंने ये पढ़ाया है कि clockwise यहाँ देखेंगे और clockwise यहाँ देखेंगे, यही पढ़ाया है, clockwise यहाँ जो होगा, वही clockwise यहाँ होगा, तो सही होगा, अभी तक मैंने यही कराया था कि 4,3,2 क्लोकवाई तो 4,3,2 क्लोकवाई मिलना चाहिए 2,3,5 क्लोकवाई तो 2,3,5 क्लोकवाई ही मिलना चाहिए 4,2,1 क्लोकवाई तो 4,2,1 क्लोकवाई ही मिलना चाहिए 1,2,5 क्लोकवाई तो 1,2,5 क्लोकवाई ही मिलना चाहिए अभी तक मैंने आपको यही कराया है ठीक है उसके बाद अब आगे उसके बाद देखो बच्छे अब आगे क्या करेंगे आगे देखो जब 3 और 6 दो छोड़ करके आजए इनमें 2 का गैप है जब भी 2 का गैप है तो बच्छे अगर मैं क्लोकवाईज चलू तो 2 का गैप है जब भी 2 का गैप आजए तो क्लोकवाईज अगर मैं चलू तो सिंपल सा फंड़ा है 6 के बाद 4 के बाद 3 2 छोड़ करके क्लोकवाईज क्या है 6 4 3 2 छोड़ करके 6 4 3 6 4 3 6 4 3 क्लोकवाई छे चार तीन है क्लोकवाई छे चार तीन है तो simple सा फंड़ा है क्लोकवाई छे चार तीन अभी तक मैंने यह पड़ा है कि क्लोकवाई छे चार तीन है तो क्लोकवाई छे चार तीन सही है अभी तक यह पड़ाया है लेकिन दो का गैप जब हो तो 6-4-3 clockwise मिल जाए तो गलत मतलब अभी तक जो पड़ा है उसका उल्टा कब जब दोका gap हो 6-4-3 clockwise है तो 6-4-3 clockwise मिल गया तो गलत 6-4-3 की बजाए 6-3-4 मिलना चाहिए पलट करके 6-4-3 की बजाए 6-3-4 मिलना चाहिए पलट करके मिलना चाहिए 6-3-4 मिलना चाहिए तो सही है 6-4-3 के बज़ाए 6-3-4 मिलना चाहिए तो सही है इन दोनों में चेक करते है 2-ka gap 6-3-5-6-3-5 ह Subscribe? 2-ka Gap है 6-3-5-6-3-5 6-3-5-6-3-5 क्लोक ृइज है टोबक ृइज 6-3-5 मिल गया तो गलत 6-3-5 क्लोक ृइज है 6-3-5 मिल गया तो गलत 6-5-3 मिल गया तो सही 6-5-3 मिल गया तो सही 6-5-3 मिल गया तो सही मतलब जब भी 2 का गैप होगा तो पलट करके सही होगा जब भी 2 का गैप होगा ये कब लागू करेंगे जब 2 का गैप होगा ये कब लागू करेंगे का डाउट रहता है और student तो छोड़ो या टीचर्स का भी डाउट रहता है जब ये पहली बार आया था ना तो सब टीचर्स ने ये सोचा था कि SSC का ANSWR गलत है मैंने सोचा सेट में SSC ने इ coalition दिया है तो ये प्रैक्टिकल बना करके देख लिते हैं ने प्रैक्टिकल डाईस को बनाया فोल्ड करके देखा fold करके देखने के बाद पता चला कि SSC तो सही है तो SSC तो सही है तो मैं बताने लगया कि हाँ भई ये सही है बिलकुल तो teachers भी आने लगये कि भी ये कैसे सही है तब होने उनको भी सिखाना पड़ा इसलिए मैं अमेशा बोलता हूँ कि ज्यान जो है अमेशा बढ़ता रहना चाहिए teacher को भी बढ़ाते रहना चाहिए इसलिए मैं अमेशा आपको ये बोलता हूँ कि updated content पढ़ना बहुत जरूरी है पढ़ाने वाले बहुत मिल जाते हैं लेकिन updated content पढ़ना बहुत जरूरी है student के लिए और मैं तो आपको updated बढ़ाता ही रहूँगा ठीक है चलो next solve करना बच्चे जब दो का gap जब दो का gap जब दो का gap जब दो का gap बताना कौन सा सही है कौन सा सही है कौन सा सही है जल्दी से बताओ कौंसा से जो पड़ा है वो उसी में से पूछा है जब 2 का गैप हो 2 का गैप है बई simple सा फंडा है 2 का gap है 6 और 2 में 2 का gap है चारा तो Good evening देखो 6,1,2 क्लोकवाई जै 6,1,2 क्लोकवाई जै 6,1,2 क्लोकवाई जै 6,1,2 क्लोकवाई जै क्लोकवाई 6,1,2 है 6,1,2 का 6,2,1 हो जाना चीए 6,1,2 का 6,2,1 हो जाना चीए 6,2,1 हो जाना चीए सही है 6,2,1 हो जाना चीए Next 6,2,5 क्लोकवाई 6,2,5 है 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 simple सा फंडा है 625 का 652 हो जाना चीए 625 का 652 हो जाना चीए यह सही है यह सही है बिलकुल UPSI के लिए रिजिनिंग करा दो हाँ नितिन कुमार UPSI के लिए तो करवा रहा हूं जो एक्जाम आ रहा हूं उसी पे तो टार्गेट रहेगे भई CGL आ रहा है CGL पर भी फोकस है UPSI आ रहा है UPSI पर भी फोकस है क्यों टेंस ने रहे हो? मुझे पता है आप सारे फॉर बरते हो सारे फॉर बरते हो तो सारे अग्जाम का टार्गेट जैसे अग्जाम नजदिक आ जाता है टार्गेट बदल जाता है तो अभी CGL और UPSI दोनों पर focus है उन्हीं के exam से related करा रहा हूं उन्हीं के exam से related आपके question आएंगे आपके exam में ये question मिलेंगे ये जब मिलेंगे जब आप इनको सही करोगे तो बोल देना जैविकरम जीत ठीक है चलो next next देखो भई 612 clockwise 612 clockwise 612 clockwise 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 ही दे रखा 612 भई 2 का gap में तो प्लट जाना चैहेँ चैहें दो क्लॉकक में तो नहीं प्लट आता तो गलत है जै दो पांच क्लोकव जाय से लग कोईकर में तो जाना जो है कि अब की बार चेक करना कि ज्यान से चेक करो बाई जल्द बाजी में चेक मत करो ज्यान से चेक करो ज्यान से दो का गया पूत अब जब दो का गया पूत तो क्लोकवाइज का प्लड जाना चाहिए जल्दी से बताओ बताओ बे जल्दी से बताओ और चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से बताओ बें दो और चार चलो बहुत बड़े अब है सोल होने लग गया मतलब है ज्यान से चेक करो भई ज्यान से अब तो मैं आपके डेली क्लास ले रहा हूं ज्यान से बज़ें कब बोले विक्रांत वच्च कब बोले उन्होंने ऐसी बात देखो भी मैंने ऐसे सी की कभी प्रप्रशन की यह नहीं तो ऐसा तो कोई टीचर बोली नहीं सकता की भी मेरे को किसी ने पढ़ाया है सब जानते हैं और अगर मैं आज बात करूं तो ओल और इंडिया में जितने भी इंस्टूट है न सारे इंस्टूट में मैक्सिमम टीचर्स आज मेरे स्टूट नहीं यह भी सारे स्टूट बात जानते हैं क्योंकि मेरे से पहले वो कंसेप्ट किसी के पास थे यह नहीं हंडर फिप्टी सिर्फ मेरी बुक में किसी की बुक में नहीं हंडर फिप्टी कंसेप्ट सिर्फ मैंने इंटिड्यूस किया था मेरे पुराने 2-13-12 के स्टूट जानते हैं तो डिफरेंट कंसेप्ट सिर्फ म मैं कभी नहीं बोलता हूँ, मैं तो यह बोलता हूँ, मेरे student का maximum selection होगा, अब कोई यो कुछ भी बोलने लग जाता है, तो क्या करें, बस maximum student का selection देंगे, simple सी बात है, अब कोई भी कुछ भी बोल देगा, तो face to face, या video call के थूरू, या कभी, बताओ कि भी, है न, कर लेंगे, क तो ऐसा बोलते हैं, उनको बोलो जागे, मेरे students आज भी regards रखते हैं, और मैं अपने teacher को आज भी भगवान मानता हूँ, जिन से मैं पढ़ा हूँ, cat में जिन से coaching लिए, हो मेरे भगवान है, और IIT की quota में जिन से coaching लिए, हो मेरे भगवान है, अगर मैं किसी भी teacher से 5 chapter भी आ रहा हूँ सबसे ज़्यादा student select हो हैं, इस वज़े सबसे ज़्यादा student पढ़ते भी जा रहे हैं, अभी भी पढ़ते जा रहे हैं, तो इस वज़े से बाकी teachers को थोड़ी problem तो होगी ना यार, आ जाओ, तो मुझे ने लगता कि अच्छे teacher ऐसा बोलेंगे, फिर भी बोल द च्छे दो, एक लोकवाईज, तो च्छे दो, एक लोकवाईज, तो च्छे दो, एक लोकवाईज, तो च्छे दो, एक लोकवाईज, गलत, च्छे, एक लोकवाईज, गलत, च्छे, एक लोकवाईज, च्छे, एक लोकवाईज, गलत, च्छे, एक लोकवाईज, च्छे, ए 6,2,1 लोकवाइज है, उसका प्लट जाना ची है, 6,1,2, प्लट गया भाई, 6,1,2 प्लट गया, सई, ठीक, 4,6,1 लोकवाइज, 4,6,1 लोकवाइज, 461 लोगवाईज 461 लोगवाईज 461 लोगवाईज 461 लोगवाईज पलड जाना ची है 461 461 का 461 461 पलड जाना ची है सही बहुत बड़ी है ठीक है तो विकरांत online class में बोला था उन्होंने offline class में बोला था चलो clear भई next next लिखो भई अगर ऐसा होता है तो यार मैं आज भी भगवाण मानता टेंसे ना लो और वैसे जिनका नाम होता हूं नहीं के बार में ऐसा बोला जाता है अब मैं ये बोलतू सल्मान कान को acting मैंने सिखाई थी ठीक है 4 दीन एक तो सल्मान कान के चक्कर में थोड़ा तो मेरा भी नाम होगा ना वाओ विक्रमजी सर ने acting सिखाई चलो चलो मेरे दम पे अगर किस कोई नाम करना चाह रहा है तो करे भई बहुत अच्छी बात है बगवान से दुआ करूँगा सब का नाम हो भई अच्छा बढ़ा हो भई अपने आप नाम हो जाएगा करो क्लियर जल्दी बताओ दो का गैप इसमें भी एक तीन जब दो का गैप है तब करेंगे ऐसा राम राम भाई राम धन्यवाद जल्दी बताओ बहुत बड़े वई ऑफज़ प्लड़ जाना चीए क्या प्लड़ जाना चीए 10 Nick får pan cur जब दो का गैप हो तभी करेंगे ऐसा जब दो का गैप हो तभी करेंगे ऐसा लव यू बच्चे लव यू दिपक लव यू नेक्स्ट, 6,3,1,1,2,1,2,1,3,1,3,3 दो का गैप है तीन और एक में प्लट जाना चीए thorough is, 6,1,3 प्लट जाना चीए thorough is and matter दो का gap है तीन और एक में clock wise का clock wise ही दे रखा है गलत जब दो का gap हो तो पलड जाना चाहिए दो का gap एक और तीन में है जब दो का gap हो clock wise जाना चाहिए offline देखता हूं मतलब बाद में देखते हो अब clear हुआ जब 2 का gap हो हंजी हंजी अरियना SSC के लिए perfect है बिल्कुल जब 2 का gap हो तो पलट जाना चाहिए 2 का gap का concept clear हुआ जब 2 का gap हो तो पलट जाना चाहिए clear हुआ नहीं clear हुआ तो और question दू जब 2 का gap हो तो पलट जाना चाहिए जब 2 का gap हो तो पलट जाना चाहिए जब 2 का gap हो तब पलट जाना चाहिए जब 2 का gap ना हो तब नहीं पलट ना चाहिए जब 2 का gap ना हो तब नहीं प्लटना चाहिए जब 2 का gap हो तब प्लट जाना चाहिए बताओ कौन सा से यह जल्दी बताओ जब 2 का gap हो तब प्लट जाना चाहिए जब 2 का gap ना हो तब प्लटना नहीं चाहिए झाल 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 जल्दी बताओ आजो द्यान से जब दो का गैप हो तब पलटना चीए अदरवाज नहीं पलटना चीए चलो दो का गैप पांच और दो में ही है बस देखते हैं जब पांच दो दोनों का यूज होगा चै पांच दो को आई चै पांच दो को आई दो का गैप है तो पलट जाना चीए चै दो पांच हो जाना चीए चै पांच दो का चै दो पांच हो जाना चीए नेक्स्ट दो पांच एक क्लोकवाईज पलट ने रखा गलत पलट ना चाहिए दो पांच एक का पलट ना चीए नेक्स्ट चै तिन दो यहां दो का गैप नहीं है यहां तो क्लोकवाईज ही चैक करेंगे चै तिन दो चै तिन दो सही है यहां दो का गैप नहीं है यहां दो का गैप नहीं है चैन दो, यहां दो का गैप नहीं है, क्लोकवाइज सही है सिर्फ पलटना कब चाहिए जब दो का गैप हो पलटना कब चाहिए जब दो का गैप हो दो और पांच दे, इसमें तो दो और पांच दे नहीं रखे तो क्लोकवाइज का क्लोकवाइज ही चेक करेंगे यहां देखो यहां भी पांच और दो नहीं दे रखे clockwise चेक करेंगे कब जब दो का gap नहीं अगर दो का gap है तो पलटना चाहिए ठीक 3-4-1 clockwise 3-4-1 clockwise 3-4-1 clockwise यह पहली क्लास में कराया था 3-4-1 clockwise 3-4-1 clockwise सही है 3-4-1 clockwise सर में आपसे मिलना चाहता हूँ ठीक अब चे मुखर जी नगर आजाओ भई मुखर जी नगर ऑफिस में मिल लो बत्रा सिनेमा होल के सामने दुर्गा होस्पिटल के बगल में में मेरा ऑफिस है वाँ करके मिल लो दीपक सर मेरी गल फिंट चले गई तो ये कौन सी बड़ी बात है यार पहले आप काम्याब भी पर ध्यान दो imagine करके देखो एक बार जब आपके कंदे पे तीन स्टार होंगे और वाइट कैप होगी और वाइट ड्रेस में इंस्पेक्टर की पोस्ट पे और जब इस युनिफोर्म में जब आप फेस्बुक पे फोटो डालोगे कसम से जिस जिसने ब्लोक किया फ्रेंड रिक्वेस्ट वापिस आजएगी ये सब कोलेज लाइफ और कोचिंग लाइफ को अलग करो आज बच्चा कोलेज लाइफ और कोचिंग लाइफ को बिल्कुल अलग कर दो क्योंकि college life से जिंदगी आपकी बनी ना बनी हो लेकिन coaching life से आपकी जिंदगी जरूर बनेगी अगर coaching life को भी college life बना के रखा coaching life में भी अगर college की तरह सोच रखी तो जिंदगी में कभी कामिया भी तो मिलनी पाएगा जब तक कामिया भी नहीं मिल पाएगी तो कोई भी नहीं मिल पाएगा क्योंकि सचाई तो यह है कि अगर आप अपने आपके नहीं हुए तो किसी और के क्या हो गए और अपने आपके होने का मतलब अपने आपसे महबबत और अपने आपसे महबबत का मतलब है अपने आपकी कामियाभी तो पहले अपने आपसे इतना प्यार करो कि दुनिया आपसे प्यार करें ये एक इशु है लेकिन but it's not a big issue आपकी कामियाभी और आपकी जिंदिगी आपसे के लिए और आपके parents के लिए कहीं ज़्यादा important है जिन्दिकी में अगर काम्याबी लेनी है और बेरोजगारी हटानी है तो ये चार आर खतम कर दो यार प्यार रिस्तेदार और त्यवार यार दोस्ती मैं कुछ टाइम के लिए पोश्पॉन करने के लिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी काम्याबी जरूरी है प्यार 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 तो समझते ही हो रिस्तेदार कुछ टाइम के लिए नहीं भी रिस्तेदारी नहीं बाओगे नहीं भी गर जाओगे कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन काम्याब हो करके चलेगे तो बहुत कुछ फरक पड़ेगा और तेवार इतने सालों से मनाते आ रहे हो कोई कुछ मिला इस बार ऐसा कुछ करो कि काम्याभी मिले पुरी दुनिया आपकी तरफ अट्रेक्ट हो पुरी दुनिया आप इसको दे करे इसकी तरफ द्यान दो मेरी गल्फरेंड चले गए मेरा बॉइफरेंड चला गया मेरा प्यार प्यार मित्र भाई बंदो चले गए यह चला गया अरे भीरोजगारों को सिर्फ एक कंसेंटेशन होनी चाहिए जिंदगी में काम्याभी अगर यह नहीं है तो कोई भी आपका नहीं हो सकता और अगर यह है तो पुरी दुनिया आपकी मुझे नहीं पता कि बिहाइंड एवरी सक्सेश्वल पर्चन देज ये वोमें बट बिहाइंड एवरी सक्सेश्वल पर्चन देज ये दोखा इसले खुच रहो मौज करहो नेक्स्ट इतियास रचो बच्चे है जल्दी करना जल्दी ये दो बार कैसे आगया भई द्यान से भई द्यान से चेक करना कौन साच ये जल्दी बताओ जल्दी बताओ बताओ हैं टेड़े बताओ ये मुप ऐन sound आल ज़ों भई कौन सा सच्छा है देखो जब 2 का गैप किसमे है 6 और 2 में जब 2 का गैप हो 642 कलोग वाई 642 कलोग वाई 542 कलोग वाई पलड जाना चीए 624 किसी नंम्बर से चेक कर सकते हो 426 कलोग वाई 426 कलोग वाई सच्छार 622 सही है पलट जाना चाहिए जब दो का गैप हो जब दो का गैप हो पलट जाना चाहिए पांच च्छे दो कलो कोई पांच च्छे दो कलो कोई पांच च्छे दो कलो कोई पांच दो च्छे पलट जाना चाहिए पांच दो च्छे पांच च्छे दो कलो कोई चार, एक तीन क्लोकवाइज, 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 सही है, यहाँ दो का गैप नहीं है, इसलिए क्लोकवाइज का क्लोकवाइज ही चेक किया, बट पहले और दूसरे में द का गैप था इस वज़े से प्लट करके चेक किया जब दो का गैप हो तब प्लट करके चेक करेंगे दो का गैप ही नहीं में मिलेगा नेक्स्ट पांच एक दो यहाँ दो का गैप नहीं है तो क्लोक वाइज का क्लोक वाइज ही मिलना चीह हैं, पांच एक दो, पांच एक दो, पांच एक दो, पांच एक दो, सही है, अब दो का गैप वाले फंडे में कभी गलती करोगे, बलो yes or no, clear है, दन, चलो, next, चलो तो, concept strong होए, दो के गैप वाले, एक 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 झाल झाल जान से चेक करना जान से करो चेक एक कोश्चन वाकवाले कोश्चन में भी डाउट बनता है क्लियर है चलो बहुत बड़े हुई और आज जो कराया है उसी की प्रैक्टिस रात नो बज़े होगी आजो देखते हैं वही चेक करना जिन में दो का गैप हो जो मैंने सिखाया है देखो तीन और एक में दो का गैप है चार तीन एक क्लोकवाईज दो का गैप है तो चार तीन एक क्लोकवाईज नहीं मिलना चाहिए गलत पांच एक तीन क्लोकवाईज फिर दो का गैप आ गया पांच एक तीन क्लोकवाईज पांच एक तीन क्लोकवाईज प्लड जाना चीए पांच तीन एक प्लड गया पांच तीन एक सही है प्लड गया पांच तीन एक सही है नेक्स्ट यहां पर तो इसमें तो दो का गैप नहीं है यहां तो clock wise का clock wise ही मिलना ची है 4 3 2 मिलना ची है 4 2 3 दे रखा गलत है Next Next 5 6 2 clock wise है 2 का गैप नहीं है 5 6 2 clock wise है 5 6 2 ही मिलना ची है 5 2 6 मिलना ची है गलत हो गया Second raise right उसके बाद question mark वाले question में भी बड़ा doubt रहता बच्छोंगे के sir question mark वाले question कैसे होगे है न चलो question mark वाले question और करते है ज्यान से करना next question mark वाले question में भी doubt बनता है कि कैसे सोलोगा जल्दी से बताओ डेली इन लाइव रहता है बच्छे च्छे बजे और नो बजे च्छे बजे भी लाइव रहता है डेली ठीक है और नो बजे भी लाइव रहता है लेकिन ये मंडे टू फ्राइडे फिक्स है मंडे टू फ्राइडे सैटर्डे संडे डिपेंड करता है मेरे काम के उपर देखो एर मेरा rankers गुरकुल चलता offline class चलती है मेरी application की class चलती है तो इतना सारा होने के बाद भी मैं आपके लिए YouTube पे time निकाल पा रहा हूँ ठीक है YouTube पे तो simple सा fund है online application भी है और बहुत सारे और भी काम हो जाते हैं फिर भी मैं YouTube पे time निकाल पा रहा हूँ ठीक है तो अकेला YouTube होता तो मैं हर वक्त खड़ा रहता यूट्यूब पे ठीक तो इस वज़े से Monday to Friday तो 6 बज़े और 9 बज़े रहेगी रहेगी ठीक टेलिग्राम जोइन कर लो टेलिग्राम rankers गुरकुल चलो question mark की जगह क्या आएगा अब देखो simple सा fund है बच्चे question mark की जगह क्या आएगा अब ये calculate करने के लिए पहले question mark वाली dice को बोल जाओ question mark वाली dice को बोल जाओ ठीक अब जो भच गी उन dice को देखो common number से clockwise चलो 1, 5, 3 1, 5, 3 पहले opposite find करना है 1, 2, 4 पहले opposite find करना है 1, 2, 4 1, 5, 3 1, 2, 4 1, 5, 3 1, 2, 4 अब 5 के पहले दो होगा 3 के पहले चार होगा और 1 के पहले चार होगा 5 के पहले दो होगा 3 के पहले चार होगा 1 के पहले चार होगा ठीक 5 के पहले दो होगा 3 के पहले चार होगा 1 के पहले चार होगा ठीक student YouTube वाले या तो मुखरजी नगर में सारे के सारे offline में admission जितने हुए हैं सब YouTube से देखिया है या तो वो मुखरजी नगर offline आ जाते हैं देख लेते हैं class देख करके decide कर लेते हैं कि यह नीचे बढ़ना है और या फिर reference से obviously मेरे पास ही आएगा या फिर online application जो नीचे पटी चल रही है उसमें convert हो जाते हैं यह सच्चा ही है मेरे मुखरजी नगर में आ जाते हैं या online में convert हो जाते हैं ठीक क्योंकि YouTube का मतलब ही है कि side में suggestion चलते रहते हैं इसलिए YouTube पे पढ़ाई नहीं हो पाती और YouTube पे कोई भी कुछ भी पढ़ा रहा है लेकिन मैं जितना पढ़ाऊंगा उतने बड़ी detail में अच्छे से करवाऊंगा ठीक है तो इसलिए application पे कौन सी ज़्यादा फीस है फीस ज़्यादा है तो YouTube वाले बच्चों के लिए फीस वैसे ही कर दी RGYT code यूज करके तो इतनी तो आप एक जिन पहन ले तो इतनी के तो एक beer आ जाती है sorry to say ठीक है जब party होती है तो एक दिन की party हो जाती है तो RGYT code से आपका ड़्यसे discount हो जाता है बट डेली YouTube पे भी रहूँगा Monday to Friday हाँ सुनो पांच के विज़ दो तीन के विज़ चार एक अपोजिट चै अब देखो यहाँ पर क्या आएगा question mark की जाएगा अब देखो simple subfund है दो और पांच अपोजिट है तो दो और पांच तो आएंगे नहीं दो तो दे रखा क्या करेगा आ करके पांच अपोजिट है तो साथ में नहीं आ सकता दो दे रखा क्या करेगा आ करके पांच अपोजिट है तो साथ में नहीं आ सकता तो दो और पांच तो आएंगे नहीं पहले यह clear दो और पांच आएंगे नहीं यह clear yes और no ठीक है 2 और 5 आएंगे नहीं ठीक है उसके बाद 3 और 4 अपोजिट है 3 और 4 अपोजिट है 3 और 4 अपोजिट है तो 3 और 4 आएंगे नहीं जैसे push pender करे मैं यहीं से देख करके application पर आया हूँ बिलकुल 5 और 2 अपोजिट है 6 में आएंगे नहीं यह clear तीन और च्यार अपोजिटर तो साथ में आएंगे नहीं है clear अब बच गया एक और च्यार या तो एक आएगा या च्यार आएगा या तो एक आएगा या च्यार आएगा या तो एक आएगा या च्यार आएगा अब question तो ये generate होता है कि या तो एक आएगा या च्छे आएगा एक आएगा कि छे आएगा अब बात तो यहां से शुरू होती है कि एक आएगा कि छे आएगा पहले ये बात clear बताओ कि पांच और दो तो आएंगे नी क्योंकि दो दे रखा है पांच साथ में क्या करेगा 3 और 4 आएगे नहीं क्योंकि 3 दे रखा 4 शाथ में क्या करेगा अब या तो 1 आएगा या 6 आएगा अब इन दोनों में से कौन सा आएगा इन दोनों में से कौन सा आएगा देखो बच्चे ये answer है fix ये answer fix है ये answer fix है अब simple सा fundाई ये answer fix है हैं तो यह अंसर बदलने नहीं थी एक रखके देख लेते हैं मैं करहा हूँ एक और छह में से एक आएगा एक रखके देख लेते हैं एक रखके देख लेते हैं किसी भी एक डाई से compare करके देख लो किसी भी एक डाई से compare करके देख लो जिससे मन करें उससे compare करके देख लो किसी भी एक dice से compare करके देख लो अब एक या अच्छा हमें से बताऊंगा कौन सा आएगा किसी भी एक dice से compare करके देख लो जिससे मन करें उससे compare करके देख लो पहली से compare कर रहे हैं देखो दो common number है पहली और तीसरे में दो common number है पहली 2 common number वाले concept में 2 common number आगे 3 और 1 3 और 1 3 और 1 अब 5 और 2 number बदल गए न 5 और 2 number बदल गए न तो ये भी आपसमें पलट जाने चाहिए क्या पलटे हैं 3 और 1 का 1 और 3 बन गया हाँ 3 1 का 1 3 बन गया पलट गए 3-1 का 1-3 बनिया पलट गए पलट गए तो नमबर भी बदल जाएगा 5 की जिगए 2 आ गया बिलकुल सही है अगर इसी में मैं ये पूचता मान लो यहां पूचता और यहां मैं एक सोचता तो 2 common number concept लगाते 2 common number वाले concept को लगाते 3-1 का 3-1 पलटा नहीं है नहीं पलटा तो number भी नहीं बदलना चाहिए अगर मैं इसमें पूचता 3-1 clockwise 3-1 clockwise तो पलटा नहीं है 3-1 का 3-1 ही रा तो number भी बदलने नहीं चाहिए 5 का 5 ही रहना चाहिए अगर 3-1 का 1-3 बन गया 3-1 का 1-3 बन गया तीन एक का एक तीन बन गया तो नंबर भी चेंज होने चाहिए और तीन एक का तीन एक ही रहा तो नंबर चेंज नहीं होने चाहिए दो common number वाले concept में दोबारा सुनो तीन एक का तीन एक ही रहा तो नंबर चेंज नहीं होना चाहिए 3,1 का 1,3 बन गया तो number change होना चाहिए यानि कि 1 बिल्कुल सही है अब आपके mind में हो सकता ही ये आजाए कि sir आपने कहा था 1 और 6 कोई भी check करके देख लो 1 और 6 कोई भी check करके देख लो आप कहोगे sir मेरे mind में तो पहले मेरे mind में तो पहले ये आया कि मैं तो 6 को चेक करूँगा मेरे माइन में तो पहले ये आया कि मैं तो 6 को चेक करूँगा चलो आपके माइन में ये आया कि आप 6 को चेक करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, 6 को चेक कर लो भई, 6 को चेक कर लो किसी भी एक डाइस से compare करके देख लो पांच इसका आपलो को चलके देखो 3 Personen स्यम्हें 5 के प्रचान नयदर 5 की प्रचान तो 2 है वहां इसका मलवचे वाला गल्लत इसका होखन स्यमोच वाला गलत क्लि Erfahr इसका मलवचे वाला गलत एक वाला सही है दो question mark वाला question clear हुआ done है clear भई बाद की बात है पहले हमें exam point of wish से सोचना है ठीक है simple सा fund है इसके opposite ये आएगा दो blank आपस में opposite होंगे ठीक है दो blank आपस में opposite होंगे अब एक चीज़ तो clear है dot white white dot white white dot white white पहला तो सही है पहला सही है तो ये option गया और ये option गया पहला तो सही है ये option गया और ये option गया अब देखो exam point of wish से एक चीज़ notice करो कि इसमें option दे रखें एक तीन चार इसमें option दे रखें एक और चार इसका मतलब एक और चार तो सही है exam point of view से पहला तो सही हो गया तो मेरे दो option गए हमें fourth check नहीं करता जो कुछ भी होता fourth में check नहीं करता कैसा भी दिया होता हमें fourth check नहीं करता ठीक है उसके बाद simple सा fund है तीसरा check करूँगा अगर तीसरा सही मिला तो B answer तीसरा गलत मिला तो D answer अगर में तीसरा check कर लेता हूँ तीसरा check करो black dot or white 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 यानि कि तीसरा भी सही है तीसरा भी सही है तो यह option गया मतलब आपको चारो option check नहीं करने ये आपको सबसे ज़्यादा mind में रखना है कि चारो option आपको check नहीं करने next को देखो next देखो बेजल दीशे देखो देखो इस dark portion के opposite ये white के opposite circle white के opposite circle और lines के opposite white part अब कौन सा से ये कौन सा गलता option के साथ लेते हुए चलो पहले में दिमाग मत लगाओ चारों में दे रखा है काम खतम सागर कसा ना पिछले का answer only first and fourth नहीं था पिछले का first, third, fourth दोनों थे second मैंने check क्यों नहीं किया क्योंकि option की वज़े से next तो first तो सही होगा योगा चारों में है option की वज़े से first तो सही होगा योगा चारों में अब देखो second check करो second देखो बच्चे यानि कि second भी सही है यानि कि second भी सही है तो यह option दो गया अब simple सा fund है फास्ट सेकिन फास्ट सेकिन फास्ट सेकिन अब सीरह third चेक करो लाइन वाइट सरकल ये कहां से आ सकता है लाइन वाइट और सरकल देखो बच्चे ये वाइट तो ले नहीं सकते लाइन वाइट और सरकल तो सरकल तो अपोजित है अगर ये वाइट लेंगे तो क्लोक वाइज की वज़े से गलत है ये white लेंगे, तो clockwise की वज़े से है क्योंकि line white circle और अगर ये white लेंगे, तो भी clockwise की वज़े से Line circle white, ये white, line circle white है ये white भी line circle white है clockwise की वज़े से, line circle white की वज़े से ठीक, आप लोगोंने answer नहीं दिया भी तक अपने अपने अंसर जब तक नहीं दोगे तब तक बात नहीं बनेगी भाई जल्दी से अंसर दो अंसर आए बी बोल रहे हैं बी बी जब देखो बच्चे आप अंसर नहीं दोगे तो कैसे बाद में नहीं आए फस्ट हैं विरे बाद मेंदे सूरी ऐच चलो देखते है अगर मैं इस की बात करूं तो लाइन सरकल वाइट होना चाहिए तो सेकन्स तो थर्ड तो कलकौक वाइज नहीं गलत हो रहे हैं अब आपके मिन वे ये जाएगगा कि सर ये ये और ये क्लोकवाइज कैसे चेक करें ये दो क्लोकवाइज कैसे चेक करें तो कोई दिक्कत ने है दो क्लोकवाइज कैसे चेक करें दो छोड़ करके आज ही समझाया था दो छोड़ करके जब आ जाए देखो दो छोड़ करके जब आ जाए ये फिर ये फिर ये clock वाइट चल रहा है तो प्लट जाना चाहिए clock वाइट चल रहा है तो प्लट जाना चाहिए आज ही चैबजे वाली class में online जो class चलती है उसमें समझाया था ठीक है तो प्लट जाना चाहिए प्लट रखा है यानिकि फॉर्थ सही है फॉर्थ सही है तो फास सेकिंड फॉर्थ सही है फॉर्थ ऑप्सन बिलकुल प्लट करके यानिकि एक दो च्यार B is the right answer next इसमें मैंने दो छोड़ करके उसका ध्यान रखो दो छोड़ करके दो छोड़ने का मतलब है बचे स्टार का और इस सरकल को स्टार को और इस सरकल का ध्यान रखो स्टार और सरकल का ध्यान रखो स्टार और सरकल का ध्यान रखो स्टार और सरकल किस उप्सन में स्टार और सरकल है ये वाला स्टार उसी का ध्यान रखना सबसे पहला काम अपोजिट की वज़े से चेक करना है सबसे पहला काम अपोजिट की वज़े से चेक करना है पहला काम तो यही है ठीक है अपोजिट की वज़े से चेक करना है चलो देखें इस स्टार के अपोजिट प्लस है इस स्टार के अपोजिट प्लस है इस स्टार के अपोजिट चार डोट है तो star के opposite 4 dot है तो B option दो गया star के opposite 4 dot है तो B option दो गया ठीक है और plus के opposite circle है इस plus के opposite circle है देखो opposite की वज़े से star के opposite 4 dot है B option गया A option में ठीक है अब उसके बाद हम clock wise check करेंगे राम राम भई राम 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 हेलो सब को राम राम ठीक है उसके बाद हमें clockwise चेक करेंगे और यह पहला सही जब ऐसे option हो तो एक answer निकल जाए आप answer दे दिया करो ऐसे option जब भी आएं तो एक answer आए और answer दे दिया करो लेकिन फिर भी knowledge point of इसे तीसरा और चौथा भी बता देता हूँ मैं knowledge point of इसे तीसरा या तो option ऐसे बनाने थे A, ठीक है, A and C ऐसे बनाने थे A only इस टाइप से, ठीक है, तो तीसरा, तीसरा चेक करवाना हूँ मैं यह भी सई है, ठीक है, उसके बाद net बन्द होगया, net क्यों बन्द होगया भई, उसके बाद यह वाला star, फिर circle, फिर plus, यहांँ से clockwise यह वाला star, फिर circle, फिर plus, यानि के इसे है, यानि के A सही है, C सही है, D सही है, इसमें question उपर यह पूछ रखा था कि कौन सा गलत है कौन सा गलत है तो भी गलत था तो भी अंसर होगा नेक्स्ट बताओ जल्दी से बताओ ये तो साथ सेम ही दे दिया सेम ही है क्या सेम है बई चलो इसको करो तो इसको करो देखो पहले तो अपोजीट की वज़े से चेक करेंगे अपोजीट की वज़े से चेक करेंगे हम अपोजीट की वज़े से चेक करेंगे क्रोस और पेंटागन साथ में नहीं आने चीए स्क्वाइर और पांस डोट साथ में नहीं आने चीए square और 5.6 में नहीं आने चाहे है 2 circle और has 7 में नहीं आने चाहे है 2 circle और has 7 में दे दिये A गया 2 circle square cross 2 circle square cross 2 circle square cross सही है 2 circle square cross clockwise सही है next has has उसके बाद square और pentagon हैस, स्क्वार और पेंडागन हैस, स्क्वार और पेंडागन clockwise हैस, स्क्वार और पेंडागन हैस, स्क्वार और पेंडागन ये भी सही है भाई, हैस, स्क्वार और पेंडागन ये भी सही है next पास, डोट, पेंडागन और सरकल यानि के D is the right answer यानि के B सही है C सही है D सही है उसके बाद दो छोड़ करके अभी आएगा ऐसा question दो छोड़ करके ऐसा question आएगा इसमें exam point of wish से देखो बचसे इसमें exam point of wish से देखो simple सा fund आ है पहले की अगर हम बात करें पहले की अगर हम बात करें तो circle और square आपस में opposite है देखो ये दोनों आपस में opposite है circle और square आपस में opposite है circle और square आपस में opposite है तो circle और square साथ में आनी सकते circle और square साथ में आनी सकते अब circle और square साथ में नहीं आ सकते तो पहला गलत दूसरा गलत ये option गया ये option गया पहला गलत दूसरा गलत ये option गया दूसरा गलत ये option गया अब next fourth only third and fourth fourth only third and fourth fourth only and third and fourth में fourth only third and fourth fourth दोनों में option है तो third check कर लो ना direct direct 3rd check कर लो, अगर 3rd सही है तो ये वर्ना 4th only square white white square white white clockwise square white white clockwise बिल्कुल सही है 4th कहीं दिमाग लगांगे, क्यों चेक करेंगे काम हो गया, next next check कर वाई दो छोड़ करके, इसमें आएगा दो छोड़ करके दो का गैप दे करके देखो दो का गैप, दो का गैप किन में आएगा? दो का गैप, स्टार और प्लस में दो का गैप है स्टार और प्लस में, पहला उप्सन चेक करवा रहा हूँ क्या star और plus दे रखें नहीं ये वाला star और ये वाला plus ये वाला star और ये वाला plus नहीं यानि कि दो का gap नहीं है तो simple clockwise चेक करेंगे simple opposite चेक करेंगे और clockwise चेक करेंगे simple opposite चेक करेंगे और clockwise चेक करेंगे star प्लस फिर ये वाला star star circle वाला plus और ये वाला स्टार यानि के close eyes पहला सही है पहला बिल्कुल clock eyes सही है दूसरा चेक करते है दूसरा सेकिन में देखो प्लस फिर circle फिर चार डोट तिरचा सरकल प्लस फिर circle फिर चार डोट दूसरा भी सही है प्लस फिर सर्कल फिर 4 डोट, दूसरा भी सही है, next, plus सर्कल वाला प्लस फिर 4 डोट, फिर ये स्टार, इसमें 2 का गैप है, यह है actual में दिमाग का question, इसमें 2 का गैप है, दिख तो रहा है दिख नहीं रहा, दिख तो रहा है यार, दिख नहीं रहा है ग्या, good evening बई, good evening प्लस ये और ये ये सही है या नहीं दो का gap है इसमें ये ये लो last बना देता हूं दो का gap है दो का gap है इसमें last बना देता हूं बताओ जल्दी से देखो, सिंपल सा फंड है, दो के गैप में clockwise चेक करो प्लस, फिर सर्कल, फिर स्टार clockwise, प्लस, फिर सर्कल, फिर स्टार क्या ये clockwise है? प्लस, फिर सर्कल, फिर स्टार clockwise दे रखा है, और दो के गैप में तो प्लट जाना चीए 2 की gap में प्लट जाना चाहिए प्लट नहीं रखा तो गलत प्लट नहीं रखा तो गलत इसमें देखो, ये तो clear दिखाई देरा है बताओ इसमें इसमें बताओ वही देखो 2 का gap किसमें है पहले तो clockwise जिसमें 2 का gap नहीं है वो चेक करो पहले में ही दो का gap है देखो दो और एक पहले में ही दो का gap है दो और एक यहां दो लिख रखा है, यहां एक लिख रखा है यहां चार लिख रखा है दो और एक ठीक, अब देखो दो एक चार, लेकिन एक और चार तो opposite है एक और चार साथ में कैसे दे दिये गलत एक और चार तो अपोजिट है साथ में कैसे दे दिये गलत तीन चाह पांच तीन चाह पांच तीन और चाह अपोजिट है साथ में कैसे दे दिये गलत दो एक चाह यहाँ दो का गैप है 2-1-6 clockwise बनना चाहिए clockwise ही दे रखा है 2-1-6 clockwise बनना चाहिए clockwise ही दे रखा तो गलत पलटना चाहिए था clockwise ही दे रखा है पलटना चाहिए था गलत Next इसमें देखो 1-6 और 3 6 और 3 आपोश दे रखा है गलत यानि कि 4 के 4 गलत है सही होना चाहिए था ये दो एक च्छा की जगए पलटना चाहिए था दो च्छा एक होना चाहिए था दो एक च्छा की जगए दो च्छा एक होना चाहिए था दो एक च्छा की जगए दो च्छा एक होना चाहिए था एंटी क्लोकवाई होना चाहिए था दिखाई दे रहे हैं question mark वाले question देखो ये ध्यान से सुन जो भई question mark वाले question जो है ध्यान से सुन लो इनमें बड़े doubt रहते हैं बड़े question गलत होते हैं बहुत सारे बच्चों के question गलत होते हैं देखो S लिख रखा, T लिख रखा, P लिख रखा है T लिख रखा, U लिख रखा, R लिख रखा है Q लिख रखा, U लिख रखा question mark लिख रखा है सबसे पहला काम क्या करेंगे सबसे पहला काम क्या करेंगे अपोजिट निकालेंगे ठीक है अपोजिट निकालेंगे लिख दिया भई लिख दिया सबसे पहला कम हम अपोजिट निकालेंगे देखो T उसके बाद P उसके बाद S T उसके बाद P उसके बाद S ये करवा रहा हूँ मैं यह question मैंने करवा दिया फिर भी मैं करवा दूँगा दोबारा T उसकेबाद P उसकेबाद S T उसकेबाद U उसकेबाद R ठीक है T उसकेबाद U उसकेबाद R S के opposite R होगा P के opposite U हुआ और T के opposite नया letter Q हुआ अब देखो बच्चे T और Q तो साथ में A नहीं सकते T और Q तो साथ में A नहीं सकते T और Q तो साथ में A नहीं सकते क्योंकि आपस में opposite है P और U साथ में A नहीं सकते P और U साथ में A नहीं सकते यानि कि S और R में से 1 आएगा S और R में से 1 आएगा अब या तो S आएगा या R आएगा अब दोनों देख लेते हैं S आएगा या R आएगा मैं कह रहा हूँ S आएगा या फिर R आएगा अब कौन सा ठीक होगा S और R में से दोनों मान के देख लेते हैं S और R में से कौन सा ठीक होगा या तो S होगा या R होगा दोनों को डिटेल में समझा रहा हूँ क्योंकि इसमें doubt बनता है आपको ऐसे अलग लग करके नहीं देखने है लेकिन कोई भी एक चेक कर लेना देखो, मान लो आप S चेक कर रहे हूँ किसी भी dice से compare करके देख लो किसी भी dice से compare करके देख लो answer सही आने चाहिए चाहिए किसी भी dice से इन दोनों dice को compare करके देख लो answer सेम आने चाहिए मतलब जो जिसके opposite हो उसी के opposite होना चाहिए जो जिसके opposite हो उसी के opposite होना चाहिए देखो, S T P clockwise और इसमें S Q U clockwise P के opposite Q हुआ, T के opposite Q ही है P के पोजिट U हुआ P के पोजिट U ही है S के पोजिट R हुआ S के पोजिट R ही है इसका मतलब S रखने से बिलकुल अंसर सही फिट हो रहे है S रखने से अंसर सही फिट हो रहे है इसका मतलब S is the right answer S बिलकुल सही अंसर है R रखने से फिट नहीं हो रहे है R रखने से देखो R रखते मानलो पहले तो UK clockwise R है UK clockwise R है तो T आना चाहिए Q कैसे बन गया UK clockwise R है UK clockwise R है तो T आना चाहिए T दे रखा ना UK clockwise R फिर T दे रखा है UK clockwise R क्यों कैसे बन गया यानिके S आएगा Q नहीं आए S आएगा S is the right answer Question Mark की जगे क्या आएगा S आएगा इस तरीके से आप Next का जवाब दो Next का जवाब दो जल्दी से जवाब दो Next का लो बना देता हूँ 25 का जवाब दो Question Mark की जगे क्या आएगा Question Mark की जगे क्या आएगा जल्दी से जवाब दे न बही 4, 2, 3 5, 4, 6 5, 2 Question Mark Question Mark की जगे क्या आएगा Question Mark की जगे धन्यवाद बरेंद्रा यार आप लोग डेली अब सारे बच्चे आना बंद कर दी है नोब जी डेली प्रैक्टिस सेशन मैंने रखा आप लोगों के लिए और आप लोगों ले डेली आना बंद कर दिया तो फिर प्रैक्टिस सेशन भी बंद कर देता हूँ मुखरजी नगर में मेरा बहुत बढ़िया तरीके से बैच चल रहा है ठीक तो मुखरजी नगर में पैच पढ़ाई रहा हूँ उससे में पढ़ाता रहूँगा फिर प्रैक्टिस सेशन कराने की क्या जोड़ा था आप लोग आते ही नहीं तो आप आते हो तो अपने दियार प्यार मित्र भाई बंदों को साथ में लेकर क्या आया करो आप सेयर करने में इतनी कंजूसी करते हो कि ना मैं क्यूं सेयर करो अरे भाई आप सेयर करोगे तो वाटसप पर ही तो सेयर करना है सेयर करोगे तो आपके दोस्त भी आ जाएंगी ओफ्लाइन क्लास में ऐसा नहीं होता है क्या ओफ्लाइन क्लास में आप आते हो आप अपने चार दोस्तों गोर लेके आते हो क्यों किन ओफ्लाइन में ऐसा नहीं करते अगर आप नहीं पढ़ना चाह रहें तो फिर पढ़ना छोड़ देते हैं फिर तो ओफलाइन में पढ़ना चाहिए पहले भी बहुत चलता था करोना के बाद भी बहुत अच्छे से बहुत अच्छे से चला है ना तो ओफलाइन में अगर आप आते हो चार भाई और आते हैं तो ओनलाइन में भी आप आते हो तो चार भाई और क्यों नहीं आते हैं वो च्यार भाई कहां लगे हुए हैं इस टाइम पर ठीक है पढ़ाई करवाओ उनसे भी चलो जल्दी से WhatsApp स्टेटस लगाओ अभी जल्दी से फटा पट जितने भी WhatsApp गुरुप है मेरा गुरुप है उसमें भी शेयर करो उसमें लिखो कि जल्दी से आओ भई हम आपके साथ हैं तो साथ हो तो फटा फट शेयर करो अभी मा की ख़ितने आप ज़ो पिर मजा नहीं आएगा यहर जिब सारे उसमें नहीं आएंगे तो बताओ जल्दी से क्या हैगा बेखो simple सा funda question mark की जगह क्या आएगा सारे बच्चे नहीं आएगे तो मैं जानी आएगा पढ़ाने में भी 4, 2, 3 4, 2, 3, 4, 6, 5 4, 6, 5 4, 2, 3 4, 6, 5 3 के opposite 5 2 के opposite 6 4 के opposite 1 अरे कसम दे दी अब तो 4 के opposite 1 ठीक 6 के opposite 2 3 के पुट पांच 4 के पुट एक अब देखो simple सा funda है 2 और 6 तो आएंगे नहीं काम खत्म 3 और 5 आएंगे नहीं काम खत्म बचा 4 और 1 अब या तो 4 आएगा या 1 आएगा या तो 4 आएगा या 1 आएगा किसी भी 1 को पुट करके देख लो या तो चार आएगा या एक आएगा मैं कह रहा हूँ चार पुट करके देख लो मैं कह रहा हूँ चार पुट करके देख लो या तो चार आएगा या एक आएगा मैं कह रहा हूँ चार पुट करके देख लो पहली डाईस किसी भी डाईस से कंपेर कर लो पहली डाई से compare कर लिया दो common number है 4242 देखो बच्छे 2 common number के अलावा जो number होते हैं वो बदलते तब हैं 2 common number 4242 उसके अलावा जो number होते हैं वो 3-3 ही रहना चीए या 3-5 रहना चीए बदलते तब हैं जब ये आपस में पल्टी खाएं चार दो का दो चार बन जाए, हाँ, अगर चार दो का दो चार बन जाए, तो बदलेंगे, गर चार दो का दो ही रहता, तो नहीं बदलते, जैसे पिछले question में, मैंने कहा था, यू आर का यू आर ही रहा, यू आर का क्लोकवाई, यू आर का क्लोकवाई, यू आर ही रहा, तो बदलने नहीं चाहिए, यू आर का क्लोकवाई, यू आर ही रहा, तो टी था तो टी ही रहना चाहिए, टी ही रहना चाहिए, बदल कैसे गा, इसलिए तो गलत हुआ, इस question में, चार दो का दो चार बन गया तो बदलेंगे और बदलेंगे तो इसका मतलब सही है बदल गया तीन की जिगन पांच रहा गया बदल गया सही है बदलते जाओ सही है क्लियर हुआ अपोजिट का फंडा क्लियर हुआ सॉरी कॉशन माक वाला question mark वाला question clear हुआ न next question देखो तो गर clear है तो next question देखो next देखो question mark वाले question में आप problem नहीं होनी छी question mark वाले question में कभी problem नहीं होनी छी अब आजाओ अपोजित कैलकुलेट करेंगे B clockwise D Pallidize से C B clockwise E clockwise A C के अपोजित A हुआ B D के अपोजित E हुआ B के अपोजित एक नया नमबर कौन सा B के देखो B D C B E A D के अपोजित E हो गया C के अपोजित A हो गया B के अपोजित एक नया नमबर अब कौन सा नया कोई भी एक नया नमबर बट जो भी होगा वो तो यहाँ पर आएगा नहीं कुछ भी होगा वो यहाँ पर तो आएगा नहीं तो उससे तो tension लो ही मत कि कुछ भी होगा वो यहाँ पर तो आयेगा नहीं ठीक है clear शिलोजम सर स्टार्ट करो शिलोजम बच्चे आप प्लेलिस्ट में जाना और सिलोजम देखना सिलोजम प्लेलिस्ट में जाना complete सिलोजम करा रखा एक भर उसको तो देख लो पहले ठीक सर आपका 150 वाला कंसेट सुपरेट है हाँ 150 का कंसेट मैंने इंट्रिडूस किया और मैंने जब YouTube पे complete नहीं डाला था तब तक teachers ने copy नहीं किया जैसे मैंने YouTube पे complete डाल दिया teachers copy करने लग गये लेकिन जब concept मेरा है तो उसका loop all भी तो मुझे पता है है ना और कई teachers दो complete डालने के बाद पता क्या बोलते हैं ये concept मेरा और कहां से आया ये concept पता भी है ये concept मेरे से पहले इस concept के बारे में कोई नहीं जानता था इस field में देखो मेरे गुरू जानते थे cat की coaching में जहां मैं preparation कर रहा था वहाँ जानते थे इस SSE, bank, UPSI, one day exam में नहीं जानते थे चलो अब देखो next हाँ option में है F कोई दिक्कत नहीं है F है तो वैसे भी D आएगा अब C के पुजट A नहीं आएगा अब या तो D आएगा या E आएगा अब या तो D आएगा या E आएगा अब D और E में ये क्या मिटा दिया बने जो मिटाना था उसके अलावा मिटा दिया ऐसे कैसे question mark मिटाना था मुझे तो चलो तो अब या तो D आएगा या E आएगा या तो क्या हो राज D की जग़े B लिख रहा हूँ आएगा या तो D आएगा या E आएगा अब देखो D और E में क्या आएगा पहली डाइस देख लो मैंने कहा ना B D same B D same तो number नहीं बदलना चाहिए number नहीं बदलना चाहिए नहीं बदला B D C B D C B D C B D C नहीं B D C ठीक है तो B D C तो D आएगा number same रहा B के कलोकवाज D ही रहा तो number नहीं बदलना चाहिए अगर ये D भी बदल जाता तो number भी बदल जाता तो D आएगा यानि के सही D is the right answer clear है तो dice बड़े अच्छे से complete हुआ और dice की practice भी complete हुई अब एक बात बताओ मुझे देखो कोई भी topic का concept clear होता है वो मैंने करा दिया फिर उसके बाद उसकी practice होती है वो मैंने करा दी फिर उसके बाद previous questions होते हैं वो आप कर लो फिर उसके बाद doubts होते हैं वो आपके clear हो जाएं तो कोई भी chapter कमजोड नहीं रह सकता अभी ये doubts कहां जाएंगे doubts आप telegram पर में बेज दो R.G. Vikram जी टेलिग्राम ग्रूप पर टेलिग्राम डाउनलोड कर लो नहीं किया तो R.G. Vikram जी doubt group जोइन कर लो ग्रूप की notification silent कर लिया करो ताकि बार-बार notification आए इस irritation की विज़े से ग्रूप छोड़ देता है ग्रूप मत छोड़ा करो R.G. Vikram doubt group जोइन कर लो टेलिग्राम पर उस पर doubt बेज दो doubt बेजने के बाद उन doubts का solution मैं आपको वीडियो में provide करा दूँँगा इसका मतलब hard topic complete फिर आपके marks आने चाहिए 50 out of 50 और UPSI में 100 out of 100 कितने marks आएंगे UPSI में बताओ जल्दी से UPSI में कितने marks आएंगे और ये SSE में UPSI में कितने marks लोगे 100 out of 100 ठीक